गुड इवनिंग, कैसे हो आप? बहुत दिनों बाद मुलाकात हो रही है आप लोगों से। उसकी वजह क्या है सर? तो उसकी वजह यह है कि मैं क्रैश कोर्स, बहुत ज़्यादा डिमांड थी बच्चों की, तो क्रैश कोर्स रिकॉर्ड करने में लगा हुआ था और अभी भी बाकी है, कम से कम दस दिन लगेगा, उसके बाद आपको क्रैश कोर्स भी अवेलेबल हो जाएगा। तो अब क्या करना है? अब तो भाई मुझे यूट्यूब के सहारे यूट्यूब पर आना पड़ेगा, क्योंकि बहुत कुछ काम बाकी है। काम ऐसा है कि कुछ बच्चों ने Classes ले लिया, पर कुछ इस अटेम्प्ट में जो क्वेश्चन आए थे ओल्ड सिलेबस में स्पेशली, कुछ नए क्वेश्चंस थे, वो क्वेश्चंस चाहिए, बिल्कुल मुझे देना चाहिए, मैं दूंगा। पर आज सबसे पहला काम क्या किया जाए? सबसे पहला रिवीजन टेस्ट पेपर। तो मैं आरटीपी जो है वो लेकर आया हूँ। आरटीपी सर कौन से सिलेबस का? Revision test paper December 2021 attempt, और बात करेंगे सबसे पहले हम न्यू सिलेबस का, ठीक है। रिवीजन टेस्ट पेपर को डिस्कशन करने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। वजह सिर्फ एक ही है कि सर ये जो रिवीजन टेस्ट पेपर आया है, ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो आपके स्टडी मटेरियल में ना हो या जो आपके बुक में ना हो, जिन भी टीचर से आपने पढ़ रखा है, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है, मतलब पूरा आईसीएआई मटेरियल से ही सारे क्वेश्चंस है। तो जिन्होंने रेगुलर क्लास कर रखा है किसी ना किसी से, उन्होंने ये क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस कर रखे होंगे। पर फिर भी रिवीजन नाम है, रिवीजन तो रिवीजन है तो थोड़ा स्पीड से ही चलेंगे, लेकिन मैं एक एक क्वेश्चन पे थोड़ा डिटेल में डिस्कशन करूंगा, नहीं तो फिर यार मतलब क्या हो जाएगा, रीड आपको भी करना, रीड मुझे भी करना है, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। पर साढ़े तेरह क्वेश्चन डले हुए आरटीपी में, साढ़े थर्टीन की थर्टीन क्वेश्चन आपके सामने डिस्कशन करूंगा, धीरे धीरे करूंगा। आ, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा जब ये वीडियो अपलोड होगा, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में उन कॉन्सेप्ट, जैसे कोई क्वेश्चन मैं स्पीड से ले चलूँगा तो वही डिटेल में पढ़ना है सर हमको वो क्वेश्चन, तो डिटेल में पढ़ना तो डिस्क्रिप्शन में मेरे यूट्यूब वीडियो में ऑलरेडी, यूट्यूब में ऑलरेडी वीडियो डले हुए हैं। तो अगर आपको उस क्वेश्चन को एक घंटे में समझना तो वैसा भी है, स्लो धीरे धीरे कॉन्सेप्ट के साथ, पर यहाँ एक क्वेश्चन में मैं एक घंटा तो नहीं ले सकता, ठीक है। तो सर टाइम बर्बाद ना करते हुए सीधा सीधा चले, एग्जाम पास में हमारे, बिल्कुल।
आरटीपी आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, आपके पास नहीं भी है और बिना आरटीपी को छुए ही हमें करना है तो ये आरटीपी का ही क्वेश्चन है, यहीं से हम कर लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं। आ, काम क्या रहेगा जब आप रिवीजन कर ही रहे हो मेरे साथ रिवीजन टेस्ट पेपर से, तो काम आपका ये रहेगा सर कि एटलीस्ट कैलकुलेटर अपने पास में रखना। कम से कम कैलकुलेटर चलाते ना तो, तो बोर भी नहीं होगे, सोगे भी नहीं और ये भी हो जाएगा। और कैलकुलेटर और पेन कम से कम टिक करोगे अगर आपके पास आरटीपी है तो, नहीं भी तो कैलकुलेटर तो रखोगे। तो question number one, question number one कहाँ से आया हुआ है? क्वेश्चन नंबर वन आया है या डाला गया है सिक्योरिटी वैल्यूएशन से। और सिक्योरिटी वैल्यूएशन मतलब बॉन्ड वैल्यूएशन, कुछ लोग बॉन्ड वैल्यूएशन बोलते हैं, हमारे सिक्योरिटी वैल्यूएशन में बॉन्ड और इक्विटी दोनों हैं। ये बॉन्ड वैल्यूएशन का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन। और एक कॉन्सेप्ट है बॉन्ड इम्यूनाइजेशन, बॉन्ड ड्यूरेशन होता है ना, वैसी एक उसके आगे और एक कॉन्सेप्ट मिलेगा बॉन्ड्स पोर्टफोलियो को किस तरह से मेंटेन करना। मैंने आपको पढ़ाया होगा active bond, passive bond. Sir याद नहीं है, चलो मैं भी सोच रहा हूँ याद ही नहीं, मैं, मैं मान के चल रहा हूँ पढ़ा ही नहीं ना सर, छोड़ो ना आप, बेकार की बात है, चलो। पर फिर भी बॉन्ड ड्यूरेशन चलो समझते तो है क्या। क्वेश्चन नंबर वन मैं मान के चल रहा हूँ नहीं आता सर, बॉन्ड ड्यूरेशन व्यूरेशन सब भूल गए हम लोग, ये बॉन्ड इम्यूनाइजेशन की क्या बात कर रहे हो, ठीक है भाई चलो पढ़ते हैं जी। लिखा मिस्टर ए, ज़्यादा अच्छा मैं आम आदमी की तरह बस समझाऊं तो बात समझ में आए। Mister A will need, will need rupees one lakh after two years for which he wants to make one time necessary investment now. साहब ऐसा है कि मिस्टर ए को दो साल बाद एक लाइबिलिटी है, दो साल बाद किसी को देने हैं एक लाख रुपए, ये दो साल बाद लगने वाले हैं। तो जब भी हमें कुछ समय बाद पैसों की ज़रूरत पड़ती है बहुत सारे, तो हम क्या करते हैं सर, हम जोड़ना स्टार्ट करते हैं ताकि दो साल बाद एक लाख रुपए हो जाए और हम पेमेंट कर दें। यही तो होता है यार। मिस्टर ए भी वही कर रहा, पर मिस्टर ए कहता कि भाई दो साल बाद मुझे पैसे लगने वाले एक लाख रुपए, तो मैं आज ही कहीं इन्वेस्ट करके रख देता हूँ और दो साल तक चैन की नींद सोऊँगा और दो साल बाद एक लाख रुपए वापस कर दूँगा। सीधी सी बात ना यार। सर तो आज, आज एक लाख रुपए इन्वेस्ट नहीं करना है, एक लाख रुपए से कम, ये बात समझ में आती है सर। तो बैंक में जमा कर देते हैं, इंटरेस्ट मिलेगा दो साल का एक लाख हो जाएगा और हम दे देंगे, टेंशन ही खत्म। बेटे अगर बैंक में ही जमा करना होता तो फिर ये कर ही क्यों रहे हो, ये तो आम आदमी भी कर सकता है ना। तो सर फिर, फिर शेयर मार्केट में लगा देते, शेयर मार्केट में भी दिक्कत है। शेयर मार्केट में ये दिक्कत है कि भगवान ना करे, बढ़ेगा तो बहुत अच्छी बात है, शेयर का दाम गिर गया तो वो जिसको एक लाख रुपए देने वाले हो ना उससे लेना पड़ जाएगा। बेटे समझ, समझने की कोशिश करो। तो हम ऐसी जगह पैसा लगाना चाहते हैं जहां इंटरेस्ट भी ज़्यादा मिले, गवर्नमेंट सिक्योरिटी से ज़्यादा मिले और साथ में रिस्क भी ना। गुड, तो आगे बढ़ते हैं।
तो he has a choice of two types of bonds, दो बॉन्ड्स है, बॉन्ड एक्स बॉन्ड वाई। ठीक है भाई, एक लाख रुपए लगाना है, इसमें भी लगा सकते, इसमें भी लगा सकते, दोनों में भी लगा सकते। दोनों में लगाने का क्या लॉजिक है ये समझाऊंगा। इसका भी फेस वैल्यू एक हज़ार, इसका भी फेस वैल्यू एक हज़ार रुपये, वन थाउजेंड। इसका कूपन पेमेंट है सेवन परसेंट। कूपन मतलब समझते हो ना भाई, इंटरेस्ट मिलेगा सात परसेंट एनुअली, और इसका आठ परसेंट। सर एक बात बताओ, बड़ी बेवकूफ़ी, और इसमें आप बोल रहे हो बताओ कौन से बॉन्ड में पैसा लगाए, सर बॉन्ड वाई में लगाएंगे, खत्म करो कहानी। क्यों भाई? सर इसमें हर साल मिलेगा सेवन परसेंट और इसमें कितना मिलेगा एट परसेंट, तो ये तो बेवकूफ़ आदमी भी बता देगा कि बॉन्ड वाई में लगाना चाहिए। अभी रुक जाओ, आगे चले, इतना जल्दी डिसीजन तो नहीं होगा ना। जिसमें सेवन परसेंट मिलेगा, कम मिल रहा है, तो हो सकता है उसका प्राइस कम होगा। जिसमें ज़्यादा ब्याज मिल रहा है, हो सकता आज उसका प्राइस ज़्यादा होगा। प्राइस यहाँ कितना है, जिसमें कम मिल रहा है उसका प्राइस कम होना चाहिए, उसका प्राइस है नाइन सेवेंटी टू, और जहां ज़्यादा मिल रहा है उसका प्राइस नाइन थर्टी सिक्स। वाओ सर, और बोलो सर, अब तो कुछ नहीं बचा। अब तो आप बेकार की बातें तो करो मत, क्योंकि दिख रहा है ब्याज भी ज़्यादा मिलेगा इसमें पैसा लाएंगे तो, और कम दामों में मिलेगा, तो कोई ये क्यों, ये क्यों ले, ये ना ले फटाफट से। हाँ सर, तो सर बॉन्ड वाई में पैसा लगाएंगे, यहां तक बात समझ में आ रही है। अभी आगे चलते हैं, इसकी मैच्योरिटी कितनी है, एक साल। सर पैसा तो हमको दो साल के लिए लगाना है, आप इस बॉन्ड को खरीद के कौन सा तीर मार लोगे? बॉन्ड एक्स खरीदते तो एक ही साल, एक साल में रिडीम्ड हो जाएगा, हमें तो दो साल के लिए इन्वेस्ट करना है ना सर बेटे। लेकिन हम वापस जब एक साल बाद पैसा मिलेगा हमको ना, तो हम वापस एक साल के लिए लगा सकते हैं, लगा सकते हैं कि नहीं? हाँ, तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि एक ही साल इन्वेस्टमेंट करें, इसको वापस आप री इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। इट मीन्स दो साल तक आप आराम से चला सकते हो। और सर इसकी लाइफ तो चार साल है, फिर कैसे करेंगे? दो साल तक रखो, नो डाउट कंपनी से पैसे हम कंपनी के पास रिडीम्ड नहीं करेंगे, पर मार्केट में तो बेच सकते हैं, मार्केट में बेचने से मिल जाएगा आराम से। एग्री? इट मीन्स आप इस बॉन्ड्स को भी दो साल के लिए खरीद सकते हो, इसमें बार बार अगले साल फिर इन्वेस्ट, इस बॉन्ड को भी दो साल के लिए, इसको आप बीच में ही मार्केट में बेच देंगे। यहां तक बात समझ। ओके सर, आगे बढ़े। करंट प्राइस दिया है नाइन सेवन, इस पे थोड़ी सी दिक्कत हो। करंट यील्ड, ये इससे मैं खुश नहीं हूँ एक्चुअली। करंट यील्ड यार, करंट यील्ड का फॉर्मूला क्या हुआ करता था? Coupon divided by current market price into hundred, ये फॉर्मूला हुआ करता था। कूपन पेमेंट एक हज़ार का सात परसेंट सत्तर रुपये हो गया। करंट मार्केट प्राइस कितना है? Nine seventy two point seven three into hundred. अगर परसेंटेज की बात कीजिए तो करंट यील्ड तो आपको 7.19% आ रहा है। क्या ये करंट यील्ड है? हो ही नहीं सकता यार। अगर हम इसको करंट यील्ड समझ लेते हैं तो यार हमने कितने घंटे की Classes किया भाई, सब बर्बाद हो गई। ये करंट यील्ड नहीं है बेटे। जब मैंने कैलकुलेशन करके देखा, इतना कैलकुलेशन यहाँ नहीं करवा सकता मैं, आप खुद कर लेना, तो ये करंट यील्ड तो है ही नहीं है। तो सर ये क्या है बेटे? ये है yield to maturity, YTM, yield to maturity. इसको मैं रफ कर रहा हूँ, ये है YTM, yield to maturity. हाँ सर YTM, हाँ YTM काम आता है बॉन्ड ड्यूरेशन निकलने में, यस ठीक है। तो बताओ साहब, सर ये बॉन्ड जो है ये गवर्नमेंट बॉन्ड है क्या? कैसी बात कर रहे हो, ये किसी कंपनी के बॉन्ड्स हैं। तो सर एक बात बताइए, आप बोल रहे हो कि हम बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर देंगे, हाँ, क्या कंपनी भाग नहीं सकती? हमने किसी कंपनी में के बॉन्ड्स खरीदा और उस कंपनी ने डिफ़ॉल्ट कर लिया, तो बेटे हम हमेशा एज्यूम करते हैं कि कंपनी डिफ़ॉल्ट नहीं करेगी, और इसमें लिखा भी है एज्यूम that, मैं नीचे वाला पढ़ रहा हूँ, बीच वाला पढ़ूँगा आराम से, assume that there will not be any call risk और डिफ़ॉल्ट रिस्क। कोई डिफ़ॉल्ट रिस्क नहीं है, कंपनी डिफ़ॉल्ट नहीं करेगी। आप आग बंद करके पैसे लगाइए, अगर इसमें लगा रहे तो अस्सी रुपया ब्याज मिलेगा और पैसे भी मिलेगा और इसमें भी मिलेगा, ठीक, डिफ़ॉल्ट नहीं होगा, कंपनी आपको बाकायदा पैसे वापस करेगी। सर ये कॉल रिस्क क्या है ये भी समझा दूं। कॉल रिस्क ये है सर, आरटीपी है तो थोड़ा जल्दी जल्दी डिस्कशन, जिसको जल्दी जल्दी करना वो फास्ट फॉरवर्ड कर लो, आपके पास तो ऑप्शन ही ऑप्शन। अगर कंपनी चाहो तो ऐसे बॉन्ड्स भी इश्यू करती है, जैसे अभी आठ परसेंट पे बॉन्ड इश्यू कर दिया चार साल के लिए, आपसे कहा प्लीज़ मुझे पैसे दे दो, आपसे पैसे लिए, हमने कहा हम आपको आठ प्रतिशत देंगे, आठ परसेंटेज देंगे। दो साल बाद मुझे ऐसा लग रहा मार्केट में रेट चार परसेंट हो गया, तो मेरे मन में लालच कि यार मार्केट से मैं चार परसेंट से पैसे उठाता हूँ और इन लोगों को पैसे वापस कर देता हूँ, बॉन्ड रिफंडिंग करके कॉन्सेप्ट है, बॉन्ड रिफंडिंग, और पैसे वापस करूंगा तो मेरा टेंशन खत्म। आठ परसेंट आपका जो बॉन्ड्स है उसको कॉल किया जा सकता, लेकिन इस क्वेश्चन में ऐसा कोई कॉल रिस्क भी नहीं है। कंपनी चार साल का बॉन्ड है तो चार साल तक आपको पैसे देने ही पड़ेगी, कोई कॉल रिस्क नहीं, ठीक है। तो ये लास्ट का एजम्पशन, it means default नहीं हो सकता, मैं ये बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, ये किसी कंपनी के बॉन्ड है और इसमें डिफॉल्ट नहीं हो सकता। अभी तक जो था वो क्वेश्चन की कहानी आपको समझ में आ गई। दो साल बाद पैसे लगने वाले हैं, कितना रुपया, एक लाख रुपए, और हमें बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना है, बॉन्ड एक्स बॉन्ड वाई, और इसमें ब्याज भी ज़्यादा मिल रहा है सर, ये सस्ता भी दिख रहा है, इसका Y T M ten percent है, वाई टी एम। तो हम इस बॉन्ड एक्स के विषय में सोचे ही क्यों, हम बॉन्ड वाई में ही पैसे लगाते हैं ना। दिक्कत क्या है, एक दिक्कत है ना बेटे, अगर मैं ये बॉन्ड आज खरीदता हूँ नाइन थर्टी सिक्स का, तो जो मुझे वापस मिलेगा ना एक हज़ार रुपये, नो डाउट ज़्यादा पैसे, वो वापस मिलेगा चार साल बाद। हाँ, मार्केट में बेच सकता हूँ दो साल बाद, पर दो साल बाद एक हज़ार का बिकेगा इसकी कोई गारंटी नहीं। इट मीन्स कि चार साल बाद मिलेगा एक हज़ार रुपये। यहाँ खास बात देखो, आज खरीदोगे 972 का और ये जो एक हज़ार रिडीम्ड होने वाला एक साल बाद, तो एक साल बाद ही एक हज़ार मिल जाएगा, फिर और लगा देना, फिर और एक साल बाद। तो भाई अगर एक फायदा दिख रहा तो ये फायदा देखो ना, मेरे मेरी नज़रों से देखो। हाँ सर, इसमें तो एक हज़ार एक हज़ार जल्दी मिल जाएगा, इसमें तो चार साल बाद एक हज़ार रुपये मिलेगा। मार्केट में ज़रूरी एक हज़ार का ना ही बिकेगा, कम का बिकेगा। बात समझने की कोशिश करो। तो मेरा मन, एक मन, एक मेरा दिल बोल रहा है कि इसमें इन्वेस्ट करो, और एक दिल ये बोल रहा वाओ आठ परसेंट, वाओ नाइन थर्टी सिक्स, इसमें इन्वेस्ट करो। मैंने कहा रुक जाओ, अभी और भी कहानी है, या फिर दोनों में इन्वेस्ट कर दे, एक पोर्टफोलियो बनाए, कुछ पैसा इसमें लगाए, कुछ पैसा ऐसा भी तो कर सकते हैं, पर ऐसा करने से फ़ायदा क्या है, ये यही समझाना मुझे, इसी को मैं बोलूँगा बॉन्ड इम्यूनाइजेशन, यही समझाना बस। आगे और बढ़ते हैं। Advice mister A, mister A को एडवाइस देना whether he should invest all his money in one type of bonds or he should buy both the bonds and if so in which quantity. Simple सी बात बात समझ में, दोनों में अगर लगाते हो तो कितना कितना रुपया लगाओगे या कितने कितने बॉन्ड्स खरीदोगे, ये क्वेश्चन है। ठीक है सर, सर करना क्या होता है, सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा बॉन्ड ड्यूरेशन। मॉडिफाइड ड्यूरेशन से भी क्वेश्चन हो सकता है। बॉन्ड ड्यूरेशन, सर ये बॉन्ड ड्यूरेशन क्या है, ये एक समस्या है। बॉन्ड ड्यूरेशन का कैलकुलेशन इसमें तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा ये समझाने के लिए, और मेरा मन कर रहा है तो मैं तो समझा ही दूँ दो तीन घंटे, पर मेरे मन के हिसाब से नहीं। आरटीपी है तो रिवीजन की तरह जिनको समझना वो वापस मेरी क्लास में जाइए और देखिए बॉन्ड ड्यूरेशन क्या होता है, डिटेल में समझा रखा। फिर भी एक रफली बात करता हूँ इस बॉन्ड के विषय में। सुन, सुनोगे बेटे ध्यान से थोड़ी सी बात, क्योंकि मुझे कुछ समझाना ना, इसलिए थोड़ी सी बात करूँगा मैं। जैसे ये लो, ये हमने बॉन्ड खरीदा, ये वाला वाई की बात कर रहा हूँ, वाई की कुछ समझाना इसलिए। एक हज़ार रुपये का, कितने साल की मैच्योरिटी लाइफ है, एक दो तीन और चार साल, और चार साल बाद कितना मिलेगा मुझे, एक हज़ार अस्सी रुपये, और हर साल कितना मिलेगा, अस्सी अस्सी अस्सी। ठीक। बॉन्ड ड्यूरेशन का मतलब क्या होता, मान लो बॉन्ड ड्यूरेशन निकाला हमने और बॉन्ड ड्यूरेशन निकला तीन साल। रफ मन से बोल रहा हूँ, ये है क्या, ये मैं सब समझाऊंगा।
बॉन्ड ड्यूरेशन निकला तीन साल, थ्री इयर्स। इसका मतलब है कि आप बॉन्ड्स में जितना पैसा लगा रहे हो वो पैसा आपको तीन साल में वापस मिल जाएगा, चाहे मार्केट का रेट ऑफ इंटरेस्ट कुछ भी क्यों ना हो। चाहे मतलब बॉन्ड्स खरीदने से क्या रिस्क है? यस। कौन सा रिस्क है? कॉल रिस्क मान लो नहीं है, डिफॉल्ट रिस्क नहीं है, उसके बावजूद भी एक रिस्क है जिसको बोलते हैं इंटरेस्ट रेट रिस्क। सर ये क्या है बेटे? यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिख रहा है? आठ परसेंट दिख रहा है। आप कौन सा बॉन्ड्स खरीदना चाहते इसको देखते हुए सर बॉन्ड वाई खरीदेंगे, बिल्कुल सही। क्यों? क्योंकि सर इंटरेस्ट ज़्यादा है। भाई मार्केट में तो पता कर लो, हमने मार्केट में भी पता कर रहा है, मार्केट में तो छः परसेंट इंटरेस्ट है, तो फिर तो हम यही खरीदेंगे सर, अच्छा लग रहा, आठ ज़्यादा मिलेगा ना। और आपने फंस गए और आपने खरीद लिया बॉन्ड वाई, खरीदा आठ परसेंट के लालच में। एक साल बाद पता नहीं मार्केट में क्या भूचाल आ गया और मार्केट में रेट हो गया बारह परसेंट। अब और आप कितने में खरीदे हो? सर हम तो आठ परसेंट में खरीदे, तो हो गया बर्बाद। आठ परसेंट लालच में फंसे ना कंपनी के, और मार्केट में आप बेवकूफ़ है, आपने आठ परसेंट पे पैसा क्यों लगाया जबकि मार्केट में कोई रिस्क नहीं है, कोई कंपनी बकायदा आपको टाइम पर ब्याज दे रही है, लेकिन वो ब्याज कोई काम का नहीं है क्योंकि मार्केट में तो बारह प्रतिशत रेट हो गया ना। इट मीन्स बॉन्ड्स में और एक रिस्क होता है, कॉल रिस्क और डिफॉल्ट रिस्क के अलावा होता है इंटरेस्ट रेट रिस्क। अब मैं उसी के उसी के विषय में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, अस्सी अस्सी अस्सी। अब होता क्या है, मान लो मार्केट में, सुनना, सुनना ध्यान से, मैं जो बोलना चाहता हूँ, मैं ये बोलना चाहता हूँ ये बॉन्ड ड्यूरेशन क्या है। बॉन्ड ड्यूरेशन निकला थ्री इयर्स, इसका मतलब है सर मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट कुछ भी क्यों ना हो जाए, चार परसेंट क्यों ना हो जाए, पंद्रह परसेंट क्यों ना हो जाए, इस तीन साल में हम जितना पैसा लगा रहे हैं उतना पैसा हमारा रिकवर हो जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट के चेंज होने से मेरे बॉन्ड के का जो लॉस नहीं होगा, बस इतना बोल सकता हूँ। सर मान लो रेट ऑफ इंटरेस्ट मार्केट में चार परसेंट हो गया, मान लो मान लो चार परसेंट हो गया, तो ये अस्सी रुपये जो इन्वेस्ट होगा ना, ये कितने रुपए पे होगा? चार परसेंट पे। ये वाला अस्सी कितने पे होगा? चार परसेंट पे। चार परसेंट, क्योंकि हम री इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं कि अस्सी रुपया कमाया हमने, बाजार में लगाया, मार्केट में लगाया, हम चार परसेंट कमाएंगे। तो बोले ये अस्सी को हम तीन दो साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे, इस अस्सी को चार परसेंट पे इन्वेस्ट करेंगे, लेकिन यहाँ जो है यहाँ हम बॉन्ड बेच देंगे तीन साल में।
और कितने का बेचेंगे तो सोच के बताओ, यहाँ जो बॉन्ड बिकेगा वो कितने रुपए में बिकेगा। तो सिंपल सी बात है, यहाँ बॉन्ड्स हमारा थोड़ा महंगे में बिकेगा। वजह मैं बता रहा हूँ क्यों, क्योंकि मार्केट में कितना है रेट, चार परसेंट, और मैं गया यहाँ, यहाँ आके खड़ा, मैंने कहा कोई बॉन्ड लेगा क्या, बोले कितना ब्याज मिल रहा है, आठ परसेंट वाला है यार, आठ परसेंट कोई खरीदेगा क्या, हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई। अगर चार परसेंट है मार्केट में और हमारी कंपनी, मेरे पास जिस कंपनी का बॉन्ड्स है उस पर आठ परसेंट ब्याज मिल रहा है, तो हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई तैयार हो गई होगा। कहेगा ठीक मैं ज़्यादा पैसे दे रहा हूँ, मैं मार्केट में क्यों ना लगाऊँ, मैं पवन सर का बॉन्ड क्यों ना खरीद लूँ, और वो बॉन्ड खरीद लेगा। मतलब अगर मैं टेक्निकल लैंग्वेज में बोलूँ तो इसको जब डिस्काउंटिंग करोगे तो 1.04 से करोगे, वैल्यू ज़्यादा आएगा। सर अगर मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट है बारह परसेंट, बारह परसेंट हो गया तो आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो बारह परसेंट पे होगा, आपका जो इन्वेस्टमेंट है बारह परसेंट पे होगा, लेकिन यहाँ जब बॉन्ड बेचने जाओगे तो यहाँ बॉन्ड महंगे में नहीं बिकेगा, क्योंकि मार्केट में कितना चल रहा है भाई बारह, और मैं कहता हूँ मेरा ले लो ना आठ परसेंट वाला, कहेगा ठीक है तैयार है, लेकिन पैसे हम कम देंगे, इससे भी कम देंगे। मतलब इसको डिस्काउंटिंग किस करें, किससे करेंगे, बारह परसेंट से। तो सर बॉन्ड ड्यूरेशन का मतलब, बॉन्ड ड्यूरेशन सॉरी पूरा नहीं समझा पाऊंगा मैं, मजबूर हूँ। बॉन्ड ड्यूरेशन का मतलब मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट कुछ भी क्यों ना हो जाए, इस ये बॉन्ड जो ड्यूरेशन निकालोगे इस पे हमारा पूरा पैसा रिकवर हो जाएगा। ठीक सर, निकालते कैसे, कैलकुलेशन, कैलकुलेशन वाली बात नहीं कर रहा, ठीक। तो सबसे पहला काम क्या होगा, सबसे पहला काम सर एक बॉन्ड में पैसा लगाना कि दो बॉन्ड में लगाना, वो बाद में सोचेंगे। सबसे पहला काम सर ये होगा कि आपको बॉन्ड ड्यूरेशन निकालना पड़ेगा। एक बार बॉन्ड ड्यूरेशन निकाल लोगे उसके बाद मैं आगे चर्चा करूंगा कि क्या होगा। मेरे पास सॉल्यूशन है तो पहले बॉन्ड ड्यूरेशन निकालते हैं। इसका समझाता हूँ, इसका ऑटोमेटिक समझ, पहले मैं बॉन्ड वाई के विषय में समझाऊंगा। इसमें करना क्या होता है, अभी तो ऐसे ही समझाना पड़ेगा करना क्या होता है। कितने साल का बॉन्ड है, एक दो तीन चार। पहले साल कितना मिलेगा अस्सी, दूसरे साल अस्सी, तीसरे साल अस्सी और चौथे साल एक हज़ार अस्सी, एक हज़ार मैच्योरिटी और अस्सी रुपये, अस्सी रुपये आपका कूपन। उसको दस परसेंट वाई टी एम से डिस्काउंटिंग करोगे तो ये आ गया। इस कॉलम की हमको ज़रूरत नहीं पड़ती, इस कॉलम की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, ये आ गया। अब हमारा काम क्या रहेगा, this into one, this into two, this into three, this into four, ऐसा करोगे। चाहो तो इस कॉलम से कर लो, पर मैं क्या करूँ, इसको इससे मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ सीधा लिखूँ sir seventy two point seven two, year से मल्टीप्लाई करना sixty six point zero eight into two, तो सर ये आ गया one thirty two point one six.
Sixty point zero eight into three, one eight zero point two four and last seven thirty seven point six four into four, two nine five zero point five six plus, तो ये आ गया three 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 five point six eight. और बॉन्ड का मार्केट प्राइस कितना है, इसको डिवाइड किससे कर देंगे हम, nine thirty six point five two, तो आंसर कितना आ जाएगा, इतना ही आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव सिक्स। इन कॉलम की ज़रूरत नहीं है, चाहो तो इन कॉलम के थ्रू भी कर सकते हो, पर हम क्या करते हैं, हम सीधे ये वाला कॉलम कैसे किया हमने, प्रेजेंट वैल्यू इंटू क्या कर देते ईयर। जिन्होंने मुझसे क्लास किया वो ऐसे भी कर सकते हैं, जिन्होंने मुझसे क्लास नहीं किया वो इस तरह से भी कर सकते, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ठीक। तो इसका बॉन्ड ड्यूरेशन कितना आया, three point five six three years. इसमें तो एक ही साल है, तो एक ही साल में एक हज़ार सत्तर मिलने वाला है सीधा मल्टी, तो इसका बॉन्ड ड्यूरेशन कितना आएगा, वन ईयर ही आएगा, ठीक। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। दो बॉन्ड्स है, इसका और इसका ड्यूरेशन पर करोगे क्या इस ड्यूरेशन का सर? बेटे इससे ना मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकाला जाता है, पर वो अभी आपके समझ में नहीं आएगा। अब सुनना मेरी बात यहाँ से। सपोज बॉन्ड ड्यूरेशन निकला थ्री इयर्स, सपोज बोला हूँ, सपोज सपोज थ्री इयर्स। इसी को अभी अभी आप इसी को मॉडिफाइड ड्यूरेशन समझ लेना, हालाँकि मॉडिफाइड ड्यूरेशन में वो डिवाइड इससे वन पॉइंट वन जीरो से कर लेंगे, पर इसी को समझना मेरी बात क्या। एक मीनिंग और होता है ड्यूरेशन का, मॉडिफाइड ड्यूरेशन का स्पेशली, मतलब मॉडिफाइड ड्यूरेशन थ्री है, थ्री है इसका मतलब, इसका मतलब अगर रेट के बढ़ने से बॉन्ड का वैल्यू क्या होता है, कम। मार्केट में रेट बढ़ेगा ना, मार्केट में अगर रेट बढ़ेगा तो मेरा बॉन्ड को कोई क्यों खरीदेगा, तो वैल्यू कम हो जाता है। थ्री का मतलब समझ लो, अगर एक परसेंट रेट बढ़ेगा तो बॉन्ड का वैल्यू गिरेगा कितने परसेंट से, थ्री परसेंट से। अगर एक परसेंट रेट गिरेगा मार्केट का तो बॉन्ड का वैल्यू बढ़ेगा कितने परसेंट से, तीन परसेंट से। तो बताओ मैं कौन सा बॉन्ड्स खरीदूं जिसमें सेंसिटिविटी बीटा, बीटा बोलते हैं, जिसमें थ्री हो या जिसमें फाइव हो, जिसका बॉन्ड ड्यूरेशन मॉडिफाइड फाइव हो, फाइव का मतलब, मतलब ये हो गया, या जिसका थ्री है या जिसका वन है, समझ रहा, जिसका बॉन्ड ड्यूरेशन, जिसका मॉडिफाइड ड्यूरेशन सेंसिटिविटी बोलते हैं, वन है, इसका मतलब अगर रेट गिरेगा एक परसेंट से तो बॉन्ड बढ़ेगा एक परसेंट से, बॉन्ड का वैल्यू। अगर रेट बढ़ेगा एक परसेंट से तो बॉन्ड का वैल्यू गिरेगा एक परसेंट से। ये वन है, वन बाई वन। और थ्री का मतलब जैसे रेट बढ़ेगा एक परसेंट से तो बॉन्ड का वैल्यू एक परसेंट से नहीं गिरेगा, थ्री परसेंट से गिरेगा। कौन सा ज्यादा रिस्की है? जिसका ड्यूरेशन ज्यादा है वो ज्यादा रिस्की है। तो बोलो क्या करोगे, कौन सा बॉन्ड्स खरीदोगे, जिसका ड्यूरेशन ज्यादा है कि जिसका ड्यूरेशन कम है? जिसका ड्यूरेशन ज्यादा है सर उसको क्यों खरीदे? बेटे फायदा भी तो है, अगर रेट गिरा तो बॉन्ड का वैल्यू जो बढ़ेगा वो एक परसेंट से नहीं, वो तो तीन परसेंट से बढ़ेगा ना। तो हम ऐसे बॉन्ड्स में पैसा लगाते हैं। एवरेज एक में क्यों लगा रहे हो भाई, दोनों में लगाओ ना, दोनों में लगाओ, थोड़ा थोड़ा लगाओ, ताकि रेट ऑफ इंटरेस्ट के बढ़ने घटने से हम एक पोर्टफोलियो, आप कितना चाहते हो, आप थ्री चाहते हो क्या? नहीं। आप वन चाहते हो कि नहीं, हम टू चाहते हैं, बॉन्ड ड्यूरेशन टू चाहते हैं। तो टू चाहते हो तो बोलो किसमें पैसा लगाएंगे, इसमें थोड़ा सा, इसमें वेटेड एवरेज, ताकि आंसर कितना आ जाए two. This is bond immunisation. थोड़ा सा समझाया हूँ, बहुत डिटेल में चर्चा करना इस स्थिति में अच्छी बात नहीं है, ठीक है। आरटीपी कर रहे हो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है सर, बात समझ में आ गई। क्या बॉन्ड ड्यूरेशन निकल चुके हैं, निकाल चुके हैं? यस। एक का बॉन्ड ड्यूरेशन कितना आया वन ईयर, एक का बॉन्ड ड्यूरेशन कितना है three point five six three years. यहाँ तो कोई समस्या नहीं। हमें लाइबिलिटी का ड्यूरेशन, लाइबिलिटी कब पेमेंट करना है सर, लाइबिलिटी को पेमेंट दो साल बाद करना, इट मीन्स हमें दो साल के लिए पैसा इन्वेस्ट करना है। और यहाँ ड्यूरेशन कितना आ रहा है एक साल, यहाँ कितना, तो इन दोनों का कुछ वेटेड एवरेज करते कि आंसर टू आना चाहिए। इट मीन्स आपकी लाइबिलिटी, ड्यूरेशन ऑफ लाइबिलिटी कितना है दो साल, तो एसेट का ड्यूरेशन भी दो साल ही होना चाहिए। इट मीन्स कहीं जगह है, सुनोगे ध्यान से, मैं आपसे बोल रहा हूँ duration of liability is equal to duration of assets. Bond immunisation, कितना पैसा लगाना, आप ड्यूरेशन कितना चाहते हो सर दो साल। पहला वाला बॉन्ड्स का ड्यूरेशन कितना है one year, weight of pay कर दो, और दूसरे का three point five six three, one minus weight of pay कर दीजिए। और ये तो मैं डिटेल में नहीं करूँगा, वेट ऑफ पे निकाल सकते हो आराम से इस फॉर्मूले से। भाई इसमें, इसमें पैसा लग, कितना लगाना निकल जाएगा, वेट ऑफ ए निकाल लोगे और वेट ऑफ ए आ जाएगा पॉइंट सिक्स वन। ठीक, ये फॉर्मूला पता होगा ना यार, weighted average, weighted average answer कितना आना चाहिए टू, एक का ड्यूरेशन है एक साल, एक का ड्यूरेशन है थ्री पॉइंट फाइव, इन दोनों का वेटेड एवरेज करोगे तो वेट ऑफ ए निकल जाएगा, वेट ऑफ ए तो वेट ऑफ बी तो निकल ही सकता है। वेट ऑफ ए कितना आया ये लिखा हुआ पॉइंट सिक्स वन, और वेट ऑफ बी कितना आएगा वो समझाने की जरूरत नहीं है, थर्टी नाइन परसेंट। अब हमको किस में पैसा लगाना, बॉन्ड्स में कितना पैसा लगाना, पहले तो उसको डिस्काउंटिंग कर दो, एक lakh divided by one point one zero. एक साल बाद लगने वाला है ना, उसको डिस्काउंटिंग करके पहले वाई टी एम से डिस्काउंटिंग होगा, एक साल दो साल, तो यहाँ आ जाएगा एक लाख फॉर टू इयर्स, तो यहाँ आ जाएगा इसका डिस्काउंटिंग करने से जो पैसा आएगा उसका सिक्सटी वन परसेंट इसमें लगाएंगे और उसका थर्टी नाइन परसेंट इसमें लगाएंगे, ठीक। और फिर क्या होगा, और इसको उसके मार्केट प्राइस से डिवाइड कर दोगे तो बॉन्ड्स आ जाएंगे, भाई इतने बॉन्ड्स हमको क-, खरीदना पड़ेगा fifty one point seven nine, इसको इसके मार्केट प्राइस से डिवाइड करोगे तो इतने बॉन्ड्स खरीदना पड़ेगा। दिस इज क्वांटिटी, इतने बॉन्ड्स यहाँ खरीदोगे, इतने बॉन्ड्स यहाँ खरीदोगे। The investor has to keep the money invested for two years. Therefore, the investor can invest in both the bonds with the assumption that bond X will be reinvested for another one. इसने ये नहीं बताया कि भाई दोनों में क्यों लगा रहे हो, मैं बताया हूँ कि दोनों में क्यों लगा सकते, क्यों लगा रहे हो, उसकी वजह एक तीन साल का ड्यूरेशन, एक एक साल का, तो भाई दोनों का वेटेड एवरेज करते हैं ना। बोले मॉडिफाइड ड्यूरेशन यूज कर सकते हो भाई, मैं तो मॉडिफाइड ड्यूरेशन ही यूज करता। कुछ बच्चों का डाउट्स ऐसा भी आ सकता है कि सर अगर वाई टी एम दोनों बॉन्ड्स का अलग-अलग होता तो फिर कैसे करते, तो भी कर लेते। छोड़ो वो तो अब रेगुलर क्लास में देखेंगे। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। ये क्वेश्चन आया था और ये क्वेश्चन पहले ही क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था, बॉन्ड इम्यूनाइजेशन कॉन्सेप्ट था इसमें, बॉन्ड ड्यूरेशन था, मॉडिफाइड ड्यूरेशन था, जो अगर मैं करता मैं मॉडिफाइड ड्यूरेशन से करता। क्वेश्चन अच्छा है और क्वेश्चन बॉन्ड इम्यूनाइजेशन का जो कि बहुत कम क्वेश्चन है हमारे स्टडी मटेरियल में, ठीक है। जितना समझाने की कोशिश कर रहा था, जितना मैं सोच रहा था यार समझा दूं, मैं थोड़ा सा ना वो हो जाता हूँ पढ़ाते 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 मुझे ऐसा लगता है ये भी समझा दूँ ये भी समझा दूँ, उस चक्कर में ना टाइम बहुत निकल जाता है। और RTP रिवीजन टेस्ट मुझे इतना नहीं जाना है डीप में, तो मेरे ख्याल से ये किया हुआ का क्वेश्चन कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं जानी चाहिए आपको। अगले क्वेश्चन जो चलेगी उसमें उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, पहले क्वेश्चन में थोड़ी सी दिक्कत है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो ये क्वेश्चन था बॉन्ड ड्यूरेशन, बॉन्ड इम्यूनाइजेशन, सब कुछ था इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ जी, अब आपके सामने क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू भी सिक्योरिटी वैल्यूएशन या बॉन्ड वैल्यूएशन से है और ये जो है हाइब्रिड सिक्योरिटी, ऐसा बोलूँगा तो थोड़ा सा मुश्किल होगा। ये जो है ये है कन्वर्टिबल बॉन्ड्स, देखते क्या है। अच्छा, इस टाइप का ना बहुत सारे क्वेश्चंस है हमारे स्टडी मटेरियल में, प्रैक्टिस मैनुअल जो पहले चलता था उसमें भी, ठीक है सर। तो देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। लिखा the following data is related to 8.5% fully convertible debentures.
Issued by JAC Limited at rupees thousand. इसका मतलब सर, इसका मतलब कन्वर्टिबल डिबेंचर्स है, मतलब इन डिबेंचर्स को, इन बॉन्ड्स को कभी भी आप कन्वर्ट कर सकते हो शेयर्स में। इन डिबेंचर्स पर जो इंटरेस्ट है वह है 8.5%। ये जो डिबेंचर्स है ये पहले इश्यू हुए होंगे और कितने में इश्यू हो गए, 1000 में, और इनको पूरी तरह से शेयर्स में कन्वर्ट कर सकती है कंपनी। मतलब आपका मन करेगा तो आप डिबेंचर्स वापस कीजिए और बदले में आपको शेयर्स मिल सकते हैं। ठीक, यहां तक बात समझ में आती है। अभी इन डिबेंचर्स का प्राइस कितना चल रहा है, तो प्राइस चल रहा है 900। एक हजार रुपए में इश्यू किया रहा होगा कभी, अभी 900 रुपए में बिक सकते हैं डिबेंचर। अगर आप बेचना चाहो तो या खरीदना चाहो तो आपको डिबेंचर के लिए 900 रुपए खर्च करने पड़ेंगे। अच्छा, कन्वर्जन रेशियो दिया है 30, इसका मतलब है कि डिबेंचर अगर आपके पास है या आपने खरीदा है पहले से, या आज भी खरीदना है तो खरीद लीजिए, और इन डिबेंचर्स के बदले में आप शेयर्स चाहते हो तो आपको एक डिबेंचर के बदले में 30 शेयर्स मिलेंगे। This is shares, 30 shares में कन्वर्ट हो सकते हैं। स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड है 700 रुपए। सर ये क्या चीज होता है straight value bond? This is bonds, this is intrinsic value bonds. Intrinsic value निकालते हो आप? इंट्रिंसिक वैल्यू में होता क्या था मैं आपको बता रहा हूं। फ्यूचर में जो भी इंटरेस्ट मिलेगा मैच्योरिटी तक, उसका हम प्रेजेंट वैल्यू निकालते, उसी को आप, अ, इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड बोलते हैं, उसी को आप स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड बोलते हैं। और बात ये होती है कि फ्यूचर में जितना भी इंटरेस्ट मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालते हो, ये प्रेजेंट वैल्यू 700, दिस इज स्ट्रेट वैल्यू, और इससे ज्यादा हम बॉन्ड का पैसा नहीं देंगे। पर इसका मार्केट प्राइस ज्यादा चल रहा है, कितना चल रहा है, 900 रुपए। क्यों ज्यादा चल रहा होगा? उसके पीछे एक बड़ी वजह यह है कि बॉन्ड्स को जब चाहे आप शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। शेयर का प्राइस मान लो बहुत ज्यादा रहा तो आप शेयर्स में कन्वर्ट करके ज्यादा कमा लीजिए। नो डाउट कि बॉन्ड्स सिर्फ बॉन्ड्स ही रखोगे, सिर्फ डिबेंचर ही खरीद के अपने पास रखोगे ना साहब, तो इंटरेस्ट वगैरह उसका प्रेजेंट वैल्यू आपको 700 रुपए से ज्यादा नहीं मिलेगा। लेकिन बीच में कभी भी आप उसको शेयर्स में कन्वर्ट कर दोगे तो आपको, आपको हो सकता है कि ज्यादा मिल जाए, इसलिए उसका मार्केट प्राइस कितना दिख रहा है, 900 रुपए। अभी तक बात कितनी समझ में आई है? इतनी बस बात समझ में आई है कि एक बॉन्ड से एक डिबेंचर है 1000 रुपए का, फेस वैल्यू मान लो उसका एक हज़ार, एक हज़ार में इश्यू किया था, उस पर 8.5%, अ, इंटरेस्ट मिलेगा। 8.5 का मतलब सर 85 रुपीज, 85 रुपीज इंटरेस्ट।
उसका मार्केट में नौ सौ रुपए का बिक रहा और उस बॉन्ड्स के बदले में आपको तीस शेयर्स मिल सकते हैं। उसका इन्वेस्टमेंट सॉरी स्ट्रेट वैल्यू है सात सौ रुपए। अच्छा, और जो शेयर मिलेगा जिस भी कंपनी का, कंपनी जेएससी का शेयर मिलेगा, उस शेयर की जो मार्केट प्राइस है वो कितनी है? पच्चीस रुपए। मार्केट प्राइस है पच्चीस रुपए। बॉन्ड्स खरीदिए, एक शेयर की कीमत कितनी है? पच्चीस रुपए, और आपको कितने शेयर्स मिल सकते हैं? तीस शेयर्स मिल सकते हैं। हाँ, और उन शेयर्स पे जो डिविडेंड है, एक शेयर पर एक रुपए डिविडेंड का मिलने वाला है, एक्सपेक्टेड। ठीक है, अब क्या है सर इसमें पूछ क्या रहा बेटे? पूछना तो जनरली क्वेश्चंस कैसे होने चाहिए कन्वर्टिबल बॉन्ड्स का, कि हमें बॉन्ड्स को शेयर्स में कन्वर्ट कराना चाहिए कि नहीं कराना चाहिए, ये सब पूछना चाहिए था क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन में ये घिसी पिटी, और ऐसा नहीं है पहली बार, आरटीपी का तो छोड़ दीजिए, एग्जाम में भी ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहले फटाफट से करते हैं conversion value. Sir conversion value क्या होता है? कन्वर्जन वैल्यू ये होता है बेटे कि बॉन्ड्स को किसमें कन्वर्ट करवा सकते हो? शेयर्स में। कितने शेयर्स मिलेंगे? तीस। और एक शेयर की कीमत कितनी है भाई? पच्चीस। तो उस हिसाब से उस बॉन्ड्स की, ये बॉन्ड है तो ये मैं दूंगा और बदले में तीस शेयर्स मिलेंगे, तो इसकी कन्वर्ट कराने पर कितना वैल्यू है, इसकी कन्वर्जन वैल्यू कितनी है बॉन्ड्स की, बस ये पता लगाना है। तो ठीक है, बड़ा आसान है। कितने शेयर्स मिलेंगे बेटे? तीस, और एक शेयर की प्राइस कितनी है? पच्चीस। This is conversion value. अगर कन्वर्जन वैल्यू पता करो तो कितना होता है देख लेते, थर्टी इंटू ट्वेंटी फाइव, सात सौ पचास रुपए। बॉन्ड्स को शेयर्स में कन्वर्ट कराते हैं तो कन्वर्ट कराने पे आपको साढ़े सात सौ रुपया का, सेवन फिफ्टी का शेयर्स मिल रहा है। इस हिसाब से मेरे बॉन्ड की कन्वर्जन वैल्यू है सात सौ पचास। ठीक, market conversion price, market conversion price important है, बिल्कुल ध्यान से समझना, ये इंपॉर्टेंट है बेटे। वैसे लिखा होना चाहिए था market conversion price per share, ऐसे लिखा होना चाहिए था, पर ठीक है। अब सुनो, सुनना बेटे, ये सुनना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं। अब मैं ये सोच रहा हूं यार, अजीब बेवकूफ़ी वाली बात है कि यार मैं बॉन्ड्स खरीदता हूं, बॉन्ड्स खरीदता हूं तो बॉन्ड्स आज कितने रुपए का मिलेगा? नौ सौ रुपये का बॉन्ड्स मिल जाएगा। ठीक ठीक है सर, नौ सौ रुपये का बॉन्ड मिला। अब जब नौ सौ रुपये का बॉन्ड्स खरीद के ये खरीदा, कितने रुपए का मैंने बॉन्ड खरीद लिया? नौ सौ रुपये का। इसको मैं कंपनी को दूं और बदले में शेयर लूं तो शेयर्स कितने मिलेंगे? तीस शेयर्स ही मिलेंगे।
तो यार उस हिसाब से मैं डायरेक्ट मार्केट से शेयर नहीं खरीद रहा हूं, मैं सोच रहा हूं कि मैं बॉन्ड्स खरीद लेता हूं और उसको शेयर्स में कन्वर्ट करा लेता हूं। तो भैया एक शेयर का मुझे कितना पैसा पड़ा, एक शेयर मुझे कितने रुपए का पड़ा, इसको, अ, conversion, market conversion price per share भी बोलते हैं, या फिर आपको पैरिटी प्राइस भी बोलते हैं, बहुत सारे नाम है, पर यहां जो है उसके हिसाब से मैं काम करूं। फिर से बोल रहा हूं, बॉन्ड्स कितने का, 900 का, 900 रुपए का मैंने खर्च किया, बॉन्ड आया मेरे पास, डिबेंचर आया, उसको मैंने दिया और बदले में शेयर्स लिया, और कितना शेयर आया मेरे पास, 30 शेयर। तो उस हिसाब से मुझे एक शेयर का कितना रुपए पड़ा, तो भाई 900 रुपए खर्च कर, करूंगा और उसको कन्वर्ट कराऊंगा तो मुझे बदले में कितने शेयर्स मिलेंगे, 30 शेयर्स मिलेंगे। तो उस हिसाब से मुझे कितना रुपए पड़ा, मुझे 30 रुपए पड़ा साहब। मार्केट कन्वर्जन प्राइस पर शेयर मुझे कितना रुपए पड़ा, मुझे 30 रुपए पड़ा, 30 रुपए। जबकि, जबकि अगर मैं क्यों बॉन्ड्स के चक्कर में पड़ रहा हूं, मैं एक काम करता हूं, शेयर ही खरीदता हूं, अगर शेयर खरीदूंगा तो कितने का पड़ेगा, 25 रुपए में मिल जाएगा। तो यार पागल हो गए हो आप कि आप बॉन्ड्स खरीद रहे हो और फिर उसको आप शेयर्स में कन्वर्ट करा रहे हो। बेटे एक फायदा है बच्चों, मेरी बात समझो ध्यान से, अगर मैं बॉन्ड्स खरीदता हूं तो मुझे जो इंटरेस्ट मिल रहा है ना अभी, वो मिल रहा है 85 रुपीज टोटल मिलाकर, टोटल मिलाकर 85 रुपीज। लेकिन अगर मैं शेयर खरीदता हूं, मान लो उस बॉन्ड्स के बदले में शेयर भी आते हैं और मुझे 30 शेयर में खरीद लेता हूं, मान लो 30 शेयर खरीद लेता हूं और 1 रुपए पर, तो मुझे इनकम कितनी होगी, 30 रुपए की इनकम होगी। सोचो अगर हम बॉन्ड्स खरीदते हैं 85 कमाएंगे, 85 कमाएंगे, लेकिन हम सोच रहे हैं हम बॉन्ड्स नहीं खरीदते, भैया बॉन्ड्स खरीद के छोड़ दो, हम शेयर्स ही खरीदते ही इतने ही पैसे खर्च करके, तो भाई या फिर थोड़ा सा आपको 30 शेयर्स ही खरीदते तो आपको सिर्फ 30 रुपए की कमाई होगी। दोनों कमाई में बहुत अंतर है। इसलिए बॉन्ड्स खरीदिए, इंटरेस्ट मिल रहा है, जब शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो कन्वर्ट करा लेना। ऐसा होता अगर क्वेश्चन पूछता तो, पर ऐसा कुछ पूछा नहीं है, ठीक है। अभी तक बात खत्म करते हैं। पहला उसने पूछा कन्वर्जन वैल्यू, जो हमने लिखा 750 रुपए, मार्केट कन्वर्जन प्राइस पर शेयर। अगर बॉन्ड्स खरीद के कन्वर्ट कराते तो भैया सर जी एक शेयर का जो प्राइस है वो आपको कितना पड़ेगा, 30 रुपए। ठीक, तो बताइए आप कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर कितना पैसा एक्स्ट्रा दे रहे हो, कितना पैसा एक्स्ट्रा दे रहे हो, 5 रुपए। डायरेक्ट शेयर खरीदते तो 25 का पड़ता, बॉन्ड्स खरीद के अगर आप कन्वर्ट कराते हो तो 30 रुपए का पड़ रहा है। तो बोलो प्रीमियम, कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर कितना पड़ रहा है, बिल्कुल सिंपल है, कितना पड़ रहा है हमारा, 5 रुपए।
ठीक, फॉर्मूला सर, फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला लिखा है वो मैं आपको करवाऊंगा, पहले हम यही डिस्कस कर रहे हैं। तीन चीजें हो गई, ठीक है। अब रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम, ये बात समझना है आपको, रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम। सुनो बेटे ध्यान से मेरी बात सुनना, रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम है क्या चक्कर, इसको आप कन्वर्जन प्रीमियम भी बोलते हैं, परसेंटेज। दो तरीके होते हैं निकालने के। पहला तरीका, सबसे अच्छा तरीका वो मैं आपको समझा रहा हूं। जब भी बोलेगा कन्वर्जन प्रीमियम या प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू, या बोल सकता प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू। मेरी बात समझ रहा, मैं क्या शब्द बोल रहा हूं, मैं शब्द बोल रहा हूं प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू। तो आपको क्या करना, आपको देखना यार मार्केट में भाव कितना चल रहा है भाई इस डिबेंचर का, सौ रुपए, नौ सौ रुपए। तो आप ऐसे लिख लीजिए नाइन हंड्रेड, और प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू बोल रहा है ना, तो कन्वर्जन वैल्यू आपने निकाला था, कितना निकाला था, सात सौ पचास, सात सौ पचास डिवाइडेड बाय सात सौ पचास into hundred. This is premium over conversion value या कन्वर्जन प्रीमियम इन परसेंटेज या रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम। तो nine hundred minus seven fifty divided by seven fifty into hundred, this is twenty percent. आप शेयर के हिसाब से भी निकाल सकते हो, फाइव बाई ट्वेंटी फाइव पर मैं वैसे नहीं कर रहा हूं, वैसे किया हुआ वो मैं आपको बता दूं। बात समझ में आ रही? अगर प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू बोलता तो यहां स्ट्रेट वैल्यू लिख देते, बस प्रीमियम ओवर दो दो मैं आपको याद करवा रहा हूं, कॉन्सेप्ट तो अपनी जगह, प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू और प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू है, तो प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू होगा तो यहाँ कन्वर्जन वैल्यू, यहाँ मार्केट प्राइस ही रहेगा कि भाई कन्वर्जन वैल्यू से मार्केट प्राइस कितना ज्यादा है डिबेंचर का, दिस इज ठीक है। अभी क्या बोल रहा, प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू, तो क्या करना है, वही नाइन हंड्रेड, बस यहाँ स्ट्रेट वैल्यू हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा सेवन हंड्रेड और यहाँ डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा सेवन हंड्रेड इंटू हंड्रेड। चेक कर लेते परसेंटेज कितना आ रहा, twenty eight point five seven percent. This is ठीक। ये आता है यार क्वेश्चन मालूम है और कुछ है नहीं है, फॉर्मूले तो छोड़ ही दो, सिंपल सिंपल सी बात समझने की कोशिश करो। यहाँ हमने क्या किया, कन्वर्जन वैल्यू आसान काम था, मार्केट कन्वर्जन प्राइस पर शेयर थोड़ा मुश्किल काम था, या प्राइस पर शेयर पर वो कुछ नहीं है। अगर बॉन्ड्स को हम शेयर में कन्वर्ट करें, बॉन्ड खरीद के शेयर में कन्वर्ट करें, तो साहब इस रूट से जाते तो एक शेयर का कितना रुपया बढ़ा, तीस रुपए।
कन्वर्जन प्रीमियम डायरेक्ट खरीदोगे तो 25 का और इसके थ्रू खरीदोगे तो 30 का, ठीक है। ये तो हो गया, ये भी हो गया। Favourable income differential per share, अब ध्यान से सुनना। तो वैसे तो बेटे अब सुनना, बेटे अब सुनना, काम की चीज है। अगर हम डिबेंचर खरीदते हैं तो 85 रुपए की इनकम हो रही है, मानते हो? यस, पचासी रुपए की इनकम हो रही। और अगर हम 30 शेयर खरीदते हैं तो भाई मैक्सिमम कितने की इनकम हो रही है? 30 रुपए की। कितना? 25 की 30। सर अगर हम शेयर खरीदते हैं तो हमको 30 शेयर पर 30 रुपए की इनकम होगी। मान लो 30 शेयर खरीदते हैं तो 30 रुपए की इनकम। मेरी बात समझना, अगर मैं डिबेंचर खरीदता हूं तो पचासी, एटी फाइव रुपए कमा रहा है, पर मैं डिबेंचर खरीद कर उसको शेयर्स में कन्वर्ट कर देता हूं तो भाई 30 रुपए कमाओगे आप। तो उस हिसाब से क्या एक्स्ट्रा कमाई हो रही है? हाँ सर हाँ। और 30 रुपए कैसे कमाओगे मालूम है ना, एक शेयर पर 1 रुपए डिविडेंड मिलेगा तो 30 शेयर पर 30 रुपए मिलेगा। तो बताओ एक्स्ट्रा कमाई कितने की है डिबेंचर? 85 माइनस 30, तो सर 55 रुपीस की एक्स्ट्रा कमाई है डिबेंचर पर। बोल रहा है favourable income differential per share, एक शेयर पे कितना? ये 55 रुपए की एक्स्ट्रा कमाई है, पर कितने शेयर पर है? 30 शेयर पर, तो डिवाइडेड बाय 30, तो 55 डिवाइडेड बाय 30 तो कितना हो गया 1.833। अगर मैं कहूं डिबेंचर खरीद के हम अपने जेब में रखते हैं तो हर एक शेयर पर मैं एक्स्ट्रा कमा रहा हूं 1.833 पर शेयर। मेरी बात काश आपको मेरी बात समझ में आ रही है भाई। 30 शेयर पर ही है ये, 30 शेयर पर ही तो है। आप 85 कमा लो या तो आप 30 कमा लो, तो भाई डिबेंचर ही रखते हैं, 85 कमाएंगे, 85 तो एक्स्ट्रा कितना कमा रहा है 55। और कितने शेयर पर? 30 शेयर पे। इट मीन्स आप कितना पर शेयर एक्स्ट्रा कमा रहे, income difference 1.833, favourable income differential per share. Okay sir, sir तो इसका मतलब डिबेंचर अच्छा है? हाँ ना बेटे डिबेंचर अच्छा, मैं तो बोल रहा हूं कि कमाई ज्यादा तो डिबेंचर अच्छा है ना। आप शेयर खरीदते तो क्या है, आपको शेयर नो डाउट कितने का मिल जाता, 25 का मिल जाता, 25 का मिलता। लेकिन डिबेंचर थोड़ा महंगा, डिबेंचर के रूट से आप शेयर की बात करो तो आपको शेयर कितने का पड़ रहा है, शेयर आपको कितने रुपए का पड़ रहा है, 30 रुपए का। आप 5 रुपए तो ज्यादा दे रहे हो, लेकिन कमा भी तो रहा हो ना, 5 रुपए ज्यादा दे रहे हो। मैं जानता हूं कि और हम डिबेंचर खरीद के शेयर में कन्वर्ट करेंगे तो 5 रुपए एक्स्ट्रा जा रहा ना भाई, डायरेक्ट इनडायरेक्ट खरीदने से, लेकिन एक्स्ट्रा कमाई भी तो हो रही है जब तक आप शेयर्स में कन्वर्ट नहीं करा लेते। और एक्स्ट्रा कितने की कमाई हो रही है, 1.833।
पांच रुपए ज्यादा जा रहा टोटल में, पर हर साल 1.833 तो आएगा एक्स्ट्रा जब तक आप डिबेंचर अपने पास में रखोगे। तो सर उस हिसाब से हमें ये जो एक्स्ट्रा दे रहा है, हम एक्स्ट्रा दे रहे हैं, एक्स्ट्रा दे रहे हैं ना, तो इतना पांच रुपए एक्स्ट्रा दे रहा है, तो पांच रुपए कितने साल में रिकवर हो जाएगा? This is pay back period. पांच रुपए जो एक्स्ट्रा जा रहा है और 1.833 हम हर साल का कमा रहे हैं, एक्स्ट्रा कमा रहे हैं, तो 5 डिवाइडेड बाय 1.833, तो उस हिसाब से 2.727 ईयर्स में रिकवर हो जाएगा इतना पैसा। ठीक है जी, क्या बात समझ में आई सर? नहीं, इसके लिए लंबी क्लास है यार मेरी, अभी एक क्वेश्चन में बात खत्म नहीं हो जानी है, पर मैं आपको समझाने की कोशिश किया कि क्या क्या चक्कर है। एक बार देख ले क्या। यस, सबसे पहले कन्वर्जन वैल्यू बोला है, जो कि हमारे लिए आसान काम था, साढ़े सात सौ रुपये। आप फॉर्मूले आप देख लेना, ये फॉर्मूले हम मुझे पता नहीं है। Market conversion price per share, market conversion price per share, एक शेयर, तो भाई डिबेंचर खरीदते 900 का और उसको कन्वर्ट करने पे 30 शेयर मिलते, तो उस हिसाब से एक शेयर आपको 30 रुपए का पड़ रहा है। हर शेयर पर कितना एक्स्ट्रा जा रहा है? पांच रुपए जा रहा है। जैसे डायरेक्ट खरीदते तो 25 का, डिबेंचर के थ्रू खरीद रहा है तो 30 रुपए का। और रेशियो ऑफ कन्वर्जन प्रीमियम चाहो तो ऐसे भी निकाल सकते हो, 20% ही आएगा भाई, पांच रुपए एक्स्ट्रा जा रहा है और एक्चुअल में प्राइस कितना 25, या तो फिर प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू निकाल लो, जो मैंने निकाला था 20% प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू। ठीक ठीक है सर, ऐसे भी चलेगा क्या? ऐसे ऐसे कर लेना भाई, पता नहीं आपका पेपर चेक करने वाला। इसके बाद प्रीमियम ओवर स्ट्रेट वैल्यू, तो यहाँ स्ट्रेट वैल्यू आप ऐसे करके कर सकते हो या फिर मैंने जैसे करवाया सीधा सीधा भाई स्ट्रेट वैल्यू लिख देना, यहाँ आंसर उतना आएगा 28.57%, उन्होंने 28.6% किया, चल जाएगा। ठीक, favourable income differential per share, हर शेयर पर आपको एक्स्ट्रा इनकम हो रही है क्योंकि आप डिबेंचर के थ्रू जाने की कोशिश कर रहे हो। जब तक शेयर्स में नहीं कन्वर्ट कराते आपको 85 रुपए की कमाई हो रही है। शेयर खरीदते तो 30 रुपया, शेयर में कन्वर्ट करा लेते या शेयर खरीदते 30 शेयर भी खरीदते तो 30 रुपए की कमाई होती। तो उस हिसाब से आपको एक्स्ट्रा कितने की कमाई हो रही है? 55 रुपए। ठीक, तीस इंटू वन ही है ना, डिवाइडेड बाय 30, तो हर एक शेयर पे आप 1.833 कमा रहे हो एक्स्ट्रा। और चूंकि आप 5 रुपए एक्स्ट्रा दे रहे हो डिबेंचर वाले रूट से, तो आपको कम से कम 2.73 ईयर्स लगेगा वो 5 रुपए रिकवर करने के बाद। फिर वो जो 5 रुपए आप बोल रहे हो ना हमने एक्स्ट्रा दे रहा है यार, डिबेंचर के रूट से एक्स्ट्रा दे रहा है, वो रिकवर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन था, रटने वाला क्वेश्चन है, अगर मैं कहूँ इसमें ज्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, पर इसको ऐसा नहीं है कि यहाँ बात खत्म हो जाएगी, समझना है तो फिर वो तो रेगुलर क्लास अलग बात है, तो आरटीपी सॉल्व करवा रहा हूँ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी, ये क्वेश्चन नंबर 3 और ये पोर्टफोलियो का क्वेश्चन है। और पोर्टफोलियो का बहुत ही बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
ठीक है सर, इट मीन्स पोर्टफोलियो का रिस्क और रिटर्न निकालना है, और जो कि बच्चा क्वेश्चन है हमारे लिए। तो सर कहीं भी बाहर का है, बाहर से कहीं भी नहीं क्वेश्चन। <coughs> देखते क्या लिखा, लिखा मिस्टर ए इज इंटरेस्ट, कितना रुपया इन्वेस्ट करना सर जी, एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना in security. He selected two securities B और डी। तो सर ऐसा है कि ये दो जगह पैसा लगाना चाहते हैं, बिल्कुल सही, दो जगह, सिक्योरिटी बी में और डी में। रिस्क और return profile of this security are as follows. अगर बी में है दस परसेंट रिस्क है, डेविएशन है दस परसेंट, एच डी का मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन, और कमाई कितने की होगी, बारह परसेंट की कमाई होगी। अगर बी में पैसा एक लाख रुपया लगाना है। अगर डी में पैसा लगाते तो अठारह परसेंट की कमाई है, कमाई नहीं, रिस्क है अठारह परसेंट और बीस परसेंट रिटर्न है। सवाल यह है कि सिर्फ एक ही स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए कि अलग-अलग स्टॉक में? तो पोर्टफोलियो पढ़ाते वक्त मैंने आपसे ये एक बात कहा था कि भाई देखना है कि दोनों के बीच में कोरिलेशन क्या है। अगर दो स्टॉक के बीच में परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन है तो खेल खत्म, मत एक ही स्टॉक में लगाओ, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन यूज कीजिए, टेंशन खत्म कीजिए। लेकिन बात है कि अगर कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव के अलावा कुछ और है, परफेक्ट नेगेटिव है तो वह लॉटरी लगी, पर अगर नहीं है कुछ और है तो भी पैसा बचाया, सॉरी रिस्क को कम किया जा सकता है अच्छी तरह से ऑप्टिमल वेट पर। उतना मैं ज़्यादा डिटेल क्यों पे जा रहा हूँ, एक बार देख लेते क्या मांग रहा। कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन कितना है, पॉइंट वन फाइव, मतलब रिस्क को कम कर सकते हैं, हमें पोर्टफोलियो में ही पैसा लगाना चाहिए। कितना लगाना चाहिए ये भी मैं बता देता, पर वो मांगा ही नहीं है भाई। क्या you are required to calculate the portfolio return, आपसे पोर्टफोलियो रिटर्न मांगा है of the following portfolio B and D to be considered by A. बोले एक पोर्टफोलियो बनाएंगे जिसका नाम हम रखेंगे ए, और उसमें बी का और डी का मिलाकर पैसा लगाएंगे, ठीक है भाई। और क्या निकालना, पोर्टफोलियो निकालना। तो portfolio return, expected return of portfolio is equal to expected return of A into, जिन्होंने मुझसे क्लास किया है वेट ऑफ ए, जिन्होंने मुझसे क्लास नहीं किया वो और भी दूसरे फॉर्मूले लिख सकते हैं। यहाँ नाम चेंज कर लेना, बी और डी कर लेना, ठीक। तो सर इन्होंने एक दो तीन चार तरह से पोर्टफोलियो बनाया है कि यार हम सारा पैसा इसमें लगा दें या फिफ्टी फिफ्टी परसेंट इस तरह से। तो पहले मैं बोले सारा के सारा पैसा हम हंड्रेड परसेंट किसमें, बी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो भाई क्या फिर तो खत्म, कोई फॉर्मूले की जरूरत नहीं है भाई। कितना कमाओगे, हम बारह परसेंट कमाएंगे, रिस्क कितना है दस परसेंट।
फिफ्टी परसेंट बी में लगाए और फिफ्टी परसेंट डी में लगाए। हाँ तो यहाँ पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालना पड़ेगा। कैसे होगा पोर्टफोलियो का return? Fifty percent return, return की बात किया, बारह into point five, twenty into point five, इसका वेटेड एवरेज करोगे आंसर आ जाएगा। तीसरा portfolio seventy five percent in B and twenty five percent in D, तो हो जाएगा। चौथा हंड्रेड परसेंट डी में लगाया, तो फिर इसमें फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, तो दिख ही रहा। अगर मैं कहूँ क्या बच्चा क्वेश्चन है, यस, पोर्टफोलियो की पहली दूसरी क्लास में ये सीख लेते हैं हम लोग। यार पोर्टफोलियो को तो तीस तीस Classes है, ये पहली दूसरी क्लास में आपको सीखने को मिल जाएगा। Also indicate that which portfolio is best, बोले कौन सा अच्छा है जिसमें रिटर्न ज्यादा हो, फ्रॉम रिस्क, रिस्क के पॉइंट ऑफ व्यू से और रिटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या बेवकूफ़ी वाली बात है भाई। पहले जब यहां देखा तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था यार, रिटर्न पर पूछा और लास्ट में बोला बताओ कौन सा पोर्टफोलियो अच्छा है रिस्क का, तो रिस्क निकालो ऐसा भी तो बोल देता। खैर निकालना है, ठीक है सर। तो sir standard deviation of portfolio भी निकालना है, yes, standard deviation of portfolio is equal to A square weight of A square, standard deviation of B square weight of B square plus two into weight of A into weight of B into covariance A B. कुछ लोग कोवेरियंस ए बी की जगह क्या लिखते हैं, आप ऐसा लिख सकते हैं standard deviation of A into standard deviation of B into correlation A B, एक ही बात है, ठीक। तो ये था, तो चार पोर्टफोलियो है, फटाफट से काम क्या किया होगा, कुछ नहीं, ये दो फॉर्मूले लिखा है। रिस्क क्या होना चाहिए पोर्टफोलियो का कम और रिटर्न क्या होना चाहिए ज़्यादा। तो रिटर्न के हिसाब से बेस्ट कौन सा होगा, जिसका हाईएस्ट हो। रिस्क के हिसाब से बेस्ट क्या होगा, जिसका लोवेस्ट हो। ओहो वाह, क्या फॉर्मूला, ये मेरी समझ में नहीं आता, ये अजीब अजीब सा। ठीक, मैं इस पे जा रहा हूँ। ये वेटेड एवरेज ही अगर देखा जाए तो ये वेटेड एक्सपेक्टेड रिटर्न का वेटेड एवरेज, ये स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन का यहाँ फॉर्मूला, टू एसेट्स पोर्टफोलियो का यहाँ फॉर्मूला दिया है, दिस दिस दिस। आप देख लेना, अगर मुझे लिखना होता तो एक तो ये formula expected return of portfolio और दूसरा स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो। बस ज़्यादा दिमाग मत चलाना, दो फॉर्मूले मैं आपको उधर लिखा चुका हूँ। और सीधा स्टार्ट करते हैं। पूरा पैसा बी में लगाओगे तो, तो सोचने वाली बात है ही नहीं है। कितना कितना परसेंट, कितना कितना रुपए, बारह परसेंट रिटर्न, दस परसेंट रिस्क। अगर फिफ्टी परसेंट आप तो फिफ्टी फिफ्टी वेटेड एवरेज कर लेना, सोलह परसेंट। बस ये थोड़ा सा ध्यान रखना, इसने स्क्वायर रूट बाद में लगाया है, हम स्क्वायर रूट पहले लगाते हुए चलेंगे। मुझे क्या इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है? नहीं, इस क्वेश्चन पे मैं ज़्यादा डिस्कशन करूंगा ही नहीं, क्योंकि कुछ है ही नहीं, ये तो पोर्टफोलियो का सिंपल क्वेश्चन है। तो अगर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट सोलह परसेंट की कमाई है, लेकिन रिस्क कितना है, ten point nine three percent. ठीक, नो डाउट कमाई बढ़ी, रिस्क भी, भी बढ़ा, पर उस, उस हिसाब से नहीं बढ़ा जिस हिसाब से आपका, अ, रिटर्न बढ़ा। आगे और देखते हैं, अगर हम 75% बी में लगाते और 25% डी में लगाते, रिटर्न भी बढ़ा, ठीक, और रिस्क सुनो भाई 10% से कम हो गया, रिस्क 10% से कम हो गया। अब खुद सोच कर देखो अच्छे से बच्चों, स्टैंडर्ड डेविएशन अगर आप देखो एक जगह कितना है 10%, एक जगह कितना 18%। अगर मैं वेटेड एवरेज करता तो 10 से ज़्यादा ही आता और 18 से कम ही आता वेटेड एवरेज में। लेकिन इस बार स्टैंडर्ड डेविएशन देखो वेटेड 10 से भी नीचे निकल गया, किस वजह से? Concept of correlation. Sir बहुत हैवी हो रही है Classes, हाँ काम काम की बात करें सर, यस। रिस्क कितना 9.31, और पूरा पैसा डी में लगाओगे तो एक्सपेक्टेड रिटर्न 20%, स्टैंडर्ड डेविएशन 18%। तो अगर मैं ये चार पोर्टफोलियो आपको दिख रहा है अच्छे से, चार पोर्टफोलियो, अगर रिटर्न की बात करूं तो नो डाउट सबसे ज़्यादा रिटर्न यहाँ है 20%, रिटर्न के सबसे बेस्ट ये। लेकिन बात करें रिस्क की तो बेस्ट कौन सा हो जाएगा, ये होगा, क्योंकि इसमें रिस्क कट गया कोरिलेशन की वजह से, 10 से भी नीचे हो गया। लिखा in term of return portfolio 4 is the best और in risk third is the best. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था और इसमें सीखने के लिए कुछ था नहीं, मुझे समझाने के लिए भी कुछ नहीं था। एक्सपेक्टेड रिटर्न का फॉर्मूला आपको पता है, स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला पता है, तो ये तो आसानी से, ये सबसे आसान क्वेश्चन है। आरटीपी का क्यों डाला गया, कुछ अच्छा डालता तो समझ में भी आता। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ जी, तो ये क्वेश्चन नंबर 4, और ये जो क्वेश्चन है एक्चुअल में बीटा मैनेजमेंट है, पोर्टफोलियो का ही बीटा मैनेजमेंट का क्वेश्चन है। सर बीटा मैनेजमेंट का मतलब, मतलब ये यार बीटा किस तरह से कम किया जा सकता है, किस तरह से ज़्यादा किया जा सकता है। रिस्क कम भी कर सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो। और रिस्क बीटा को कम ज़्यादा किस हिसाब से कर सकते हो, चाहो तो अपने पोर्टफोलियो में दूसरी सिक्योरिटी जिसका बीटा कम है वो खरीद लो, तो बीटा कम हो जाएगा पोर्टफोलियो का। या ऐसी सिक्योरिटी खरीदो जिसका बीटा ज़्यादा है तो, और ये बीटा कम ज़्यादा क्यों करेंगे, अगर हमको ऐसा लग रहा है कि यार, अ, मार्केट का रिटर्न बढ़ने वाला, ये बहुत डिटेल में, मार्केट का रिटर्न बढ़ने वाला तो बीटा ज़्यादा रखो यार पोर्टफोलियो का, क्योंकि मार्केट का रिटर्न बढ़ेगा पर आपका बीटा 2 है तो आपका तो डबल से बढ़ेगा ना यार, ठीक। दूसरा है रिस्क फ्री सिक्योरिटी को चाहो तो अपने पोर्टफोलियो में रखो और, और इनकॉर्पोरेट करो, तो उससे होगा कि आपका रिस्क कम हो जाएगा, रिस्क फ्री नाम ही लग रहा। तीसरा क्या है, फ्यूचर के थ्रू आप हेज कर सकते हो, वो फ्यूचर ये डेरिवेटिव का एक क्वेश्चन है, इसमें आगे आपको समझ में आएगा। एक बार देखते हैं तो क्वेश्चन क्या मांगा।
A portfolio manager has the following four stocks in his portfolio. VSL, CSL, SML, APL। चार स्टॉक है, नंबर ऑफ शेयर्स है, मार्केट प्राइस और बीटा। पहले पे क्या मांगा है? Portfolio beta. This is weighted average. Portfolio beta आराम से निकल सकता है। आ, कोशिश ये करना टेबल बनाकर निकालना। तो इन्होंने पोर्टफोलियो बीटा वीएसएल इस तरह से लिखा, नंबर ऑफ शेयर लिखा, मार्केट प्राइस लिखा, तो ये है। और कितने का पोर्टफोलियो बन गया? बारह लाख रुपए का। और पोर्टफोलियो का बीटा कितना निकला? One point one zero eight. Table बनाने के अलावा हम और कैसे कर सकते थे इसको? इसको हम एक लाइन में भी कर सकते थे। किस तरह से? पाँच लाख, एक लाख, दो लाख, चार लाख। तो मैं क्या करता? मैं करता पाँच लाख, पाँच इंटू पॉइंट नाइन, ऐसे वेटेड एवरेज। प्रेजेंटेशन सर बिल्कुल बेकार नहीं लगता आपका, बेकार लगता, पर मैं किसी और उद्देश्य से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। दो lakh into one point five plus चार लाख इंटू वन पॉइंट टू, इस तरह से डिवाइडेड बाय हम बारह लाख कर देता, आंसर आ जाता। पर यह प्रेजेंटेशन अच्छा है और आपको ऐसे ही करना चाहिए, शॉर्टकट मत मारना। हाँ, ये वेट वाला भले आप हटा दो, फर्क नहीं पड़ रहा है, पर आप इस तरह से कर सकते हो। पर वेट भी ले लगा लो तो क्या फ़र्क पड़ रहा है। पोर्टफोलियो का बीटा कितना है? One point one zero eight. यहाँ तक कोई समस्या नहीं। आगे क्या बोल रहा है, ये इंपॉर्टेंट है। If the portfolio manager, portfolio manager seeks to reduce the beta, beta कितना आया था भाई? सर बीटा आया था one point one zero eight, one point one zero eight ये बीटा आया था। वो बोल रहा है अगर पोर्टफोलियो मैनेजर जो बीटा है उसको पॉइंट एट करना चाहते, पोर्टफोलियो का बीटा पॉइंट एट करना चाहते हैं तो how much risk free investment should he bring in. आपके पास पहले से पोर्टफोलियो है कितने का? बारह लाख रुपए का, ठीक। आपके पोर्टफोलियो का बीटा कितना है? One point one zero eight. और वो ये नहीं बोल रहा बेटे, बिल्कुल ध्यान से बना, एक क्वेश्चन और आगे आने वाला है, फिर दिक्कत हो जाएगी आपको। मैं वो बोल क्या रहा है, बोल रहा है जो वन पॉइंट वन जीरो एट है ना, ये जो बीटा है, ये जो रिस्क है, ये हमको ज़्यादा लग रहा है, हमें ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में मार्केट डाउन होगा। अगर मार्केट डाउन होगा तो आपका पोर्टफोलियो का वैल्यू भी गिरेगा और बहुत बुरी तरह से गिरेगा, और हम इतनी बुरी तरह से लॉस बियर नहीं कर सकते क्योंकि हमको ऐसा लग रहा है डाउन हो रहा है। इसलिए हम ना रिस्क तो लेना चाहते पर थोड़ा सा अगर मार्केट डाउन हो तो ये पॉइंट एट से हो, ठीक।
तो सर 12 लाख का जो पोर्टफोलियो है ना, इसमें से कुछ सिक्योरिटी बेच दीजिए और रिस्क फ्री सिक्योरिटी ला लीजिए। ऐसा नहीं बोला उसने, ये नहीं बोला कि इसमें से सिक्योरिटी इसको हटाना है, बोले नहीं ये तो 12 लाख का ऐसा है ऐसे ही रहेगा, पर इसमें रिस्क फ्री सिक्योरिटी और मिला लीजिए और ऐसा करके पोर्टफोलियो का बीटा कितना कर दीजिए, पॉइंट एट। ये बात बोला है, मैं फिर से बोल, ये बात मैं आपको फिर डिस्कस करूंगा, एक क्वेश्चन और है उसमें डिस्कस करूंगा। तो सर आप होते तो कैसा करते? मैं इस तरह से करता, सीधी सी बात है, मुझे पोर्टफोलियो का बीटा कितना रखना है, पॉइंट एट, वेटेड एवरेज करते तो पोर्टफोलियो का बीटा पॉइंट एट रखना है। मेरे पास पहले से सिक्योरिटी कितने की है, 12 लाख, और 12 लाख का बीटा ऑलरेडी कितना है, 1.108, और रिस्क फ्री सिक्योरिटी लाऊंगा कितना, एक्स, और उसका बीटा कितना है, 0, और डिवाइड कर दूंगा 12 lakh plus risk free security. कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं सर। अब मल्टीप्लाई करोगे 12 लाख इंटू पॉइंट एट, तो सर ये आ गया नौ लाख साठ हज़ार, बिल्कुल, plus zero point eight X बारह lakh into one point one zero eight, तो सर ये आ गया thirteen lakh twenty nine six hundred, X is equal to minus नौ लाख साठ हज़ार कर लो, three six nine six hundred divided by point eight, तो four lakh sixty two thousand. तो भाई हमें रिस्क फ्री सिक्योरिटी कितना रखना पड़ेगा, चार लाख बासठ हज़ार का रिस्क, रिस्क फ्री सिक्योरिटी रखेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। सर यहाँ कैसे किया गया? यहाँ भी वैसे ही किया गया, बस यहाँ रेशो में किया गया। It means इनका क्या कहना था, सुना ध्यान से। सर ये क्या किया, बस ये बता दो, आपका वाला मेथड सही है, ये क्या बेटे, ये भी कुछ नहीं किया, ये भी ये किया कि सर 0.8 पोर्टफोलियो का बीटा रखना है, मानते हो? यस। एक बीटा हमको मालूम है 1.108, इसको फिर से कहीं और समझाऊंगा, ये जो किया ना प्रैक्टिस मैनुअल वो आपको समझाता हूँ, ध्यान से सुनो। 0.8 पोर्टफोलियो का बीटा रखना है, ठीक, 1.108 into weight of A, plus portfolio one minus weight of ये रिस्क फ्री हो गया और इसका बीटा कितना होता है? ज़ीरो, पूरा ज़ीरो हो गया। तो क्या वेट ऑफ ए निकल सकता है? Yes sir, weight of A निकल सकता है। Point eight divided by one point one zero eight, this is weight of A. ये बात सही, वेटेड एवरेज ऐसे निकालते थे ना यार। ये पोर्टफोलियो मतलब ये सिक्योरिटी और ये क्या हो गया रिस्क फ्री पोर्टफोलियो है, सिक्योरिटी का बीटा तो ये है और इसका बीटा ठीक है, तो ओके सर ये काम किया point eight divided by one point one zero eight, तो सेवेंटी टू पॉइंट टू परसेंट अब भी का है, जो बारह लाख है ना उसका वैल्यू सेवेंटी टू, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना, तो बारह लाख, बारह लाख जो कि है सेवेंटी टू पॉइंट टू, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू आ गया सर ये जीरो फाइव जीरो, वो फ्रैक्शन की वजह से आया है। सही आंसर तो four lakh sixty two thousand है, चलो फ्रैक्शन की वजह से हम छोड़ देते हैं। इट मीन्स भाई कैलकुलेटर उठाओ, आपको विश्वास नहीं होगा तो point eight divided by one point one zero eight, तो यार वो point seven two to zero ऐसा है और इन्होंने पॉइंट सेवन टू टू ले रखा है, जीरो के बाद टू और है, अगर उसको आप एम प्लस में डाल दो और फिर बारह लाख ही लिखिए डिवाइडेड बाय एम आर सी करोगे तो वो आ गया sixteen lakh sixty two thousand accurate. यह एक्यूरेट आंसर नहीं है, ये एक्यूरेट आंसर तो ये होना चाहिए था चार लाख बासठ हज़ार। ठीक है ना सर, आप ही सही हो जी, मैं सही हूँ। यहाँ तक बात समझ आए कि भाई रिस्क फ्री हमको four lakh sixty two thousand का अपने पोर्टफोलियो में मिलाना पड़ेगा बारह लाख के अलावा। अगर मैं कहूँ क्वेश्चन क्या यहीं खत्म हो जाना चाहिए था, यही, लेकिन ना आईसीएआई के मटेरियल में क्या कहे, इस बात को प्रूव भी किया गया है कि देखो भाई ये देखो हमारा रिवाइज्ड पोर्टफोलियो, और फिर पोर्टफोलियो का बीटा निकाल के दिखाया, बोला कि देखो पॉइंट एट आ गया। सर हमें क्या करना, हमें क्या क्वेश्चन यहीं छोड़ देना? नहीं भाई नहीं, नंबर नहीं मिलेंगे। अब बात सही है, ये जबरदस्ती का काम किया, पर करो करो, करना पड़ेगा, नंबर चाहिए तो करना पड़ेगा। इट मीन्स फिर से टेबल बनाएंगे और उसमें एक दो तीन चार के अलावा पांचवा और आ जाएगा, किस नाम से आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा रिस्क फ्री के नाम से। कितना, फोर लाख सिक्सटी टू थाउजेंड, जिसका बीटा कितना आ जाएगा, जीरो। और फाइनली आंसर कितना आना चाहिए आपका, पॉइंट एट आ जाना चाहिए। वही टेबल बनाया सर, और वो टेबल बना के यहाँ लिखा चार लाख बासठ हज़ार और यहाँ नंबर ऑफ सिक्योरिटी दस रुपये का एक शेयर मान के कर लिया, बताओ हद कर दिए, क्वांटिटी भी, और आंसर कितना आ गया पॉइंट एट। अब पोर्टफोलियो का बीटा कितना इंक्रीज करना है, वन पॉइंट टू करना है, तो आप ऐसे कर लो जैसे किया था, या तो फिर मेरे वाले तरीके से कर लो कि भाई वेटेड एवरेज बारह into one point one zero eight x into zero risk free, तो बारह लाख प्लस एक्स, और यहाँ कितना रखना वन पॉइंट टू, आंसर कितना आएगा आ गया fourteen lakh forty thousand plus one point two zero X is equal to thirteen lakh twenty nine six hundred minus fourteen lakh forty thousand divided by one point two, तो नाइन्टी टू थाउजेंड माइनस में आया है, मतलब सर इतना पैसा उधार लोगे रिस्क फ्री पर, माइनस में आया मतलब रिस्क फ्री पे उधार लोगे, ठीक। ओके सर, यहाँ भी ऐसे ही किया कि हाँ बेटे यहाँ किसी और तरीके, वो जो मैंने कर, करवाया था ना उस तरीके से किया, तो बारह लाख है एक सौ आठ पॉइंट थ्री जीरो परसेंट। ये कैसे किया होगा पता है ना आपको, one point two is equal to one point one zero eight into weight of A plus zero into weight of B या वन माइनस वेट ऑफ ए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और वेट ऑफ ए निकालोगे तो ये ऑटोमेटिक डिवाइड हो जाएगा, वही यहाँ किया है ना। तो ये जो है ये फ्रैक्शन में लिखा, it means ninety two thousand accurate answer है। और ये nine one nine seven zero क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ उन्होंने राउंड ऑफ कर रखा है। सर हम क्या करेंगे बेटे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप नाइन्टी टू थाउजेंड लिख सकते हो, ठीक। अब पर जिन्होंने, जिनको रट्टा मारने की आदत है तो फिर रट लो, क्या फ़र्क पड़ रहा, पर आप ये लिख सकते हो भाई, इतना तो चलेगा, ठीक है। तो बस, बस इतना सा मतलब additional investment should be minus में आया, माइनस का मतलब डीवेस्ट करोगे, रिस्क फ्री पे पैसा उधार लोगे, उधार। और फिर इस बात को प्रूव कर दिया उन्होंने, हाँ सब ज्यों की तो लिखा, बस ये माइनस में लिख दिया, तो वेटेड एवरेज बीटा कितना आ गया वन पॉइंट टू जीरो, रिस्क बढ़ा दिया आपने। तो ये क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन है और इससे भी अच्छा क्वेश्चन है। ये सब पॉइंट्स तो मुझे लगता नहीं था कि आरटीपी में दो क्वेश्चन एक जैसे डालना चाहिए, सवाल ही पैदा नहीं होता है, पर एक जैसे दो क्वेश्चन डाला यार। बस ये मुझे थोड़ा सा दुख है कि जो आरटीपी बनाना कम से कम अलग अलग कॉन्सेप्ट का अलग अलग क्वेश्चन होना चाहिए, वो ज़्यादा अच्छा। खैर ख़त्म, इसमें कुछ है नहीं। आपको मैं फिर से बताऊं, इसमें खास ध्यान देने वाली बात क्या है, बिल्कुल ध्यान से, क्योंकि जो बच्चे मुझसे भी पढ़े ना, मैं उनको यही सलाह कर दूंगा कि एक बार जैसे ये निकल जाता ना, ये ये फिगर निकल गया हमारा कि हाँ भाई हमको इतना इतना पैसा रीवेस्ट करना है, रिस्क फ्री से उधार लेना, तो उसके बाद ये टेबल बनाए कि नहीं बनाए सर, ज़बरदस्ती का काम हो रहा, बनाओ बनाओ, नंबर चाहिए, आठ नंबर का आएगा, बनाने में क्या जा रहा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन किसका है, दो नज़रों से देखूं तो कुछ टीचर्स या कुछ जगह इसको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में भी पढ़ाते, पर एक्चुअली में ये क्वेश्चन म्यूचुअल फंड का। क्वेश्चन क्या है, बेसिकली क्या है, क्वेश्चन में कुछ है नहीं है। एक्चुअली क्या होता है, एसेट मैनेजमेंट कंपनी में अलग-अलग पोर्टफोलियो मैनेजर होते हैं और वो अलग-अलग पोर्टफोलियो मैनेज करते हैं, अलग-अलग जगह पैसा लगाते हैं और पैसा लगाने के पर हम उनका परफॉर्मेंस चेक करते हैं कि कौन से पोर्टफोलियो मैनेजर ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया, उनको रिटर्न कितना रिस्क था और उस रिस्क पे उन्होंने रिटर्न कितना कमाया, ये सब कुछ चेक करते हैं। और जो अच्छा परफॉर्मेंस करता है उसको अवार्ड, जो भी हो, ये सब कुछ देखा जाता है। तो उस, उन, उन लोगों को परफॉर्मेंस कैसे चेक करे, तो उसको चेक करने के लिए तीन लोग पिक्चर में, Sharpe, Treynor and Jensen alpha. एक बार देख लेते क्या। Five portfolios experience the following result during a seven year period, सात साल का। पोर्टफोलियो कौन है, पोर्टफोलियो कितने हैं, A B C D E. Average annual return मतलब उन्होंने कितना कमाया। इस पोर्टफोलियो में 19% कमाया गया ऑन एन एवरेज सात साल में। इस पोर्टफोलियो में 15%, इस पोर्टफोलियो में 15, इसमें 17.5 और इसमें अगर रिटर्न के लिहाज से बात करूं तो ये बेहतरीन पोर्टफोलियो मैनेज किया गया क्योंकि इनकी कमाई बहुत हुई, 19% कमाए साहब। लेकिन अगर रिस्क की बात करो तो रिस्क भी तो ज़्यादा लिया यार, 2.5% रिस्क। ठीक है सर, आप खुद इन दोनों को रिटर्न क्या दिख रहा है, एक जैसा दिख रहा है बी और सी का, लेकिन भाई ज़्यादा रिस्क लिया, यहाँ 2% का रिस्क है और यहाँ 0.7 का, 0.8 का। तो उस हिसाब से देखो तो इन सी जो पोर्टफोलियो कम रिस्क पे इन्होंने ज़्यादा कमा कर दिखाया, तो सर कमाया ना बेटे, कमाया तो सही पर रिस्क ज़्यादा था, गलती से डूब जाता तो दिक्कत में पड़ जाते ना, आप क्लाइंट को क्या जवाब दोगे। अच्छा ये रिस्क है और ये कोरिलेशन है। कोरिलेशन क्यों दिया हुआ मैं बताऊंगा। मार्केट का रिस्क दिया, स्टैंडर्ड डेविएशन, मार्केट का रिटर्न भी दिया और रिस्क फ्री भी दिया। हमें क्या करना है, हमें रैंक करना है पोर्टफोलियो का, शार्प मेथड से, ट्रेनर मेथड से और जेनसन अल्फा से। हमें ये बताना है कि कौन सा पोर्टफोलियो ने सबसे अच्छा रिजल्ट दिया और वो रिजल्ट, वो रैंक देना, और वो रैंक किस हिसाब से देना है, किसमें ज़्यादा, एक कौन सा रेशियो बताया, शार्प रेशियो। शार्प रेशियो तो यार आपने अच्छे से सुना होगा, शार्प रेशियो। और शार्प रेशियो का फॉर्मूला क्या है, आरपी बोल दूं, आरपी माइनस आरएफ।
भाई रिस्क फ्री से आप ज़्यादा कमा रहे हो, हाँ, तो कितना जमा, एक्सेस रिटर्न, एक्सेस रिटर्न किस वजह से, रिस्क की वजह से, तो यहाँ क्या जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन। मतलब आप क्या, आप जो एक्सेस कमाया किसकी वजह से कमाया, सर सर रिस्क की वजह से। रिस्क कौन सा रिस्क है, टोटल रिस्क लेना है, टोटल रिस्क को बेस लेना है। कौन बोलता है, शार्प। ठीक, इसी तरह से, और जिसका सबसे हाईएस्ट आएगा उसको हम ज़्यादा रैंक देंगे। ठीक, ऐसे किसकी बात कर लेते, इसकी ऐसी किसकी बात कर लेते, ट्रेनर्स। इनका भी यही कहना है, आरपी माइनस आरएफ, लेकिन बोले जो रिस्क लोगे वो लेना है आपको सिस्टमैटिक रिस्क, बीटा। यहाँ भी एक्सेस रिटर्न है, यहाँ भी एक्सेस रिटर्न है, पर शार्प बोलता है कि हम बेस किसको लेंगे, टोटल रिस्क को, जबकि ट्रेनर में बोला है कि ये टोटल रिस्क पर पोर्टफोलियो मैनेजर का अनसिस्टमैटिक रिस्क पर कंट्रोल नहीं होता है। बात किसकी करोगे, सिस्टमैटिक रिस्क की। ठीक, और बात किसकी है, जेंसन अल्फा। अल्फा ये वही वाला अल्फा है कि भाई आपने इतना कमाया आरपी, पर आपको कमाना कितना चाहिए था, कमाना कितना चाहिए था, जिसको आप के ई बोलते हो या ई आर जो भी लिखना हो, it means. और ये कैसे निकलता था, R F plus R M minus R F into beta. Sir यहाँ भी सिस्टमेटिक रिस्क को बेस माना है, कितना कमाया, कितना कमाना चाहिए था, कितने, किसने एक्स्ट्रा कमा कर दिया है, जिसने एक्स्ट्रा कमा कर दिया, जितने ज़्यादा एक्स्ट्रा कमाए वो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा। जैसे अल्फा, अल्फा तो यार आप, अल्फा पता है, अल्फा कहाँ, अल्फा ऑलरेडी आप पढ़ते हो कहीं ना कहीं, पोर्टफोलियो मैनेजर मैनेजमेंट में पढ़ते हो अल्फा, याद रखना उसमें दो अल्फा है, छोड़ो नहीं कहाँ, तो भाई तीन है, एक शार्प रेशो, एक ट्रेनर रेशो और एक जेंसन अल्फा। आसान है, कोई मुश्किल ना, लेकिन सबसे मुश्किल काम क्या है, यहाँ तो सब कुछ है, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया हुआ है, बात खत्म हो जाएगी, पर हमें जो ज़रूरत पड़ेगी वो ज़रूरत पड़ेगी बीटा का। और बीटा का फॉर्मूला क्या है सर, बीटा का formula standard deviation of security divided by standard deviation market into correlation security and market. ठीक, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट दिया हुआ है, कोरिलेशन दिया हुआ और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ सिक्योरिटी दिया हुआ, तो इससे क्या निकलेगा, बीटा निकलेगा। और एक बार बीटा निकल गया तो फटाफट से हम लोग ये भी निकाल के रख लेंगे, एक बार चेक तो करते क्या है।
ये बीटा का फॉर्मूला दिया हुआ और उन्होंने निकालना भी स्टार्ट कर दिया। देखो बीटा कैसे निकाला, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ सिक्योर, एक ये वाला चेक कर लेते फिर तो हो जाएगा 1.75, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ सिक्योरिटी ये है मान लो, तो 2.5 डिवाइडेड बाय 1.2 कोरिलेशन ये है 0.84। चेक करो कितना आ रहा है, 2.5 डिवाइडेड बाय 1.2 इन 2.84, 1.7499, तो 1.75 ये निकाला। और बीटा को ये क्या return from the portfolio RP, sir RP तो था बट ये आरपी नहीं, एक्चुअल में ये के ही है, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। और ये आरएफ, आरएफ कितना दिया चेक करो, आरएफ भी तो दिया होगा सर, आरएफ दिया 9, तो 9 प्लस 14 माइनस 9 और बीटा निकला है 1.75, 14 माइनस 9 9 इंटू 1.75 प्लस 9, 17.75%। ये क्यों काम आने वाला है, कहाँ काम आने वाला है 17.75%? ये आएगा आपको अल्फ़ा निकालने के। अल्फ़ा कैसे निकाला जाता है वो तो आपको मैंने बताया, 19 माइनस, ठीक इस तरह से ये इन्होंने बीटा निकाला और ये उन्होंने, अ, के ही निकाला, के ही आर ई बोलते इसको, आर ई भी बोलते, के ही बोलते, जो भी आप। फिर क्या निकाला, शार्प रेशियो। शार्प रेशियो ये निकाला, मैं इसी की बात करूंगा, मेन ए की बात करूंगा, बाकी आप सर शार्प रेशियो कैसे निकाला जाता है। एक तो मैंने क्या बोलता R P minus R F, R P कितना, आर पी मतलब ये वाला आर पी नहीं जो निकाल रहे हो, ये तो आर ई है एक्चुअल में। आर पी यहाँ निकाला हुआ है 19, तो ये कैसे निकला होगा, 19 माइनस 9 डिवाइडेड बाई स्टैंडर्ड डेविएशन कितना, 2.5। और ये कैसे निकला होगा, ट्रेनर 19 माइनस 9 और बीटा कितना है 1.75। और ये कैसे निकला होगा 19 माइनस 17.75, एक बार चेक कर लेते हैं, 19 माइनस 9 डिवाइडेड बाय 2.5, 4, 19 माइनस 9 डिवाइडेड बाय 1.75, ओहो बीटा सही तो था 1.75, तो अच्छा 19 माइनस 9 डिवाइडेड बाय 1.75, 5.71, ये भी सही है। और 19 माइनस 17.75, 1.25, दैट्स इट। इस हिसाब से अगर हम शार्प रेशियो के हिसाब से हाईएस्ट, हाईएस्ट कौन सा ये, तो इसको रैंक 1 दे दिया गया।
अगर ट्रेनर की बात करो तो हाईएस्ट ये है, इसको रैंक वन हो गया, और यहाँ हाईएस्ट की बात करो तो यहाँ यहाँ रैंक वन है। तो अगर मुझसे बोले कि कौन से पोर्टफोलियो मैनेजर ने बेस्ट परफॉर्मेंस किया, तो जवाब ऐसा एकदम से नहीं दूँगा। यहाँ भी ऐसा नहीं कि बताओ आप कौन सा, ऐसे नहीं। शार्प के हिसाब से सी, ट्रेनर के हिसाब से भी सी, ट्रेनर के हिसाब से अलग भी हो सकता है, और जेंसन्स अल्फा के हिसाब से ए। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन था, म्यूचुअल फंड वैसे भी सिंपल चैप्टर। हाँ जी, ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो डेरिवेटिव से है। डेरिवेटिव में याद कीजिए एक ऑप्शन होता था, और ऑप्शन के अलावा और क्या होता था सर, इंटरेस्ट रेट, उसके अलावा एक होता था फ्यूचर, और फ्यूचर में भी एक होता था कमोडिटी फ्यूचर, और कमोडिटी फ्यूचर में हैज कैसे करते थे ये मैंने आपको समझाया होगा, पता नहीं क्वेश्चन सर कहाँ का, बाहर का है क्या नहीं, आपके स्टडी मैट का ही है। होता क्या है सुनना ध्यान से, यहाँ जो है वो जैसे मैं ना कोई कमोडिटी परचेस करके रख लिया, कमोडिटी कॉपर स्टील गोल्ड मैं परचेस करके रख लिया, क्या सोचकर परचेस किया होगा? अगर परचेस किया है एक साल तक होल्ड करके रखूँगा, मान लो एक साल तक, तो क्या सोच रहा होगा मैं? ये सोच रहा होऊँगा कि यार इस कमोडिटी का जो प्राइस है वो बढ़ेगा। हाँ बोलो, हाँ हाँ। तो इस वजह से मैंने कमोडिटी लॉन्ग पोजीशन, कौन सा पोजीशन बाई करके रखा, मतलब मेरा लॉन्ग पोजीशन है, ठीक। एक्चुअल में खरीद के, कैश मार्केट, जिसको मैं कैश मार्केट बोलता हूँ, मैंने एक्चुअल में कमोडिटी परचेज करके रखा है कि प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा तो नो डाउट फायदा होगा, लेकिन क्या प्राइस कम भी हो सकता है? हाँ, अगर प्राइस कम हो गया भगवान ना करे तो क्या मैं बर्बाद हो जाऊँगा? हाँ भाई, जो आज एक हज़ार रुपये का खरीद के रखा है, कल को तीस परसेंट से डाउन हो गया तो मुझे ये सात सौ रुपये में बेचना पड़ेगा। हे भगवान कोई बचा ले। और कैसे बचेगा ये? जिस बात का डर है उस बात के लिए, जिस चीज़ का डर है उस चीज़ पर बैटिंग कर लो। किस बात का डर है? कहीं रेट कम ना हो जाए तो चलो ना बैटिंग कर लेते फ्यूचर मार्केट में। और कौन सा पोजीशन ले लेते? शॉर्ट, गिरने का डर ना तो चलो गिरने पे बैटिंग करते। तो अब होगा क्या, अगर बढ़ता है तो मैं महँगे में बेचूँगा, हालाँकि उधर भी मेरा लॉस हो जाएगा, पर ठीक है एक प्रॉफिट एक लॉस कंपनसेट हो जाएगा। हेज, हेज का मतलब समझ रहे हो आप सर? हेज का मतलब है रिस्क को ख़त्म करना। वो रिस्क इस तरह से ख़त्म की जा सकती है। अगर आपने कैश मार्केट में कोई कमोडिटी परचेस किया है और आपको डर है कि कहीं रेट कम ना हो जाए, तो उससे बचने के लिए आप फ्यूचर मार्केट में अपोजिट पोजीशन ले सकते हो। ये हमने बीटा मैनेजमेंट में भी किया है और ये हम यहाँ भी कर रहे हैं। खैर क्वेश्चन देखते हैं, पूरा टॉपिक तो समझाने से रहा मैं, आरटीपी सॉल्व करवाना है, फिर भी जितना हो सकता हम करने की कोशिश करेंगे। ठीक है सर, A company is long, long का मतलब समझते हो? हाँ सर, लॉन्ग पोजीशन मतलब बाय करके रखा। दस एम टी टन, टन समझते हो ना? एक टन में कितना केजी? एक टन में एक हजार केजी, ठीक। दस मैट्रिक टन है कॉपर, और कितने के हिसाब से? पाँच सौ चौंतीस के हिसाब से, मतलब दस हजार केजी और पाँच सौ चौंतीस के हिसाब से आपने खरीद के रखा। आपका कौन सा पोजीशन है सर? हमारा लॉन्ग पोजीशन। तो दस हजार इंटू पाँच सौ चौंतीस, fifty three lakh forty thousand, ठीक। यहाँ तक कोई समस्या नहीं है। And intend to remain so far the ensuing quarter, अगले क्वार्टर तक होल्ड करके रखेंगे बोल रहे, ठीक। द वेरिएंस, वेरिएंस है स्टैंडर्ड डेविएशन ही the variance of changes in its spot and future are sixteen percent and thirty six percent. Sir ये क्या है बेटे? ये है कि हमें ऐसा लग रहा है पास्ट को देखकर, change in spot, this is cash market, कितने परसेंट का? सिक्सटीन परसेंट, और चेंज इन फ्यूचर मार्केट, और फ्यूचर मार्केट में कितने परसेंट का चेंज हो सकता है? थर्टी सिक्स परसेंट का, ठीक। लेकिन यहाँ चेंज का मतलब क्या है? वेरिएंस। और वेरिएंस से क्या आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना आता है? यस सर। इसका स्टैंडर्ड डेविएशन करोगे तो कितना? चार परसेंट। इसका स्टैंडर्ड डेविएशन करोगे तो कितना? छः परसेंट। अब आरटीपी सॉल्व कर रहे हो, और आरटीपी कब सॉल्व किया जाता है? रिवीजन, नाम से ही लग रहा है रिवीजन टेस्ट पेपर। अगर आप कहोगे कि सर ये हमको नहीं आता, वेरिएंस से स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना नहीं आता, तो फिर तो दिक्कत की बात है। सर निकाला क्यों ये बता दो, ये मैं बताऊंगा, ये मेरी जिम्मेदारी। जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन निकला चार परसेंट और छः परसेंट, ठीक। और कोरिलेशन इन दोनों के बीच का दे रखा है, कोरिलेशन स्पॉट और कोरिलेशन कितना दे रखा है सर? कोरिलेशन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक। और कॉन्ट्रैक्ट साइज दे रखा है एक हज़ार के जी का, ठीक है। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से निकालने के काम आएगा शायद, ये इंपॉर्टेंट है। मांग क्या रहा? Calculate the optimal hedge ratio. ये है क्या? शुद्ध हिंदी में बोलूं तो ये क्या है? बीटा।
और बीटा किस काम आता, मेरी बात समझना। मैंने ये आपसे कहा कि भाई आपको क्या लग रहा है, सर हमको ऐसा लग रहा है, सुना ध्यान से, है क्या एक्चुअल में मैंने कोई कमोडिटी परचेस करके रखा है और मुझे, मुझे ऐसा लग रहा है कि इसका रेट बढ़ेगा, पर मुझे ऐसा भी लग सकता, मुझे डर किस बात का, कहीं भाई ये कम हो गया तो मान लो ये दस परसेंट से कम हो गया तो कम हो गया तो मुझे लॉस होगा, तो चलो ना यार बैटिंग कर लेते फ्यूचर मार्केट में। फ्यूचर मार्केट मतलब स्टॉक एक्सचेंज में मैं जाके बैटिंग कर रहा हूँ कि ये कॉपर, कॉपर मान लो ना, ये जो कॉपर है इसका रेट गिरेगा, जो रेट चल रहा है उससे गिरेगा। तो मेरी बात समझने की ये कोशिश करना कि अगर इसका रेट एक हज़ार केजी है मान लो, तो ज़रूरी नहीं है कि फ्यूचर एक हज़ार केजी का रेट जो भी चल रहा पाँच सौ चौंतीस रुपये है, तो आज के दिन फ्यूचर मार्केट में भी पाँच सौ चौंतीस रुपये होगा। बात समझने की कोशिश करना, रेट अलग अलग हो सकते हैं। बात इतनी सी और ये है कि अगर इस, अ, कैश मार्केट में अगर ये दस परसेंट से इसका प्राइस डाउन होगा तो फ्यूचर मार्केट में भी डाउन होगा, लेकिन परफेक्ट पॉजिटिव नहीं हो सकता। हो भी सकता है, पर ऐसा जरूरी नहीं है कि दस परसेंट से डाउन होगा तो ये जो फ्यूचर मार्केट में है ये भी दस परसेंट से डाउन होगा, नहीं, ये आठ भी हो सकता, डाउन होगा पर पॉजिटिव कोरिलेशन होता है, पर परफेक्ट पॉजिटिव होता है हम ये कह नहीं सकते। तो मुझे ये पता लगाना पड़ेगा कि यार अगर ये कैश मार्केट में दस परसेंट से डाउन होता है तो फ्यूचर मार्केट में एक्चुअल में कितने परसेंटेज से डाउन होता है। इसको हम बोलते हैं हेज रेशियो, इसको हम बोलते हैं बीटा। सीधे बीटा समझ में आता है सर। और एक बार बीटा निकल गया तो फिर तो मैं बता दूंगा कि क्या दिक्कत है। अच्छा तो सर बीटा कैसे निकाला जाता है, तो याद करो बीटा कैसे निकाला जाता था। सर याद दिलाओ कैसे निकाला जाता था। हम बीटा निकालते थे, स्टैंडर्ड बीटा निकालने का फॉर्मूला होता था standard deviation of security, standard deviation of market into correlation X of market. यहां क्या करना है, यहां भी हमें स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ स्पॉट देखना, सिक्योरिटी हमारे लिए ये होगा, और फ्यूचर मार्केट को हम क्या बोलेंगे, standard deviation of future into correlation spot and future. तो देखा जाए स्टैंडर्ड डेविएशन हम निकाल चुके हैं, इस याद रखना बस एक बात, स्पॉट ऊपर, स्पॉट से सिक्योरिटी ऊपर रहता, मार्केट नीचे रहता, हाँ ना भाई, वैसे तो मैं भी कर रहा हूँ। तो बोले मार्केट में कित, स्पॉट कितना चार परसेंट और ये कितना है छः परसेंट और कोरिलेशन कितना है पॉइंट सेवन फाइव। एक बार मुझे बीटा पता लगे तो फिर मैं आगे बात करूँ आपसे। Four by six into point seven five, answer आ गया पॉइंट फोर नाइन, मतलब पॉइंट फाइव। इस पॉइंट फाइव का मतलब बेटे, मतलब चाहिए मुझे, फॉर्मूला छोड़ो, अगर मतलब बता दिया तो मजा आ जाएगा। सर मतलब ये हुआ ना सर, सीधा सीधा, ये क्या फ्यूचर, अगर फ्यूचर, फ्यूचर याद रखना, अगर फ्यूचर, ये फ्यूचर है ना, नीचे वाला फ्यूचर है, अगर फ्यूचर सर एक परसेंट से गिरेगा, गुड गुड गुड, बोलो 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 सर, अगर फ्यूचर एक परसेंट से गिरेगा तो जो स्पॉट है वो पॉइंट फाइव परसेंट से गिरेगा। और शुद्ध हिंदी में अगर सर फ्यूचर दस परसेंट से गिरेगा तो जो स्पॉट है वो पाँच परसेंट से गिरेगा। ठीक है, अब करना क्या है? करना ये है कि आपका कितना पैसा लगा हुआ है स्पॉट मार्केट में, फिफ्टी थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड। और अब आपको किस में पैसा लगाना है सर? हमको लगाना है फ्यूचर मार्केट में। और फ्यूचर जितने से गिरेगा उसका आधा स्पॉट हुआ। आप सोच के देखो यार, मुझे परफेक्ट है फॉर्मूला तो मैं फटाफट से लिखवा दूंगा, फॉर्मूला आप आराम से कर लोगे, फॉर्मूले में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि मेरा ऑलरेडी लॉन्ग पोजीशन है फिफ्टी थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड, इसका मतलब अगर ये गिरा, स्पॉट मार्केट गिरा, तो बोलो क्या फ्यूचर भी गिरेगा? यस। सवाल ये है अगर स्पॉट दस परसेंट से गिरा तो फ्यूचर कितने परसेंट से गिरेगा, बस ये आपको डिसाइड करना, और दिक्कत ही नहीं है, आप फटाफट से आराम से डिसाइड कर लोगे। आपने हेज रेशियो कितना निकाला है, पॉइंट फाइव। ठीक, एक्चुअली हम बात करते हैं फ्यूचर की, अगर फ्यूचर गिरा तो स्पॉट कितने से गिरेगा, बस वो है। अब हमें क्या करना है, हमें ये डिसाइड करना है कि हमें बैटिंग करना है, तो बैटिंग किस में करना, फ्यूचर में कितने रुपए की बैटिंग की जाए, कितने रुपए से बैटिंग किया जाए। ठीक है सर, निकाल लेते हैं सोच समझ के बेटे, यहाँ तक तो बहुत अच्छे से गए। अब कितने रुपए से बैटिंग की जाए, अगर फॉर्मूले की बात करूं तो फॉर्मूले में लिखा है सर fifty three lakh forty thousand आपका स्पॉट मार्केट में लगा है और बीटा है पॉइंट फाइव, तो आपको बैटिंग करना है fifty three lakh forty thousand into point five. आपको सर बैटिंग करना है rupees twenty six lakh seventy thousand. Short position लेना, सिंपल सी बात है, शॉर्ट ही लेना पड़ेगा, और किस में लेना पड़ेगा, फ्यूचर में। क्यों भाई, वजह बता दो। क्योंकि सर फ्यूचर, अब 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 समझना, फ्यूचर मान लो सर दस परसेंट से गिरेगा, दस परसेंट से डाउन होगा, तो स्पॉट आपका जो है ना वो पाँच परसेंट से डाउन होगा। अच्छा हाँ सर, सोचो ना, अगर मान लो इसमें दस परसेंट का लॉस होता है फ्यूचर में, दस परसेंट से डाउन होगा, दस परसेंट का लॉस क्या अभी तो यहाँ प्रॉफिट होगा दस परसेंट, तो सर इसका दस परसेंट निकाल लो और इसका पाँच पर एक ही आंसर आएगा। हाँ ना बिट्टे, आप खुद सोच के देखो, अगर मैं इसका दस परसेंट निकालूंगा तो कितना आ गया, छब्बीस लाख दो लाख सड़सठ हज़ार।
Two lakh sixty seven thousand, इसका दस परसेंट और इसका कितना परसेंट, पाँच परसेंट। यहाँ क्या हो रहा सर, यहाँ प्रॉफिट होगा क्योंकि मेरा शॉर्ट पोजीशन है, और यहाँ क्या होगा two lakh sixty seven thousand, पाँच परसेंट निकालो, यहाँ पर यहाँ क्या हो जाएगा लॉस, और अल्टीमेटली क्या हेज हो जाएगा, यस ठीक। अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, बस इतनी बात समझने की कोशिश करना। सबसे पहले उसने क्या निकाला, ऑप्टिमल हेज रेशियो बोला। हेज रेशियो कुछ और नहीं है, बीटा है, और बीटा निकालना आता है। ऊपर सिक्योरिटी रहता, नीचे मार्केट रहता। मार्केट का मतलब फ्यूचर, ये स्पॉट हो गया। एक बार बीटा निकाला तो उसके बाद हैज करने के लिए कितना पैसा निकाल लगाना वो तो निकाल ही सकते हो। तो चलो मांगा क्या, पहले तो बीटा मांगा था, वो बीटा हमारी बात समझ में आ गया। दूसरे नंबर पे क्या मांगा है, बोले पूछ रहा है कि कौन सा पोजीशन लोगे फ्यूचर मार्केट में। शॉर्ट पोजीशन ना भाई, ये कोई पूछने वाली बात है, परफेक्ट है जी। और नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट पूछा है और अमाउंट ऑफ कॉपर फ्यूचर, आराम से हो गया ये क्वेश्चन तो यही हो गया। प्रेजेंटेशन ऐसा करना पड़ेगा, सुनो प्रेजेंटेशन कैसे करना पड़ेगा, ये क्या कहानी लिख रखा है, लेकिन एक बात मेरी समझ में आ रही, क्या ऐसा लगता, सुनो मेरी बात बच्चों आराम से सुनना। वैसे तो इस फॉर्मूले से यहीं के यहीं काम हो गया, this hedge ratio point five, और इसी से काम बन सकता है, पर ये जो कहानी इन्होंने स्टैंडर्ड डेविएशन का फुल फॉर्म, स्टैंडर्ड डेविएशन, पहले ये फॉर्मूला लिखा, उसके बाद ये सब कुछ किया, क्या हमें ऐसा करना चाहिए? अगर मेरा कहना कि बिल्कुल कर लो ना यार, नंबर चाहिए तो करने में क्या दिक्कत है। वैसे तो यहाँ एक लाइन से काम हो, कैलकुलेटर से काम होता है ना यार, पर प्लीज़ थोड़ा लिख लिया करो, हम सीए लोग लिखते नहीं हैं, हमारे साथ बड़ी प्रॉब्लम है। ठीक है सर, तो ये आ गया आपका परफेक्ट हेज रेशियो। कौन सा पोजीशन लेना है भाई, since the company is long position in spot market, long position इसमें है तो सिंपल सी बात है शॉर्ट पोजीशन किसमें लिया जाएगा, फ्यूचर में। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट दस हज़ार के जी डिवाइडेड बाय एक हज़ार के जी। सर ये कहाँ से आ गया नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, दस एम टी था तो दस हज़ार के जी था पहले से, बोलो हाँ दस हज़ार के जी था, उस हिसाब से दस हज़ार इंटू पॉइंट फाइव, तो बोलो पाँच हज़ार के जी पे आपको क्या करना पड़ेगा, शॉर्ट पोजीशन, और एक हज़ार के जी, एक हज़ार के जी का एक कॉन्ट्रैक्ट, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कितना जाएगा पाँच, शॉर्ट पोजीशन। और ये पाँच हज़ार कहाँ से आएगा, पाँच हज़ार के जी और कितने के हिसाब से, पाँच सौ चौंतीस के हिसाब से, तो आपको twenty six lakh seventy thousand पर शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा। ठीक है, तो क्वेश्चन था कमोडिटी फ्यूचर का था, लेकिन उन लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा जिन्होंने बीटा मैनेजमेंट, डेरिवेटिव में बीटा मैनेजमेंट कर रखा, वहाँ तो बहुत बहुत ज़्यादा डिटेल में यार, बहुत टेक्निकल क्वेश्चन।
ठीक है सर, सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले क्या? जी हाँ जी, ये क्वेश्चन और ये मेरे ख्याल से रिपीट हो रहा है आरटीपी में, सिर्फ एक पॉइंट के अलावा बाकी सारे पॉइंट्स रिपीट है। इस टाइप का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर शायद 5 था जो हमने किया था, लेकिन थोड़ा सा अंतर है, वही समझाना मुझे। सर एक बार रीड करें क्या? Yes. Detail about portfolio of shares of an investor is as below. तीन company, A limited, B limited, C limited. Number of shares है 3 लाख, 4 लाख, 2 लाख और प्राइस दे रखा और बीटा दिया। ठीक, पोर्टफोलियो बीटा निकाल लेंगे, कोई समस्या है नहीं। The investor think that the risk of portfolio is very high. Beta portfolio सबसे पहले निकालना पड़ेगा और जो भी निकलेगा वो बोल रहा है कि वो बहुत ज़्यादा है, वेरी हाई। ठीक है भाई, और रिड्यूस करना चाहते हैं और कहाँ तक 0.91 करना चाहते हैं। नो डाउट कि जो पोर्टफोलियो बीटा निकलेगा वो 0.91 से ज़्यादा ही निकलेगा, ये कहना चाहता हूँ। He is considering two below mention alternative strategy. हाँ, दिस इज बीटा मैनेजमेंट कि भाई जो पोर्टफोलियो बीटा निकलेगा 0.9 उसको 0.91 से ज़्यादा, उसको 0.91 तक लाना है, तो बोले दो स्ट्रैटेजी है। पहला, dispose of a part of his existing portfolio to acquire risk free security. यहाँ बात समझने वाली है। एक क्वेश्चन ऐसा था जिसमें 12 लाख रुपए का पोर्टफोलियो ऑलरेडी था। उस क्वेश्चन में पांचवा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5 था। उस क्वेश्चन में उसने ये नहीं बोला था कि इस 12 लाख से डिस्पोज कर दीजिए सिक्योरिटी और रिस्क फ्री सिक्योरिटी को ऐड कर दो, ये नहीं बोला था। उसमें ये बोला था 12 लाख तो रहने दो एज इट इज, पर रिस्क फ्री सिक्योरिटी को और इसमें डाल दीजिए। वो पिछला क्वेश्चन 5 क्वेश्चन में। इसमें ये बोला कि नहीं, जितने रुपए का आपका पोर्टफोलियो है उसमें से जो एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो, एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी कुछ, उसको डिस्पोज ऑफ कीजिए, बेच दीजिए और उसके बदले में रिस्क फ्री सिक्योरिटी ले आइए। इस तरह से बीटा मैनेजमेंट, दोनों क्वेश्चन में अंतर है। सर अगर ये नहीं लिखा रहता, सिर्फ ये लिखा रहता कि आप पोर्टफोलियो का बीटा जो है 0.91 कर लीजिए यूजिंग रिस्क फ्री सिक्योरिटी, तो मैं एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो को हाथ नहीं लगाता, तो भी मैं एडिशनल जो है रिस्क फ्री सिक्योरिटी को डाल देता, ठीक। पर इसमें साफ साफ डिस्पोज ऑफ लिखा ना, इसी वजह से। दूसरा, या तो टेक अप्रोप्रिएट पोजीशन, सिंपल सी बात, एक तो ऐसे कम हो सकता है, दूसरा कैसे हो सकता है, आपका कौन सा पोजीशन है लॉन्ग, तो आप अपोजिट पोजीशन ले लीजिए फ्यूचर मार्केट में, दिस इज बीटा मैनेजमेंट। तो take appropriate position on Nifty future which are currently traded at 125, this is ये फ्यूचर का प्राइस है, और कितना है निफ्टी पॉइंट, अ, जो है वो 200, ठीक है, नंबर ऑफ वो हो गया।
And each Nifty point is worth rupees two hundred. ये रुपीज़ टू हंड्रेड थोड़ा सा रॉन्ग है, ये, ये हो गया नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, मल्टीप्लायर दो दो सौ में होगा, ठीक है। सबसे पहले तो क्या निकालना भाई, पोर्टफोलियो बीटा, वो तो हम बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, उसमें मुझे ज़्यादा समझाना नहीं है। आ, क्या किया इन्होंने, ए लिमिटेड, कोशिश ये करना, सुनो ना यार, आ, आप भी जानते हो मैं भी जानता हूँ कि हम बड़े एक्सपर्ट लोग हैं, हमको तो कैलकुलेटर चलाना ज़बरदस्त आता है, पर कैलकुलेटर के चक्कर में फैल मत हो जाना। प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट है। आपको भी मालूम है कि ये जो इन्होंने टाइम पास किया ना, आप एक लाइन में काम कर सकते, एक लाइन में नहीं करना भाई। तो ये नंबर ऑफ शेयर्स हो गया, मार्केट प्राइस हो गया, ये काम हो गया, तो ये आ गया पाँच हजार लाख का आपका पोर्टफोलियो है। वेट निकाला, मल्टीप्लाई किया, तो ये आ गया हमारा बीटा पोर्टफोलियो, ठीक है। और बीटा कितना रखना चाहते हो, पॉइंट नाइन वन। तो पॉइंट नाइन वन कैसे रखोगे, तो इन्होंने इस तरह से काम किया है, ठीक। और हम कैसे कर सकते थे, ऐसे भी कर सकते वेटेड एवरेज बीटा कि भाई इसका ये थर्टी परसेंट है तो इसको थर्टी परसेंट करके कर सकते हो, इस तरह से। मैं ऐसे कर सकता हूँ कि भाई देखो मैं कैसे कर रहा हूँ, पोर्टफोलियो बीटा कितना रखना, जीरो पॉइंट नाइन वन। मेरे पास कितने का सिक्योरिटी है पहले से, पाँच हज़ार लाख, और उसका बीटा कितना है, one point three zero. Agree, yes, पाँच हज़ार लाख उसमें से वन पॉइंट थ्री जीरो, इसमें कुछ सिक्योरिटी निकाल दी जाएगी, माइनस निकालोगे तो माइनस हो जाएगा, एक्स ये नहीं मालूम कितना, और जिसका बीटा कितना है वन पॉइंट थ्री जीरो, वही एवरेज प्लस कुछ सिक्योरिटी आ जाएगी एक्स इंटू जीरो एक्स। ये कौन सा सिक्योरिटी है, रिस्क फ्री सिक्योरिटी। आप इसको वाई ले सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़। और यहाँ क्या आ जाएगा सर, यहाँ पाँच हज़ार पहले से है हमारे पास, पाँच हज़ार लाख, इसमें से सर कुछ सिक्योरिटी चला जाएगा और कुछ सिक्योरिटी आ जाएगा, ठीक है। तो बड़ा सिंपल है, जितना सिक्योरिटी जाएगा उतना तो एक्स एक्स ले लेते हैं, टेंशन एक्स एक्स आपस में कट गया यहाँ, ठीक। पाँच हज़ार लाख का पाँच हज़ार ही लाख रहेगा, जितनी सिक्योरिटी जाएगी उतनी रिस्क फ्री सिक्योरिटी लाना, तो दोनों को आप एक्स ले सकते हो, वाई नहीं ले सकते हो, वाई में गड़बड़ हो जाएगा। अभी क्या करना है इसके बाद एक्स इंटू जीरो तो ये भी कट जाएगा, अब इसको सॉल्व करना, पाँच हज़ार इंटू पॉइंट नाइन वन, पाँच हज़ार इंटू पॉइंट नाइन वन, तो ये आ गया four five five zero, four five five zero, ये आ गया पाँच हज़ार इंटू वन पॉइंट थ्री, तो ये आ गया छः हज़ार पाँच सौ minus one point three zero x, तो एक्स की वैल्यू निकल जाएगा minus four five five zero divided by one point three, तो पंद्रह सौ लाख का आपको, पंद्रह सौ लाख ही आएगा, पंद्रह सौ लाख का सिक्योरिटी हटाना पड़ेगा एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो का और न्यू सिक्योरिटी जो रिस्क फ्री है उसको लेकर आना पड़ेगा। ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो। इन्होंने वेटेड एवरेज किया पॉइंट नाइन वन, जो पहले का पोर्टफोलियो है उसका है वन पॉइंट थ्री और रिस्क फ्री का है जीरो, तो ये आ गया पोर्टफोलियो का value thirty percent. It means thirty percent आपको रिस्क फ्री वाला लेकर आना पड़ेगा और उन्होंने कर दिया पाँच हज़ार इंटू थर्टी परसेंट, पंद्रह सौ लाख रुपए का रिस्क फ्री सिक्योरिटी आपको एक्वायर करना पड़ेगा और जो एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो उसमें से पंद्रह सौ लाख के रिस्क फ्री सिक्योरिटी निकालना पड़ेगा। सेम सिचुएशन आप ऐसे कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो। इसके बाद काम क्या होगा, इसके बाद एक इंपॉर्टेंट बात उसने क्या पूछा है, पहले तो यहाँ तो आ गया पंद्रह सौ लाख रुपए, इसमें तो कोई शक नहीं है। उसके बाद ये पूछा है number of shares of each company to be dispose of. ठीक है, आपने कहा कि पंद्रह सौ लाख का शेयर्स बेच दो, तो भाई कौन सी कंपनी का बेचे, ए का कि बी का कि सी का? वेटेड एवरेज, एवरेज करो ना यार, वही जो वेटेड एवरेज था उत-, उसी वेट में आप सिक्योरिटी डिस्पोज ऑफ करोगे। इट मीन्स वेट क्या था इसका, point three, point six, point one, तो पंद्रह सौ का पॉइंट थ्री करोगे चार सौ पचास, पंद्रह सौ और पंद्रह सौ का पॉइंट वन। इट मीन्स उसी वेट में सिक्योरिटी डिस्पोज ऑफ करोगे जिस वेट में ऑलरेडी हमारा पोर्टफोलियो मेंटेन था। तो इस हिसाब से, और मार्केट प्राइस ये है, तो उस हिसाब से आप जो है वो इतने इतने रुपए का आप शेयर बेचोगे, नंबर ऑफ शेयर्स निकल जाएगा कि भाई पहले कितने शेयर्स थे उसमें से कितने शेयर्स आप बेच रहे हो। नंबर ऑफ शेयर्स पूछा कितने का बेचोगे, ये वाला बेचोगे चार सौ पचास लाख का, एक शेयर की प्राइस कितनी है पाँच सौ रुपये, तो आप पॉइंट नाइन लाख शेयर्स बेच दोगे। वैसे इसका तो ये पूछा गया है, ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट है, मान लो मैं ये कंफ्यूज, ये कंफ्यूजन करने वाला पॉइंट है। पॉइंट नंबर जो सी था ना, ये थोड़ा सा स्पेशल था। ठीक, अच्छा क्वेश्चन है वैसे ये, अच्छा, अच्छा पॉइंट है बेटे, इसमें यहाँ दिमाग नहीं चलेगा क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन ना, मैं सीरियसली बता रहा हूँ, हमारे ना तो प्रैक्टिस में ना स्टडी मटेरियल इस टाइप का है। ये वाला पॉइंट नंबर सी में हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाओ कि यार कितना कितना शेयर बेचोगे भाई हर कंपनी का, तो जिस वेट में ऑलरेडी है उसी वेट में आप शेयर्स बेचोगे। ठीक, तो यहाँ तक हो गए। अब उसके बाद क्या पूछा, point number D, point number D क्या पूछ रहा है, The number of Nifty contract to be bought और सोल्ड, ये तो आपको नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट मैंने एक फॉर्मूला दिया था आपको, value of portfolio target beta minus beta of portfolio F into, और सर ये आपने समझाया है कि डिटेल में समझाया है, ठीक है। तो अब ये फॉर्मूला यहाँ समझाना बेकार की बात है यार, बहुत ज़्यादा टाइम चला जाएगा, ठीक है। Number of contract to be sold अगर देखा जाए तो कितना लाख था टोटल मिलाकर, पाँच हज़ार लाख था ना, तो पाँच हज़ार लाख। टारगेट बीटा कितना रखना है, ज़ीरो पॉइंट नाइन वन, और पहले से बीटा कितना आया था, one point three zero. Future eight one two five, multiplier कितना है टू हंड्रेड, और मार्केट का बीटा वन लेते हैं हम लोग, ठीक है वन। बस इसको सॉल्व करना है। Eight one two five, eight one two five into two hundred, तो ये आ गया sixteen lakh twenty five thousand, one nine five zero lakhs में है, इंटू एक लाख कर देते ताकि नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बिल्कुल साफ साफ निकल जाए। तो माइनस में आया एक सौ बीस कॉन्ट्रैक्ट, और माइनस में आया तो मैंने आपको क्या बताया था बेटे कि शॉर्ट कर लेंगे, बस एक सौ बीस कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट करना पड़ेगा। ये उन्होंने भी किया होगा, हालांकि उन्होंने फॉर्मूला किसी और तरीके से किया होगा, ये वही फॉर्मूला है। एक सौ बीस कॉन्ट्रैक्ट क्या करना, सोल्ड करना है, सोल्ड करना या शॉर्ट करना, बात खत्म हो गई। ठीक है सर, अगर देखा जाए तो सर पैसा कितना लग रहा है, पैसा लगा लो फ्यूचर में एक सौ बीस into eight one two five into दो सौ, तो कितने रुपए से शॉर्ट कर रहे हो आप, एक सौ बीस into eight one two five into two hundred, तो ये आ गया नाइनटीन लाख उन्नीस सौ पचास lakh, one nine five zero lakhs short किस में हो रहा है, निफ्टी। कर दिया शॉर्ट। अब आगे क्या है, अब आगे इंपॉर्टेंट है, पोर्टफोलियो का value, portfolio value of portfolio beta for two percent rise in Nifty, important है। निफ्टी दो परसेंट से बढ़ेगा। अब सुनना, अब यहां समझने की कोशिश करना आराम से, निफ्टी दो परसेंट से बढ़ेगा, मार्केट निफ्टी, और बीटा कितना है भाई? बीटा ऑलरेडी है 1.30। अगर निफ्टी बढ़ा तो नो डाउट मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू भी बढ़ेगा। कितने से? अगर दो परसेंट से निफ्टी बढ़ता है तो पोर्टफोलियो का बीटा तो 1.3 है, तो मल्टीप्लाई कर दो 1.3 से, टू इंटू वन पॉइंट थ्री, तो सर ये 2.6% से बढ़ेगा। निफ्टी के बढ़ने से मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू बढ़ेगा। हमने शॉर्ट पोजीशन ले रखा है तो क्या निफ्टी के बढ़ने से हमें लॉस हो जाएगा? हाँ, पर निफ्टी के बढ़ने से लॉस हो जाता है, हो जाने दो, पर हम यहाँ प्रॉफिट कमा लेंगे। लॉस होगा, जितना पैसा निफ्टी में लगाया है उसका दो परसेंट का लॉस होगा, लेकिन जितना पोर्टफोलियो में लगा है उसका 2.6% प्रॉफिट भी तो होगा। चलो देख लेते हैं कितना लगा हुआ है। पाँच हज़ार राइज होने के बाद 2.6% से राइज हो जाएगा। देख लेते हैं, पाँच हज़ार इन पाँच हज़ार प्लस टू पॉइंट सिक्स परसेंट, पाँच हज़ार एक सौ तीस वैल्यू हो गया पोर्टफोलियो का वैल्यू पाँच हज़ार एक सौ तीस। लेकिन लॉस भी तो है, कितना पैसा लगा उन्नीस सौ पचास, इतने का लॉस नहीं है। उन्नीस सौ को पचास लैक्स का दो परसेंट, उन्नीस सौ पचास इंटू दो परसेंट, थर्टी नाइन लैक्स का लॉस हो रहा है। ठीक, तो पाँच हज़ार एक सौ तीस में से थर्टी नाइन आप दे दोगे, लॉस है ना, बैटिंग किया था, थर्टी नाइन का लॉस दे दो, तो भी तो आपका पोर्टफोलियो अभी भी कितने का बचा, फाइव जीरो नाइन वन का आपका पोर्टफोलियो बचा है, फाइव जीरो नाइन वन। और पहले कितने का था, पाँच हज़ार का था, फाइव जीरो नाइन वन, तो भी कितने से वैल्यू बढ़ा, नाइन्टी वन से वैल्यू बढ़ गया आपका। तो परसेंटेज में बोलो वन पॉइंट एट टू से आपका वैल्यू बढ़ा पोर्टफोलियो का। क्या निफ्टी के बढ़ने से, निफ्टी के बढ़ने से पोर्टफोलियो आपका बढ़ा? हाँ, कितने परसेंटेज से बढ़ा, 2.6, 2.6 नहीं, अब आपको चेक 1.82% से ही बढ़ा है, क्योंकि वो जो लॉस बना उसको एडजस्ट करने के बाद आपके पास 1.82% ही तो, तो क्या पोर्टफोलियो का बीटा 1.82 डिवाइडेड बाय 2, तो आंसर कितना जाएगा, पॉइंट नाइन। पोर्टफोलियो का बीटा जो है ना हमारा अचीव हो गया पॉइंट नाइन वन। ये अच्छा क्वेश्चन है और सीरियसली बोलूं दो बेहतरीन क्वेश्चन को मिलाकर ये क्वेश्चन बना है। इस आरटीपी का मेरा फेवरेट क्वेश्चन, तो बहुत अच्छे से करना है ये बताना। वो पूछा भी होगा, पूछा है शायद कि पोर्टफोलियो का बीटा जो है वो अचीव हुआ कि नहीं। वैल्यू पोर्टफोलियो बीटा बोला, value portfolio beta for two percent rise in Nifty. तो सर जी ये क्वेश्चन है, वाकई अच्छा क्वेश्चन है, इसके लिए समझाऊँ, अगर मैं समझाऊँ तो समझाने में ही इतना मज़ा आ जाएगा, पर वो ये टाइम की कमी है ना, तो थोड़ा समझाना मुश्किल है डिटेल में। पर बात यहाँ से आपको समझ में आ जाएगी। जिन्होंने फिर से बोल रहा हूँ, आरटीपी तो तभी समझ में आएगी जिनको थोड़ा बहुत नॉलेज है, जिनको बिल्कुल नॉलेज नहीं है तो सर जी नहीं आएगा समझ में। ठीक, तो मैसेज करना मुझको कि सर ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया, आप फिर से समझाओ, फिर देखूंगा, इसी के लिए वीडियो डालूंगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। हाँ जी, ये क्वेश्चन और ये फॉरेक्स का क्वेश्चन है और ये आ, एक तो एग्ज़ाम में भी आया हुआ है सेम क्वेश्चन, और इसके अलावा प्रैक्टिस मैनुअल में भी था, स्टडी मटेरियल में भी है। तो ये फॉरेक्स का क्वेश्चन है जिसमें हमें ये डिसाइड करना होता है कि हमें इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है, और किया हुआ है। और इसका तो ये तो क्वेश्चन ही मेरा डला हुआ है यूट्यूब में डिटेल में, आधा एक घंटा लगा उसको समझाने में। तो अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लोगे। जी मैं रीड करेंगे क्या लिखा है। Your banks London office, London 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 मतलब पाउंड चलता है सर यहाँ तो, ठीक है भाई। तो सर है क्या बेटे, बैंक होगी, ये लो, ये लीजिए भाई बैंक। और बैंक कहाँ है? लंदन, ठीक। हैज सरप्लस फंड, सरप्लस है इन लोगों के पास, तो सरप्लस है तो क्या करना है, इन्वेस्टमेंट ही करना होगा। टू दी एक्सटेंट, ओहो सरप्लस फंड जो है ना वो पाउंड्स में नहीं है, वो डॉलर में है, और इनके पास है डॉलर फाइव लाख। ठीक है भाई। सर लंदन ऑफिस में, लंदन ब्रांच जो फंड है वो डॉलर्स में है। हाँ बेटे डॉलर में है, कोई दिक्कत नहीं, सरप्लस है। अब कब पता नहीं ये डॉलर कब तक अवेलेबल है, बोले तीन महीने के लिए अवेलेबल है, फिर डॉलर वापस करना पड़ेगा। हो सकता है किसी का फंड हो हमारे पास पड़ा हो, तीन महीने तक हमारे पास सरप्लस रखा है और उसके बाद हमें हो सकता है वापस करना पड़े, डॉलर का डॉलर वापस करना पड़ेगा। कितना डॉलर रखा? पाँच लाख। पर यार एक बात बताओ, जिस किसी का, जिस किसी का भी हमारे पास रखा होगा ये फंड, वो फ्री में तो बात नहीं करेगा। देखते हैं क्या लिखा। हाँ लिखा तो है, the cost of funds to the bank four percent per annum. To the bank, to the bank मतलब सर आप बैंक हो, हाँ ऐसा बोलो ना, मैं बैंक हूँ तो मैं लंदन में, मेरे यहाँ पाउंड चलता, पर किसी का डॉलर रखा हुआ, बोलता साहब हमें तीन महीने बाद दे देना वो डॉलर। मैंने कहा दे दूंगा, पाँच लाख डॉलर ले लेना, ले लेना भाई तीन महीने बाद। अब ये जो पाँच लाख डॉलर्स है इसके बदले में मुझे ब्याज भी देना पड़ेगा, और ब्याज कितना? चार परसेंट। कितने महीने के लिए? तीन महीने के लिए। इट मीन्स मुझे जो रिपे, रिपे करना पड़ेगा डॉलर पाँच लाख विथ इंटरेस्ट देख लेते हैं ना, चार परसेंट तो तीन महीने का कितना हुआ है, चार into three by twelve divided by एक परसेंट, वन पॉइंट जीरो वन।
सर तो आपको डॉलर पाँच लाख पाँच हज़ार वापस करना है। यस, आज मेरे पास डॉलर कितना, फाइव लाख। तीन महीने बाद मुझे डॉलर का डॉलर वापस करना पड़ेगा, विथ इंटरेस्ट मुझे पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर वापस करने पड़ेंगे। पर ये डॉलर आएगी कहाँ से? ठीक है ना, रखे तो है आपके पास डॉलर, हाँ, पर यार बेकार में पाँच लाख पाँच हज़ार में दे, दे तो रहा हूँ इंटरेस्ट, पर इससे कुछ कमा तो लूँ, मेरे पास सरप्लस है डॉलर पाँच लाख, इसको कहीं मैं इन्वेस्ट कर दूँ तो कैसा लगेगा आपको? सर मज़ा आ जाएगा। चलो देखिए कि कहाँ कहाँ इन्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, It proposes to invest this fund in, या तो लंदन में कर सकते हैं, यहाँ की यहाँ, लेकिन सुनो हमारे यहाँ डॉलर नहीं चलता, हमारे यहाँ तो पाउंड चलता है। या तो न्यूयॉर्क, हाँ यहाँ डॉलर चलता है तो यहाँ इन्वेस्ट कर सकते हैं, या तो फ्रैंकफर्ट में कर सकते हैं, वहाँ तो कोई और ही करेंसी चलती है, पता नहीं कौन सी चलती है, एफ एफ बोलते हैं, एफ एफ, पता नहीं जो भी होगा, क्या करना हमको। Obtain the best yield without any exchange risk to the bank. भाई कोई रिस्क नहीं होना चाहिए, बोले फॉरवर्ड कवर करना है आपको किसी भी हालत में। ठीक है, कहाँ कहाँ की बात की है भाई, लिख लूँ कि एक बार लिख लो सर। बोल रहा है या तो कहाँ इन्वेस्टमेंट हो सकता लंदन, या तो कहाँ हो सकता है इसके अलावा न्यूयॉर्क, या तो कहाँ हो सकता है इसके अलावा फ्रैंकफर्ट, तीन जगह। ठीक है, देख लेता क्या कहानी है, क्या स्टोरी है। आ, कौन कौन सी करेंसी चलती है, तो यहाँ चलती है पाउंड, यहाँ चलती है डॉलर, और यहाँ ले लेते हैं एफ एफ। कुछ तो लिखा नहीं एफ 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 एफ, चलो एफ एफ यूरो, यूरो लिखा है, सॉरी यूरो लिख लेते हैं भाई। यूरो कहाँ से मिल गया सर, ये है ना यूरो लिखा है ना। अच्छा साहब अब सुनो, अब सर इन्वेस्टमेंट करना तो डिसीजन कैसे लेंगे? डिसीजन सिंपल सी बात है, जहाँ ज़्यादा ब्याज मिलेगा वहाँ इन्वेस्ट करेंगे। लेकिन ब्याज के अलावा भी एक चीज़ और देखने वाली है, वो है एक्सचेंज रेट। ठीक है, तो सबसे पहले लंदन में इन्वेस्टमेंट करने पे आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो मिलेगा पाँच परसेंट, और यहाँ मिलेगा आठ परसेंट, और यहाँ मिलेगा सिर्फ तीन प्रतिशत। तो अगर मेरा दिल की बात कर रहे हो तो दिल कर रहा है कि न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट करूं, लेकिन दिल को छोड़ो, सबसे पहले वन बाई वन, क्योंकि अभी बहुत सारी चीज़ें जो डिस्कशन करनी है।
The market rates in London for US dollar and euro. अब यहाँ से समझना, market rates in London for किसका रेट, डॉलर और यूरो। डॉलर और यूरो लंदन, लंदन में क्या चलता है, पाउंड। सर इसका मतलब पाउंड के लिए कितना डॉलर और पाउंड के लिए कितना यूरो। हाँ, इट मीन्स न्यूयॉर्क में जो रेट दे रखा है वो रख दे रखा है डॉलर पर पाउंड, और यहाँ जो दे रखा है, यहाँ दे रखा है यूरो पर पाउंड। सर क्या कैसे पता कैसे लगा कि डॉलर पर पाउंड? पता ऐसे लगा कि मैं, मैं अच्छे से जानता हूँ पाउंड वन में डॉलर हमेशा ज़्यादा ही आएगा, ठीक। यूरो तो कम ज़्यादा होता पर पाउंड डॉलर ज़्यादा ही आता है। दूसरी बात, पाउंड कॉमन करेंसी है, यहाँ भी पाउंड है, यहाँ भी पाउंड है, ठीक है। तीसरी बात लिखा है market rates in London for dollar and euro. तो अगर एक समस्या यहाँ आ रही थी बच्चों की कि सर पता कैसे लगेगा कि रेट यहाँ डॉलर का दिया है कि पाउंड्स का दिया है, डॉलर ऐसा भी तो बोल सकते हैं ना, पाउंड पर डॉलर। पर वो क्या इन रेट्स को देखते हुए मैंने गैसिंग कर लिया। मैंने कहा ना थोड़ा बहुत आपको दिमाग चलाना पड़ेगा, ठीक है। बिड आस्क दे रखा है 1.5350, 1.5390 और 3 मंथ फॉरवर्ड रेट है, और हमारे लिए 3 मंथ वाला काम का है, ये 3 मंथ वाला। इट मीन्स ये, ये काम के नहीं है, इन दो ये किसी काम नहीं आए, 1 मंथ 2 मंथ काम नहीं आएंगे, सिर्फ हमको देखना है स्पॉट और 3 मंथ, ठीक है। लिखा at which centre will be investment be made and what will be the net gain to the, और बोला भी है नेट गेन जो निकालना है ना वो किस में निकालना, पाउंड में निकालना, ठीक है, पाउंड में निकालना। आप मेरी बात समझना। अब करना क्या है सर, करना कुछ नहीं बेटे, बड़ा आसान काम है, उतना भी आसान नहीं, पहले सुनना ध्यान से। क्या है हमारे पास, क्या है डॉलर कितना है, 5 लाख। सबसे पहले लंदन चलते हैं, गए 5% पे इन्वेस्ट, लेकिन करोगे ना लंदन में तो पाउंड चलता है और आपके पास तो डॉलर है, तो पहले उसको स्पॉट रेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और आप गए बैंक और आपके पास क्या है डॉलर, रेट किसका दिया है पाउंड, बैंक पाउंड बेचेगा, बेचेगा मतलब आस्क रेट। रेट के विषय में मत बोलना कि बिड होगा कि आस्क, ये तो भाई ज़्यादा दिक्कत होगी ना, मेरी डिस्क्रिप्शन में जाओ, मेरी फॉरेक्स की पहली क्लास देखो, बात समझ में जाएगी, ठीक है। 1.5390, तो देखते हैं यहाँ आज कन्वर्ट करना है डॉलर 5 लाख, रेट आ जाएगा 1.5390, 1.5390, तो पाउंड आ जाएगा, चेक करो कितना पाउंड आ गया, पाँच lakh divide one point five three nine zero, तो सर पाउंड आ गया थ्री, इधर लिखूँ कि साइड में ऐसा ही करते, पाउंड आ गया three two four eight eight seven, round off कर रहा हूँ, चाहो तो आप पॉइंट टू एट नाइन लिख सकते हो, टू नाइन लिख सकते हो, ठीक, three two four eight eight seven इतना पाउंड इन्वेस्ट कर दिया। कब? आज। किस रेट पे? पाँच परसेंट, तो तीन महीने का देख लो, पाँच into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero one two five, तो तीन महीने बाद जो मिलेगा वो पाउंड ही तो मिलेगा। तो सर पाउंड मिला हमको three two nine, three two eight nine, three two eight nine four eight, बाकी आप देख लें इतना पाउंड आया three two eight nine four eight, यहाँ तक ठीक। ये पाउंड मेरी बैंक में आ गया वापस, मेरी खुशी का ठिकाना नहीं, वाह पाउंड आ गया, पाउंड आ गया, इतना पाउंड आ गया। बोले सुनो, तीन महीने बाद जिसका भी पैसा है वो पाँच लाख पाँच हजार डॉलर मांगने आएगा। हाँ तो ठीक है ना, हमारे पास तो पाउंड है, हम खरीद के दे देंगे। तो क्या पूरे को मैं कन्वर्ट कर लूं डॉलर में? पूरा पाउंड को नहीं करूंगा, जितने की जरूरत है उतना डॉलर खरीदूंगा और वापस कर दूंगा। तो अब मुझे डॉलर वापस खरीदना पड़ेगा, और डॉलर वापस खरीदना पड़ेगा तो रेट किसका दिया है? पाउंड का। बैंक पाउंड खरीदेगा मुझसे, तो चेक कर लो, खरीदेगा मतलब कौन सा रेट सर? ये वाला रेट, बिड रेट, खरीदने का रेट। और स्वैप पॉइंट से ये अस्सी पचासी असेंडिंग ऑर्डर में, तो क्या होगा? प्लस की माइनस? प्लस सर, प्लस ही होता है ना। तो one point five three five zero, one point five three five zero और जीरो जीरो एट जीरो को प्लस कर देते, देखते क्या रेट आ रहा है। One point five three five zero plus point double zero eight zero, तो ये आ गया वन पॉइंट फाइव फोर थ्री। तो जो भी पाउंड हमको लग रहा है, कितना लग रहा है? पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर लग रहा है। तो इसके लिए हमें पाउंड में कन्वर्ट, हमें ये डॉलर खरीदना पड़ेगा one point five four three के हिसाब से। तो पाँच लाख पाँच हज़ार divided by M R C equal to, तो हमारे खर्च हो जाएगी इसमें से three two three two seven two, three two seven two eight four, इतने डॉलर खर्च हो जाएगी। तो बोलो कितने बचेंगे? Three two eight nine four eight. तो हमारे जो डॉलर बचेंगे, पाउंड बचेगा, वो बचेगा वन सिक्स सिक्स थ्री। इसका सॉल्यूशन है, चिंता मत करो, इतना डॉलर हम बचा लेंगे। This is arbitrage gain. बेटे सारा प्रोसेस मैं आपको समझा चुका हूँ क्या होगा।
जो डॉलर होगा हमारे पास अवेलेबल, सबसे पहले क्योंकि लंदन में इन्वेस्ट करना उसको पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसको इन्वेस्ट करने पे हमें इतना पाउंड्स मिल जाएगा विथ इंटरेस्ट, इसमें से इतना पाउंड्स खर्च हो जाएगा क्योंकि पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर हम लोगों को खरीद के वापस करना पड़ेगा, ये पाउंड खर्च हो गए, जो पाउंड बच गए वो हमारा फ़ायदा। अगर आप इन्वेस्टमेंट कहाँ कर रहे हो, लंदन में। सर अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं न्यूयॉर्क में तो दिक्कत क्या है? अगर न्यूयॉर्क में तो सोचना ही नहीं है, डॉलर है सीधा डॉलर इन्वेस्टमेंट कर दो, मतलब आपके पास कितना है, पाँच लाख डॉलर, तो पाँच लाख इंटू कितना है आठ, तो तीन महीने का आठ into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero two, तो इंटू पाँच लाख, तो सर हमारे पास पाँच लाख दस हज़ार डॉलर आ जाएंगे। किसके पास आएगी ये? वाओ, इसको डॉलर चाहिए था, डॉलर ही आ गए, पाँच लाख दस हज़ार डॉलर आ गए। इसमें से पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर दे देंगे सामने वाले को, तो हमारे पास कितना बचा, पाँच हज़ार डॉलर बच गया सर, खुशी का ठिकाना नहीं। कितना डॉलर बच गया, पाँच हज़ार डॉलर बच गया। लेकिन हमें आंसर तो पाउंड में ही दिखाना है ना बेटे, हमें डॉलर्स में नहीं दिखाना। और करेंगे क्या डॉलर का, पाउंड में कन्वर्ट करो, आप यूके के रहने वाले, लंदन बैंक ब्रांच है आपकी, तो अब उन डॉलर को हमें बेचना पड़ेगा। तो यहाँ इसी रेट पे आ जाते हैं, बैंक, सोचो बेटे पाउंड का रेट दिया, बैंक पाउंड बेचेगा और बेचेगा तो ये वाला रेट, मतलब क्या हो जाएगा, रेट चेक कर लेते हैं, one point five three nine zero, one point one point five three nine zero plus point eight five, plus ही होगा, one point five three nine zero plus point double zero eight five होगा, तो ये आ गया वन पॉइंट फाइव फोर। डिवाइड होगा कि मल्टीप्लाई, बेकार का क्वेश्चन नहीं पूछोगे भाई, पाँच हज़ार divided by M R C equal, तो ये आ गया पाउंड थ्री टू थ्री वन। ये कब की बात है, अगर हम यहाँ बात बिल्कुल सिंपल से पाँच लाख दस हज़ार डॉलर हम कमाएंगे न्यूयॉर्क से, उसमें से पाँच लाख पाँच हज़ार सामने वाले को पकड़ा देंगे, पाँच हज़ार डॉलर बचा है उसको हम बेच के पाउंड ले लेंगे, तो हमें three two three one pound का फ़ायदा हो रहा है, ठीक। और जबकि यहाँ वन सिक्स सिक्स थ्री, तो ये अच्छा है ना यार, न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट करो। मैं, मेरा पहले भी दिल कर रहा था कि आठ प्रतिशत बहुत होता है। तीसरा क्या है, फ्रैंकफर्ट चले जाओ भाई, फ्रैंकफर्ट। अब फ्रैंकफर्ट में समस्या है, अब फ्रैंकफर्ट में क्या समस्या है सुनोगे ध्यान से। फ्रैंकफर्ट में ये समस्या है कि आपके पास डॉलर है तो डॉलर से सबसे पहले डॉलर और यूरो के बीच में कोटेशन नहीं दिया है, तो डॉलर से कन्वर्ट करवाना पड़ेगा पाउंड्स में, और पाउंड से कन्वर्ट कराना पड़ेगा यूरो में, और फिर यूरो को इन्वेस्ट करोगे, बड़ी समस्या। ठीक है ना सर, हम तैयार हैं, गुड। तो चलो पहले काम करें, पहले पाउंड्स, तो पाउंड्स तो इतना ही आएगा यार, पाँच लाख, इतना पाउंड आ गया, ठीक है। पाउंड कितना आ गया हमारे पास सर? पाउंड आ गया three two four eight eight seven. अब ये रेट दिया है आपका यूरो पर पाउंड, बैंक पाउंड खरीदेगा, मतलब one point eight two six zero से मल्टीप्लाई कर दीजिए, three two four eight eight seven into one point eight two six zero, तो आपके पास आ गया euro five nine five nine three two four four ले लेता हूँ, इंटू तीन पर three three into three by twelve divided by hundred plus one, one point double zero seven five into five nine three two four four, तो five nine seven six nine three. ये क्या आ गया? यूरो। और यूरो कब आया भाई? ये यूरो आया तीन महीने बाद विथ इंटरेस्ट। अब यूरो से सबसे पहले वापस किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा? पाउंड में, तीन महीने बाद। तो बैंक पाउंड बेचेगा, बेचेगा तो ये वाला रेट है ना, बैंक पाउंड बेचेगा। जिन्होंने मुझसे क्लास किया उनको कोई दिक्कत नहीं, उनको समझ में आ रहा है, जिन्होंने नहीं किया वो अपने हिसाब से सोच लो, क्योंकि कुछ लोग बैंक के एंगल से सोचते हैं, मैं बैंक के एंगल से सोच रहा हूँ, कुछ लोग कस्टमर के एंगल से सोचते हैं। बैंक के एंगल से बैंक अब क्या करेगा, अब बैंक पाउंड बेचेगा तो वन फोर जीरो वाला रेट। और ये सुनो डिसेंडिंग ऑर्डर में है तो क्या हो जाएगा, minus, it means one point eight two nine zero minus zero point zero one four zero, तो ये आ गया one point eight one five, divide ही होगा one point eight one five, five nine seven six nine three divided by M R C equal to, तो भाई आ गया पाउंड, और कितना पाउंड आ गया, three two nine three zero seven approx इतना पाउंड आ गया हमारे पास। उसमें से खर्च हो जाएगा, क्योंकि पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर हमको खरीदना पड़ेगा ना, तो उसके पीछे हमारा खर्च हो जाएगा यही वाला, ये ऑलरेडी निकाल के रखिए, हमारा खर्च हो जाएगा three two seven two eight four minus three two seven two eight four, तो हमारे पास टू ज़ीरो हमारे पास बचेगा पाउंड टू ज़ीरो टू थ्री। तो भाई यहाँ इतना पाउंड है, यहाँ इतना पाउंड है, तो यही वाला हमारे लिए ज़्यादा अच्छा है। आ, सर ये क्वेश्चन हमको बहुत डिटेल में पढ़ना है, आधा एक घंटा खर्च हो जाए चलेगा, पर अच्छे से समझ में जाए। डिस्क्रिप्शन में जाइए, चेक कीजिए, आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा। सर फिर भी देख ले क्या क्या है। सर ऐसे प्रेजेंटेशन जीरो नंबर मिलेगा, ऐसा प्रेजेंटेशन, ये तो मैं आपको आरटीपी है तो वैसे सॉल्व करवा रहा हूँ, नहीं तो प्रॉपर प्रेजेंटेशन से काम करवाता। खैर ये तो हमारे पास है सॉल्व, इसका देख लेते हैं। फर्स्ट लंदन देख रहा है, तो लंदन में सबसे पहले पाँच लाख जो डॉलर है उसको इन्वेस्ट करना है। इन्वेस्ट करना तो one point five three nine zero पे कन्वर्ट करेंगे तो इतना पाउंड आ गया, उस पर हमने इंटरेस्ट कमाया तो इतना हमें वापस करना पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर, तो उसको ख़रीदना पड़ेगा और ख़रीदोगे तो three lakh twenty seven thousand pound खर्च होगा। इतना कमाया उसमें से इतना चला जाएगा तो हमारे पास नेट कितना बचेगा वन सिक्स सिक्स टू पाउंड। अगर हम इन्वेस्टमेंट कहाँ करते हैं, लंदन में। न्यूयॉर्क में करते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हमें पाँच हज़ार डॉलर का फ़ायदा होगा और पाँच हज़ार डॉलर देके वापस पाउंड में कन्वर्ट कर लेंगे, क्योंकि आंसर हमको पाउंड में लाना है। तो पाउंड में तीन महीने बाद का तो इतना हमें फ़ायदा होगा, ठीक है। एक ये दिख रहा है आपके पास, दूसरा ये दिख रहा है आपके पास, दो आंसर। तीसरा क्या है, तीसरा फिर हमारे पास पाँच लाख उन्होंने क्रॉस रेट से किया है, जिससे भी करे हमें फ़र्क नहीं पड़ता है, तो हमारे हमें इतना यूरो और उस पर हम इतना इंटरेस्ट कमा लेंगे, तो टोटल हमारे पास इतना यूरो है, उससे हम पाउंड में कन्वर्ट करेंगे तो इतना पाउंड है थ्री टू नाइन, और इसमें से खर्च हो जाएगा कितना three two seven two eight five, तो हम पाउंड कितना बचा लेंगे, हम पाउंड बचा लेंगे कितना टू ज़ीरो फोर सेवन। तो क्या अच्छा है सर, नो डाउट, कोई शक ही नहीं है कि हमारे लिए क्या अच्छा है, हमारे लिए क्या अच्छा, थ्री टू थ्री वन। तो ये क्वेश्चन था, आ, डिटेल में समझना है आपको तो सर जी फिर तो आपको डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको मेरा लेक्चर मिलेगा, इसी क्वेश्चन पे लेक्चर बना हुआ है, ठीक है, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ इसे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले क्या, चले जी क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन नंबर नाइन कहाँ से है, ये क्वेश्चन भी फॉर एक्सेस से है और लीडिंग एंड लैगिंग करके कॉन्सेप्ट्स है, उसी का क्वेश्चन है। एक बार देख लेते क्या लिखा हुआ।
लिखा हुआ है X Y Z has imported goods to the extent of dollar eight millions, the payment term are as under. ये लो है एक्स वाई जेड कहाँ है सर? इंडिया। डॉलर मतलब यूएस, यूएस में कोई पार्टी होगी जिससे हमने क्या किया है, इंपोर्ट। तो क्या हमें पेमेंट करना है? यस, हमें पेमेंट करना है डॉलर एट मिलियन मतलब डॉलर अस्सी लाख, एटी लैक्स। ठीक है, पहला अब ऑप्शन है भाई, पेमेंट कब करना है ऐसा कुछ बताया नहीं है। बोल रहा है वन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा if full amount is paid immediately. एक परसेंट डिस्काउंट ले लो अभी के अभी, लीडिंग बोलते हैं, लीडिंग। चलो भाई अभी पेमेंट करो सामने वाले को और एक परसेंट आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। और अभी रेट कितना चल रहा है, sixty six point nine eight के हिसाब से अभी पेमेंट करना। ठीक है, दूसरा सामने वाला जो पार्टी है वो sixty days interest free credit जो है ना, मिस्टर यूएसए का जो भी पर्सन होगा वो एक्स वाई जेड लिमिटेड से बोलता है कि जो पेमेंट होगा वो पेमेंट आप साठ दिन तक बिना किसी ब्याज के आप साठ दिन में पेमेंट कर दो, कोई अभी भी पेमेंट करोगे तो डिस्काउंट ले लीजिए, साठ दिन में पेमेंट करोगे तो डिस्काउंट तो नहीं मिलेगा, पर हम आपसे इंटरेस्ट भी चार्ज नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन अगर आप डिले करते हो तो डिले भी आप तीस दिन तक कर सकते हो। तीस दिन तक डिले करने में कोई, पर उन तीस दिन का हम आपसे इंटरेस्ट लेंगे और कितना परसेंट लेंगे, आठ परसेंट। इट मीन्स आप सिक्सटी डेज तक तो आपको से कोई इंटरेस्ट नहीं लेंगे, लेकिन नेक्स्ट थर्टी डेज हम आपसे इंटरेस्ट लेंगे कितना परसेंट, आठ परसेंट। बताओ, for additional days after sixty days. भाई साहब एक्स वाई जेड आपके पास पैसा है कि नहीं है? तो ये बोलते हैं हमारे पास पैसा है ऑलरेडी, ऐसा नहीं है कि हम खाली आते हैं, हमारे पास पैसा है और हमारे पास अवेलेबल है पच्चीस लाख रुपए साहब इन लोगों के पास अवेलेबल है कैश। सुनो, पच्चीस लाख डॉलर अवेलेबल नहीं है, पच्चीस लाख रुपया अवेलेबल है, पच्चीस लाख रुपया। हाँ, लेकिन हमारे यहाँ हमारी बैंक हमको ऐसा नहीं समझती, हमारी जो इंडियन बैंक बोलती है चिंता मत करो एक्स वाई जेड लिमिटेड, अगर आपको पैसों की ज़रूरत पड़ी तो हम आपको नब्बे दिन के लिए लोन दे सकते हैं। कितने परसेंट पे? नाइन परसेंट के हिसाब से आपको लोन दे सकते हैं।
ठीक, पच्चीस for remaining it has offer from bank for a loan up to ninety days, नब्बे दिनों के लिए लोन दे सकते हैं, अप टू, उससे ज़्यादा तो मांगना भी मत और उससे ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं। ठीक है भाई, करना क्या है, करना ये है, रेट्स दे रखा है, पढ़े पढ़े तो अब करना क्या ये थोड़ा बहुत समझ में आ गया, पर अब आगे और देख लेते हैं क्या लिखा। Advice which of which one of the following option would be better for X Y Z. पहला, अभी पेमेंट करो, ठीक है कर देंगे, पैसे तो है पच्चीस लाख रुपए, हालांकि उसमें कुछ होने जाने वाला नहीं है, पर ठीक है जो बचेगा उसका वो बोले यूटिलाइजिंग कैश अवेलेबल, ठीक है, एंड बैलेंस जो है, बैलेंस जो पैसा लगेगा वो आप यहाँ से उधार ले लेना नौ परसेंट के हिसाब से। अच्छा है, अभी पेमेंट करो, डिस्काउंट अलग मिलेगा, ठीक, डिस्काउंट मिलेगा, बस ये फ़ायदा, डिस्काउंट भी मिलेगा, एक ये फ़ायदा है, और कम रेट में डॉलर भी मिलेगा, ये भी फ़ायदा, दो दो फ़ायदे। दूसरा, या तो इस भाई साहब को साठ दिन बाद पेमेंट करो, साठ दिन तक इधर तो ब्याज नहीं लगेगा, डिस्काउंट भर नहीं मिलेगा, साठ दिन बाद पेमेंट करेंगे। साठ दिन बाद भी हमको यहाँ से उधार लेना पड़ेगा, लेकिन साठ दिन बाद उधार लेना तो सिर्फ तीस दिनों के लिए हमें नौ प्रतिशत ब्याज पर पैसा उधार लेना पड़ेगा। लॉस क्या है, दो लॉस है, एक तो डिस्काउंट नहीं मिलेगा, हाँ बोलो हाँ। दूसरा क्या समस्या है, दूसरा है ज़्यादा रेट पर sixty seven point one six के हिसाब से आपको डॉलर्स खरीदने पड़ेंगे। तीसरा, इस भाई साहब की बात मान लो और इनको डॉलर का आठ प्रतिशत ज़्यादा पेमेंट करो, नौ परसेंट इससे उठा रहे हो ना तो आठ परसेंट इसी को दे दो, यहाँ तो अपने वाले लूट रहा है नाइन परसेंट, जबकि ये भाई साहब बोल रहा है जो भी होगा मिस्टर एक्स, वो बोल रहा है कि आठ परसेंट के हिसाब से मुझसे ले लो भाई, क्या दिक्कत है, आप देर से दो, आठ परसेंट ब्याज दे देना, जबकि यहाँ की बैंक क्या बोल रही है नौ परसेंट। एक समस्या, rate sixty eight point zero three, rate ज़्यादा है, ये थोड़ा सा डॉलर जब खरीदोगे ना तीन महीने बाद तो और महंगा पड़ेगा। अब देखते हैं किसमें क्या, पहला वाला क्या अभी के अभी पेमेंट करो, ठीक है। फर्दर एज्यूम that जो कैश आपके पास बचेगा ना एक्स वाई जेड के हिसाब पास जो कैश है पच्चीस लाख, उस पर आप चार प्रतिशत ब्याज कमा सकते हो अगर कमाना चाहते हो तो, अगर आप उसको यूटिलाइज नहीं करते हो तो, ठीक। एक साल में तीन सौ साठ दिन ले लेना, ले लेंगे, टैक्स को भूल जाइए। Compute your working up to four decimal places and cash flow, ओहो इन करोड़्स में काम करना, रुपीस इन करोड़्स, ठीक है, इन करोड़्स बोलता ना ये ना दिक्कत हो रहा, चार डेसिमल प्लेसेस तक बोल रहा। चलो देखते हैं, सबसे पहले एक परसेंट डिस्काउंट ले लेते हैं, फर्स्ट अल्टरनेटिव। मैं रफ में करूंगा, प्रेजेंटेशन ऐसी नहीं चलेगी, प्रेजेंटेशन तो वैसे ही करना पड़ेगा। फर्स्ट अल्टरनेटिव अस्सी लाख का एक परसेंट डिस्काउंट काटने के Seventy nine lakh twenty thousand, ठीक, इंटू, फिर बाद में करोड़ में कन्वर्ट कर दूंगा ना यार, कितना 66.98 के हिसाब से 100 लाख, तो 53.4 डेसिमल 0482 ले लूँ, इतना सी आर लगेगा मुझको, इतना करोड़ लगेगा, 1% डिस्काउंट आज, ठीक है। और इसमें से मेरे पास कितना है भाई, 20.25 करोड़, 25 लाख ना ऑलरेडी है, तो 53.0482, 53.0482 माइनस 0.25, तो भी मुझे 52.7982 सी आर पैसा लेना पड़ेगा 90 डेज के लिए। इंटरेस्ट कितना है, 9%, nine into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero two two five, तो देख लेते कितना आ रहा है, 52.7982 इंटू 1.0225, तो साहब ये आ रहा रुपीज़ 53.9861 सी आर, ठीक। अगर हम कब पेमेंट करें आज, प्रेजेंटेशन कैसे होगा, यहाँ दिया, वाओ कितना अच्छा प्रेजेंटेशन, ऐसा तो हम कर नहीं पाएंगे। रेट ये है, हाँ बोलो, हाँ 8 मिलियन डिस्काउंट काटने के बाद 7.92 मिलियंस डॉलर्स, तो भाई उसको कन्वर्ट करोगे तो इतना सी आर लगेगा, उसमें से कैश हमारे पास इतना है, उसके बाद लोन इतना लगेगा, उस पर इंटरेस्ट हमको इतना देना पड़ेगा, 53.9862 सी आर। हमारा कितना 59,861 आया, ठीक है, चलेगा चलेगा, ठीक है, फर्स्ट में तो कोई दिक्कत नहीं। अब बात करते हैं सर सेकंड पॉइंट की। Second point, pay the supplier on 60 days, discount नहीं मिलेगा, ठीक है, पे करेंगे 80 लाख, किस रेट पे, 67.16, तो डॉलर 80 लाख। कैलकुलेटर चला लो आप भी, तो स-, इसको तो 100 लाख कर लेता हूँ। तो सर ये आ गया रुपीज़ 53.728 सी आर।
ये कब? ये साठ दिन बाद इतना सीआर लगेगा। और पच्चीस लाख को यूज कर सकते हो तो इस पे जो इंटरेस्ट मिला उसको भी यूज करोगे ना, या पच्चीस लाख करोगे क्या बैंक में जमा करोगे? पॉइंट टू फाइव करोड़। हाँ बिल्कुल सही। यहाँ आईसीएआई ने थोड़ा सा अलग ट्रीटमेंट कर रखा है जो कि मेरी नज़रों से सही नहीं है। इन्होंने कहा इतना हमको लगेगा, बहुत अच्छी बात है। इसमें से बोले पॉइंट टू फाइव करोड़ हमारे पास अवेलेबल है, तो इतना लोन लगेगा और उस पर तीस दिन का इंटरेस्ट, और फिर इंटरेस्ट अर्न ऑन कैश इसको अलग से जोड़ा। ये तो बेवकूफ़ी वाली बात है। सुनो सुनो, मेरे ख्याल से क्या होना चाहिए था। मेरे ख्याल से ऐसा था कि यार पच्चीस लाख रुपया जो था वो तो अब तो कैश यूटिलाइज हो नहीं रहा, तो आपने उसको कितने दिन के लिए, साठ दिन के लिए इन्वेस्ट कर दिया, साठ दिन के लिए कर दोगे तो अब आपके पास जो साठ दिन बाद कैश अवेलेबल होगा ना point two five C R, और कितने परसेंट पे इन्वेस्ट कर दिया आपने, चार परसेंट पे, तो point one point zero four कर लो इसको, नहीं चार है ना, चार into sixty divided by three sixty, hundred plus one, तो one point double zero six six seven ले लेते हैं इंटू पॉइंट टू फाइव, तो हमारे पास जो कैश अवेलेबल है वो आएगा zero point two five one seven C R. तो हमें लोन कितना लगेगा, minus fifty three point seven two eight, तो हमें लोन लगेगा fifty three point four seven six three C R, ठीक। और इसको कितने परसेंट पे लोन मिल जाएगा आपको? हाँ जी, अब बात करते हैं हम लोग question number ten. Question number ten forex से रिलेटेड है। इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट करके चैप्टर नया ऐड हुआ है। पहले भी था ये चैप्टर, एफडीआई करके एक चैप्टर था, अभी इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या खास बात है तो एक बार पढ़ लेते हैं। सर क्वेश्चन बाहर का है क्या? तो जी नहीं, क्वेश्चन बाहर का नहीं है। ठीक है सर, क्वेश्चन में क्या खास बात है देखते हैं। देखा, a USA based company is planning to set up a software development. Company कहाँ की है सर? तो कंपनी है यूएस की, और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कहाँ करना चाहती है? इंडिया में। अजीब सा नहीं लगता? कंपनी है यूएस की, सॉफ्टवेयर बनाना कहाँ चाहते हैं? इंडिया में। वजह वजह है लेबर, वजह है जो सॉफ्टवेयर स्किल पर्सन है, स्किल पर्सन जो सॉफ्टवेयर बनाते हैं वो यूएस में भी होके, पर वहाँ पेमेंट ज़्यादा पेमेंट करना पड़ता होगा, लेबर चार्ज ज़्यादा होगा, यहाँ लेबर चार्ज कम है। तो कोई यूएस की कंपनी है जो इंडिया में सॉफ्टवेयर बनाना चाहती है। अच्छा सर इसको देख लें एक बार, इंडिया में सॉफ्टवेयर बनाना है और यूएस की कंपनी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इंडिया। और software developed at the Indian unit will be bought back by the US parent. अच्छा सर सॉफ्टवेयर कहाँ बनेगा? इंडिया में। कोई इंडियन कंपनी होगी जो सॉफ्टवेयर बनाकर यूएस कंपनी को वापस बेच देगी। बनाएगा कौन? Indian company. बना कौन रहा, बनवा कौन रहा है? यूएस की कंपनी, ठीक है। तो सर पर्सन यहीं के हो गए, यस इंडिया के पर्सन हो गए, लेकिन जो सॉफ्टवेयर बन के तैयार हो जाएगा उसको यूएस कंपनी वापस ले जा लेगी, वापस खरीद लेगी। किस प्राइस पे? तो हो सकता है कि जो इंडियन कंपनी है, इंडियन कंपनी वो US, USA based company is planning to software development, development unit in India, software development to setup a soft, बेटे यूनिट ही ओपन कर रहे हैं ये लोग, ठीक है। और इंडियन यूनिट से वापस ये बॉट बैक करेंगे, किस प्राइस पे करेंगे? तो सिंपल सी बात है, ट्रांसफर प्राइसिंग याद है आपको, टैक्स में पढ़ते थे, टैक्स में पढ़ते थे नहीं पढ़ते होगे, हंड्रेड परसेंट पढ़ा होगा कि यार ये तो हमारी ही सब्सिडरी है और इससे अगर हम वापस खरीद रहे हैं तो बोलो हम टैक्स को अवॉइड करने के लिए, हो सकता है इंडिया में टैक्स ज़्यादा लगता होगा भैया, इंडिया में टैक्स इसको लगेगा ना टैक्स, तो हम ऐसे प्राइस पर ट्रांसफ़र ले लेंगे जिस पे इसको कम से कम प्रॉफिट दिखे। मैं टैक्स पढ़ाने नहीं आया हूँ आपके पास, सिंपल सी बात है, हम इंडियन कंपनी से जब बॉट बैक करेंगे, जब वापस यूनियन, इंडियन यूनिट से हम वापस खरीदेंगे, तो हमारा ये तो हमारी ही यूनिट है, तो हमारा टारगेट ये हो रहेगा कि टैक्स कम लगे, और टैक्स कम लगे तो हम गवर्नमेंट को बेवकूफ़ बना सकते हैं। हम गवर्नमेंट से ये बोल सकते हैं गवर्नमेंट हमने तो कम दामों में खरीदा भाई, अगर ये कहेगी हमने तो कम में बेचा है तो हम टैक्स क्यों दें, तो नहीं चलेगा। तो इसलिए बोले प्राइस कौन सा, तो बोले प्राइस डिसाइड होगा, और प्राइस कौन सा डिसाइड होगा, तो बोले ट्रांसफ़र प्राइस कितना, डॉलर टेन मिलियन, ठीक है, फाइनल हो गया। ट्रांसफ़र प्राइस बोला, transfer price bought back, transfer pricing आपने पढ़ा होगा। कितने में बात हो रही है, बोले हम बेचेंगे किसमें, ये बेचेगा कितना, डॉलर टेन मिलियंस।
ये लो डॉलर टेन मिलियंस में बेचा जाएगा, ठीक है, दिक्कत नहीं है। आगे, the unit will remain in existence in India for one year, एक साल तक काम होगा। The software is expected to get develop within this time frame, मतलब एक साल में सॉफ्टवेयर बन जाएगा बोल रहा है, ठीक है। The US based company will be subject to tax, thirty percent tax लगेगा भाई। यूएस बेस्ड कंपनी, यूएस की कंपनी आपको तीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा इंडिया में। With and withholding tax ten percent in India. आहा, वैसे तो टोटल यूएस की कंपनी को तीस परसेंट टैक्स लगेगा, पर विथ होल्डिंग टैक्स है ten percent. Sir withholding tax, tax का मतलब, मतलब तो समझाने में बहुत टाइम लगेगा, बस अभी इतना समझ लीजिए, टीडीएस है टेन परसेंट, टीडीएस है टेन परसेंट मतलब समझ रहे हो, जब यूएस की कंपनी तीस परसेंट टैक्स देगी तो दस परसेंट उसका दस परसेंट कम होके बीस परसेंट ही टैक्स, टोटल तीस परसेंट टैक्स है, टीडीएस दस परसेंट कटा है तो बचा हुआ टैक्स ट्वेंटी परसेंट, अल्टीमेटली थर्टी परसेंट ही टैक्स। टीडीएस बोला ना तो समझ में आ जाना चाहिए आपको, ठीक है। और बोला भी है will be eligible for tax credit in India, ठीक है। The software develop will be sold in the US market, और ये जो यूएस कंपनी है वो यूएस के मार्केट में सॉफ्टवेयर बेच देगी, ठीक। And many and many company are ready to acquire the same, और बाकी कंपनी यूएस में खरीदने को तैयार है, ठीक है। तो अल्टीमेटली भाई यूएस की कंपनी का काम क्या है, इंडियन यूनिट से सॉफ्टवेयर बनाना, उसको वापस यूएस में लेके आना और यूएस में बेच देना। This is the main. Other estimate are as follows. अब भाई यहाँ खर्च तो लगेंगे, और खर्च क्या है, रुपीज में लगेंगे, तो बोले rent for fully furnished unit with necessary hardware in India, अठारह लाख पचहत्तर हजार रुपये रेंट देना पड़ेगा, eighteen lakh seventy five thousand, ठीक है। इसके अलावा मैन पावर कॉस्ट, अस्सी सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल, अ, दस घंटे काम करेंगे हर दिन और पाँच सौ रुपये पर मैन आवर, ये तो आपको आता है कॉस्टिंग में। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट लगेगा पंद्रह लाख रुपए, ठीक। Advise the US company the minimum amount is should be charge from the prospective buyer, the rupee dollar, uh, rate दिया सिक्सटी, नोट एज्यूम तीन सौ पैंसठ दिन नहीं। कहना क्या चाहता सर, ये बोलो, मैं हूँ यूएस के कंपनी, मुझे इंडियन यूनिट को से सॉफ्टवेयर बनाना है, उसको यहाँ लेकर आना है और उसको बेचना है डॉलर्स में, डॉलर में बिकेगा यूएस में, तो भैया सर जी कितने डॉलर का बेचेंगे, जितना खर्चा आया उतना। तो सर खर्च क्या आया, सीधी सीधी बात है, एक्सपेंसेस क्या हुए सर, एक्सपेंसेस किस चीज़ के हुए सर, एक्सपेंसेस हुआ है रेंट का, दिख रहा ये रेंट का, इसके अलावा और क्या, लेबर का खर्चा, मैन पावर बोला, रेंट, मैन पावर, इस ये डॉलर में कन्वर्ट कर लेंगे सर, हाँ। इसके अलावा क्या है, एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा, और इसके अलावा क्या, इसके अलावा टैक्स, टैक्स भी तो देना पड़ा। इन सबको अगर मैं ऐड कर लूँ, इन सबको ऐड करूँ तो इतन, जितना भी खर्चा हुआ होगा, जितने भी एक्सपेंसेस हुए होके, कम से कम मिनिमम उतना मैं अपने यूएस कस्टमर से चार्ज करूँगा। हालाँकि ये जो एक्सपेंसेस निकलेंगे ये रुपीस में, हम उसको डॉलर में कन्वर्ट कर लेंगे, बहुत बड़ी बात है नहीं सर। तो ठीक है ना, रेंट दिया हुआ है, मैन पावर कॉस्ट ये भी दिया हुआ है, एडमिशन पर टैक्स नहीं दिया ना सर, और टैक्स तो आपको निकालना पड़ेगा। और टैक्स किस पे निकाला जाता है? प्रॉफिट पे। तो प्रॉफिट कितना हुआ हमें ये तो देखना पड़ेगा, और प्रॉफिट के लिए हमें सेल्स लेना पड़ेगा, बिना उसके बात नहीं। और सेल कितने में किया, तो आपको 10 लाख डॉलर्स को जो है ना, दस, दस मिलियन डॉलर्स जो है उसको रुपीस में कन्वर्ट करके सबसे पहले टैक्स का अमाउंट निकालना पड़ेगा, फिर सारे खर्चों को ऐड करना पड़ेगा विथ टैक्स। टैक्स 30% आएगा भाई, 10% और 20% टैक्स, और फिर उनको आपको डॉलर में कन्वर्ट करोगे, भाई इतना एक्सपेंसेस हुए और यूएस कंपनी हमें इतना, यूएस कस्टमर हमें इतना डॉलर दे देना भाई, मिनिमम हम इतना चार्ज करेंगे। बात समझ में आ रही है? ये क्वेश्चन कहाँ से है? ये क्वेश्चन वैसे तो आपका प्रैक्टिस मैनुअल से, और उन्होंने तीन तीन सॉल्यूशन करवा रखा है, पर यहाँ जो सॉल्यूशन दिया उसी के हिसाब से मैं क्वेश्चन करवा देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले टैक्स के अमाउंट पता करने के लिए प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। प्रॉफिट कैसे निकलेगा? सेल्स माइनस सारे खर्चे। देखते हैं एक बार। तो सेल्स 10 मिलियन डॉलर और रेट कितना है जी, 10 मिलियन, और रेट ये दिया साठ रुपये, तो 60 ले लिया, मल्टीप्लाई कितने किया 60, तो ये आ गया 60 मिलियंस, मतलब जो भी होगा। उसके बाद कॉस्ट में रेंट अठारह लाख पचहत्तर हज़ार, कैलकुलेटर चलाते रहिए, अठारह लाख पचहत्तर हज़ार ठीक है। उसके बाद मैन पावर अस्सी, चार अस्सी है, दस घंटे काम करेंगे, तीन सौ पैंसठ दिन, ये चार सौ रुपये किधर से आया भाई? सर यहाँ तो पाँच सौ रुपये लिखा है ना मेन क्वेश्चन में। प्रैक्टिस मैनुअल है आपके पास, सॉरी आरटीपी है, आरटी में मैं यहाँ पाँच सौ रुपये लिखा ओरिजिनल क्वेश्चन में, और सॉल्यूशन में चार सौ रुपये लिखा। किसी भी एक चीज़ को चाहे मिसप्रिंट हो गया है तो सर आप सॉल्यूशन को मैं क्वेश्चन में ही चेंज कर दिया, आप समझदार हो, मैं चार सौ रुपये के हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ। तो भाई एक घंटे का चार सौ रुपये, अस्सी लोग हैं, दस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन, तो मेरे ख्याल से कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक होगी नहीं। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन एंड अदर कॉस्ट हो गया पंद्रह लाख, तो टोटल मिलाकर इतना खर्चा आया। हमने एज्यूम किया कि हम कितने में सेल्स कर रहे हैं, साठ लाख। क्यों कर रहे हैं ये सब? टैक्स निकालने के लिए, ताकि हमें टैक्स का अमाउंट भी पता लग जाए।
तो इतना फिर घटाने पर ये आ गया अर्निंग बिफोर टैक्स और टैक्स लग गया दस परसेंट विथ होल्डिंग टैक्स, मतलब टीडीएस काटा गया होगा। तो फिर earning after with holding tax हो गया forty lakh fifty five thousand. तो ये टैक्स का अमाउंट हमें पता करना था। उसके अलावा सर लेस कॉर्पोरेट टैक्स और टैक्स लगेगा नेट ऑफ विथ होल्डिंग। तो ये ये यहाँ थोड़ा सा मुझे मज़ा नहीं आया सॉल्यूशन में। अल्टरनेटिव सॉल्यूशन में करवा सकता था कि यार ये जाएगा कहाँ, आ, ये जाएगा सर यूएस में और वहाँ टैक्स डॉलर में कैलकुलेट होगा, अल्टीमेटली इफेक्ट वही पड़ेगा। पर अब ठीक है, हम मुझे आईसीएआई के मटेरियल के हिसाब से मैं पढ़ा रहा हूँ। It means इन्होंने कहा साहब दस परसेंट तो लग चुका है, तो अब बचा हुआ कितना, बीस परसेंट और टैक्स लगेगा और टैक्स इसी पे लगा रहा है बीस परसेंट टैक्स। तो चेक कर लो नेट टैक्स कितना, तीस परसेंट लगना चाहिए था, पर दस परसेंट तो पहले टीडीएस कटा हुआ, तो बचा हुआ बीस परसेंट लगेगा और लगेगा इसी पे। Four five four five zero six two five तीन zero into twenty percent, nine zero one twenty five thousand. ठीक, ये भी एक टैक्स हो गया। हालांकि मैं ये मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं इससे सहमत नहीं हूँ, पर मेरी सहमति से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ठीक है, ओके सर, करना ऐसे ही है। मैं बोलूँ कि नहीं नहीं पूरा कहानी स्टोरी सुनाऊंगी, नहीं ऐसे नहीं है, ऐसे होना चाहिए था, और फिर बोलूँ नहीं करना ऐसे ही पड़ेगा, तो फिर क्या मतलब यार आपका टाइम बर्बाद करने से। ठीक है सर, ये हो गया। ऐसे ही मैंने एक क्वेश्चन में आपका टाइम ख़राब किया है, तो इतना वो ले जा सकते हैं। अब इसको उन्होंने डॉलर में कन्वर्ट किया, साठ से डिवाइड किया, तो इनका कहना है कि रिपेट्रिएशन अमाउंट हम इतना डॉलर ले जा सकते हैं। दस लाख डॉलर का टोटल ट्रांसफ़र प्राइस है, उसमें से हम इतना ही ले आए, तो बचा हुआ जो है ना दस लाख माइनस ये कर दो, तो हम बचा हुआ किससे वसूल करेंगे, कस्टमर से वसूल कर लेंगे। एक अल्टरनेटिव ये था कि भाई सारे खर्चों को ऐड कर लो, मतलब सर eighteen lakh seventy five thousand ये आपका एक्सपेंसेस हुआ है, सिक्सटी दो जीरो, फिर एक ये एक्सपेंसेस हुआ है, ये एक्सपेंसेस हुआ है, और कौन सा खर्च हुआ फोर फाइव, ये टैक्स ये भी देना पड़ रहा है ना यार, ये एक्सपेंसेस हुआ, और कौन सा है ये वाला nine zero one twenty five, ये एक्सपेंसेस one eight seven sir कितना आएगा, तो ये रुपीज़ में है ना, यस सर रुपीज़ में, तो सिक्स तो ये आ जाएगा two eight four five six two five hundred, ये रुपीस में है। इसको इतने एक्सपेंसेस हुए टोटल, टोटल हुए इतने एक्सपेंसेस, और डिवाइड किससे कर देंगे, सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे, डिवाइडेड बाय सिक्सटी, तो आपको dollar four seven four two seven, it means minimum आप इतना पैसा वसूल करोगे किससे, कस्टमर से। और वही बात यहाँ भी लिखा है, उतना ही आया। देखो दो अल्टरनेटिव है दोनों, हालांकि आप जब गहराई से देखोगे तो वही चीज़ मैंने भी करवाया है। जितने एक्सपेंसेस हो रहे हैं इंडिया में सॉफ्टवेयर बनाने का, भाई उतना ही तो मैं सामने वाले कस्टमर मिनिमम उतना वसूल करूंगा। तो बस ये काम कर दिया, उन एक्सपेंसेस को जोड़ लिया, डिवाइडेड बाय सिक्सटी कर दिया, और यहाँ भी उन्होंने वही किया है, अल्टीमेटली वही किया। ठीक, अल्टरनेटिव सॉल्यूशन और भी हो सकते इस क्वेश्चन के कि टैक्स जो लगना चाहिए वो यूएस में लगेगा डॉलर में, हाँ दस परसेंट का क्रेडिट मिलेगा, तो वो मेरी सब बातें बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ऐसे ही करके आ जाना बच्चों अगर एग्जाम में आया तो। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने, आसान क्वेश्चन है और कहाँ का है sir, interest rate risk management का, इंटरेस्ट रेट स्वैप का क्वेश्चन देख लें। यस, लिखा है derivative bank enter into a plain vanilla swap through an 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 overnight index swap on a principal of ten crore and agree to receive MIBOR overnight floating rate for a fixed payment on the principal. Sir कहना क्या चाहते हैं, स्वैप तो बड़ा होगा, एक है डेरिवेटिव बैंक और एक जिसे स्वैप कर रहे हैं उसका नाम है स्वैप बैंक। हो क्या रहा है सर बेटे, आपस में ये क्या कह रहा है, डेरी रिसीव करेगा माइबॉर, ये रिसीव करेगा माइबॉर, और माइबॉर पर डेली कंपाउंडिंग होती है। माइबॉर का मतलब सब पता है ना, मुंबई इंटर, सर छोड़ो ना ये तो हमको आता है, ठीक है। और जो पेमेंट होगा वो क्या होगा, फिक्स्ड।
तो इस भाई साहब को क्या लगता होगा डेरिवेटिव बैंक को कि माइबोर जो है उससे इंटरेस्ट ज़्यादा मिलेगा और फिक्स में मुझे इंटरेस्ट कम देना, मतलब बैटिंग हो रही है, बैटिंग हो रही है कि फिक्स गिरेगा, या फिर बैटिंग हो रही कि माइबोर जो है वो बढ़ेगा, माइबोर चेंज होता है ना वो बढ़ेगा, बैटिंग ये हो रही है, फिक्स दिया जाएगा माइबोर से लिया जाएगा, ठीक है। नाम क्या, ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप, इसका मतलब डेली कंपाउंडिंग होगी, डेली इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा, डेली कंपाउंडिंग होगी, ये तो आपको पहले से पता है, ठीक है। The swap was entered into on Monday 2nd August 2010 and was to commence on 3rd August 2010, run for a period of 7 days. और 7 डेज का इंटरेस्ट दिया, पहले दिन इतना था, दूसरे दिन इतना, तीसरे दिन इतना, चौथे दिन इतना, ये दिया। एक दिन संडे हॉलीडे होगा। If the derivative bank receive 3 one size, ये मिसप्रिंट है ये क्वेश्चन थोड़ा सा, यहाँ नेट सेटलमेंट अमाउंट पूछा एक्चुअली, ये क्या मैंने पुराना क्वेश्चन उठा लिया ना इसलिए। कैलकुलेट फिक्स एंड एक्चुअली उन्होंने फिक्स का रेट दिया, आप अपने पीएम, अ, सॉरी आरटीपी में देखना, वहाँ फिक्स रेट दिया गया है और फिक्स रेट कितना दिया 8%। और आपसे क्या पूछ रहा, आपसे ये नहीं पूछ रहा, आपसे पूछ रहा नेट सेटलमेंट अमाउंट। क्वेश्चन उन्होंने चेंज कर दिया है आरटीपी में। सर ये क्वेश्चन जो आप काट रहे हो एक्चुअली ये प्रैक्टिस मैनुअल का क्वेश्चन है पहले का। It means उन्होंने फिक्स का रेट दिया, ये वाला दिया है आठ परसेंट, आठ परसेंट के हिसाब से इसका फिगर निकालना, इसका फिगर निकालना और पूछ रहा है नेट सेटलमेंट कितना होगा। बस संडे को हॉलीडे मानना, ठीक है। सबसे पहला काम इसका इंटरेस्ट का अमाउंट तो हम निकालेंगे, इसका निकालना पड़ेगा। और इसका कैसे निकालोगे, इसका डेली कंपाउंडिंग होता है, डेली बेसिस पर इंटरेस्ट निकलेगा। मैं आपको एक टेबल है, मैं टेबल बता देता हूँ। The given swap arrangement in plain vanilla swap, overnight index swap, इसको समझाने की जरूरत नहीं है। कंप्यूट द नेट सेटलमेंट, ये इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, ट्यूसडे से। अब देखो बेटे, देखो करोगे क्या, पहले दिन इंटरेस्ट का रेट कितना है, 8.15%, ठीक। सर ये कहाँ से है, प्लीज़ क्वेश्चन जो है ना, क्वेश्चन क्वेश्चन प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्वेश्चन ये मत देखिए, ये कहीं से आ, मैंने जब आ, वो किया है, टाइपिंग करवाया है तो टाइपिस्ट ने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया होगा। खैर आप इधर मत देखिए, जो क्वेश्चन है वो आपके आरटीपी में होगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्वेश्चन आपके आरटीपी में होगा, वो वाला क्वेश्चन देखिएगा, बस इतना सा, सॉरी इसके लिए। तो पहले दिन का यहाँ से स्टार्ट हो रहा मान लो, ठीक है, इसको मेन मानना। पहले दिन है 8.15, फिर से 7.98, 7। अब जब अब इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होगा तो किस पे होगा, 10 लाख।
का 8.15% एक दिन का इंटरेस्ट निकलेगा, एक दिन, तो इतना आ गया। और फिर इसमें ये इंटरेस्ट भी जुड़ जाएगा, कंपाउंडिंग कर रहा हूं। अब जो इंटरेस्ट लगेगा ना 7.98% एक दिन का, वो इस पे लगेगा, फिर ये वाला इंटरेस्ट इसमें जुड़ेगा, फिर इस पे लगेगा। लेकिन समस्या ये है कि सर कैलकुलेटर में कैसे कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं बहुत। पहला क्या है, आपको बस ये लिखना पड़ेगा 10 मिलियन, टेन वन जीरो, मेरे साथ कैलकुलेटर ध्यान से चलाना, वन जीरो दो दो तीन, ठीक, 10 मिलियन हो गए, 10 मिलियन है सर, 10 मिलियंस, 10 करोड़ है, सॉरी 10 करोड़ है, 10 करोड़ हो गया। कैलकुलेटर में मैंने 10 करोड़, अब समझ लो बेटे, बाकी कॉन्सेप्ट ईजी है, कैलकुलेशन मुश्किल है, पहला ये। तो 10 करोड़ मैंने लिख लिया कैलकुलेटर में, उसको ना मैं प्यार से पहले एम प्लस में डाल देता हूँ, चला गया एम प्लस में। अब क्या करना है, 8.15% 10 मिलियन जा चुका है आपका, तो अभी क्या करना है आपको, सॉरी फिर से 10 करोड़ लिखोगे, दो दो into eight point one five percent divided by तीन सौ पैंसठ। बोलो कितना आया, जो आया वो आया sir two two three two nine, two two three two eight point है तो नाइन, उसको भी एम प्लस में डालो, फिर एम आर सी करो, तो एम आर सी करने पे वापस ये आ जाएगा into seven point nine eight percent divided by तीन सौ पैंसठ, फिर एम प्लस में डालो तो ये आ गया two one eight six eight, फिर एम आर सी कर दीजिए तो ये आ जाएगा into seven point nine five percent divided by तीन सौ पैंसठ किया, फिर एम प्लस में डाला तो ये आ गया, फिर एम आर सी कर दीजिए तो ये आ जाएगा, फिर into eight point one two percent divided by तीन सौ पैंसठ, फिर एम प्लस कीजिए तो ये आ गया, फिर एम आर सी कीजिए तो ये वाला फिगर आ गया। अब सवाल ये है कि यहाँ था फ्राइडे और संडे को रहती है छुट्टी, तो जब सैटरडे को कैलकुलेशन होगा ना तो उस दिन इंटरेस्ट जो कैलकुलेट होगा वो सैटरडे, संडे का तो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा ही नहीं, तो सैटरडे और संडे दो दिन का इंटरेस्ट होगा, दो दिन का। कौन से वाले रेट पे, सैटरडे वाले रेट पर, सैटरडे को जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा ना उस पे 8.15 सैटरडे का है, पर उस दिन दो दिन का इंटरेस्ट कैलकुलेट करोगे। कंपाउंडिंग नहीं करना, सिंपल। इट मीन्स करोगे क्या, क्या ये फिगर आ चुका है, यस, into 8.15% into two divided by तीन सौ पैंसठ, तो ये आ गया। एम प्लस में डाला, फिर एम आर सी किया तो फिर ये आ जाएगा, और उसके बाद फिर यहाँ एक दिन का इंटरेस्ट आ जाएगा, ठीक। और फिर आप इन सबको ऐड कर लीजिए, तो ये जो इंटरेस्ट का अमाउंट आया वो किसके हिसाब से आया सर जी, वो आया फ्लोटिंग 154206।
One five four two zero six ये आएगा। अब किसके हिसाब से निकाल लीजिए, अब निकाल लीजिए फिक्स्ड। फिक्स दस करोड़ का आठ परसेंट सात दिन का इंटरेस्ट निकाला तो ये आ गया one five three four two five, one five three four two five. इतना आने वाला है, इतना जाने वाला है। नेट सेटलमेंट में आप भी जानते हो किसको पैसा मिलेगा, इसको मिलेगा। इन दोनों का डिफरेंस निकाल लीजिए, इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा चेक कर लेते हैं। निकाला होगा सात सौ इक्कीस, सेवन नेट सेटलमेंट में सेवन एट वन मिलेगा। किसको मिलेगा? डेरिवेटिव बैंक को मिलेगा। तो वो नेट सेटलमेंट अमाउंट कौन किसको मिलेगा ये नहीं पूछा, बस बोला नेट सेटलमेंट अमाउंट पैड निकालिए, वो निकल चुका है। तो इसमें कुछ खास बात नहीं थी, सिर्फ सिर्फ कैलकुलेशन वाली बात है। कैलकुलेशन बहुत अच्छे से होना तभी होगा, और कैलकुलेशन जल्दी चाहिए, जीरो जीरो लगाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है इसी वजह से। और सर हम टेन करोड़ करके ऐसा कर दे तो, हाँ, सिर्फ टेन करके रुपीज़ इन करोड़ में क्वेश्चन करो तो बेटे ये तो बिल्कुल छोटा छोटा आएगा ना, फिर दिक्कत में पड़ोगे। एक एक दिन का इंटरेस्ट है इसी वजह से। सैटरडे और संडे का ध्यान रखना, बाकी इस क्वेश्चन में कुछ नहीं था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ये क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन कहाँ का है? कॉर्पोरेट वैल्यूएशन, ईवीए का क्वेश्चन, ईवा, इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। बड़ा आसान टॉपिक है यार, पर इसमें ना थोड़ा सा गियरिंग ऑफ बीटा यूज हो रहा है, और गियरिंग ऑफ बीटा तो आप भी जानते हैं थोड़ा टाइम लगता है उसको समझने में। गियरिंग ऑफ बीटा पर ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा। देखा S T R limited current financial year income statement reported, net income after tax fifty crore, मतलब क्या देख रखा है, पैट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ठीक है, fifty C R. Following is the capital structure of S T R limited at the end of current financial year. Debt दे रखा है, इक्विटी दे रखा है। इक्विटी में शेयर कैपिटल रिजर्व, डेट का कूपन रेट अस्सी और दो सौ पचास, तो टोटल में लगा तीन सौ पचास करोड़ हो गया, तीन सौ तीस करोड़ हो गया। क्या क्वेश्चन रुपीज एंड करोड़ में कर रखा है, लैक्स में कर रखा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। Following data is given to estimate cost of equity, के ही निकालना पड़ेगा। एसेट ओवरऑल बीटा दिया है, एसेट बीटा दिया है मतलब ओवरऑल बीटा, आरएफ दिया है और market risk premium risk MRP दिया हुआ है। The applicable corporate income tax rate रखा थर्टी परसेंट। तो सबसे पहले आपको निकालना एवीए। सीधी सीधी बात कर रहा हूँ कि एवीए कैसे निकाला जाता है। सर ईवीए निकालते हैं NOPAT minus capital employ या इन्वेस्टेड कैपिटल इनटू WACC। यह समस्या ये है कि हमको ये WACC कैसे निकालेंगे, WACC weighted average cost of capital. तो इसके लिए हमको KE की ज़रूरत पड़ेगी और KD की ज़रूरत पड़ेगी। सर KE कैसे निकलेगा, KE कैसे निकलेगा? तो KE निकालने के लिए होता RF plus market risk premium into beta. RF क्या दिया हुआ है सर? RF दिया है 8.5, मार्केट रिस्क प्रीमियम दिया है 9, अब बीटा दिया, बीटा तो सर ये तो दिया है बीटा, बेटे ये वाला बीटा नहीं है, ये है ओवरऑल बीटा, एसेट बीटा। और यहाँ बीटा हमें केई के लिए चाहिए इक्विटी बीटा। ओवरऑल बीटा दिया से इक्विटी बीटा निकालना पड़ेगा तभी काम होगा। और मैंने आपको समझा रखा है अच्छे से कि ओवरऑल बीटा का फॉर्मूला क्या है, बीटा ऑफ एसेट का फॉर्मूला क्या है। और बीटा ऑफ एसेट का फॉर्मूला सुनो क्या होता है, equity beta into equity into E plus D, और यहाँ वन माइनस टैक्स तो होगा, डेट पे तो टैक्स सेविंग होता है ना। तो सर बीटा ऑफ एसेट ये दिया है 1.11, बीटा ऑफ इक्विटी ये निकाल सकते हैं। इक्विटी टोटल मिलाकर कितने का, 250, इक्विटी है 250 प्लस 80 और 1 माइनस कितना करेंगे, 1 माइनस टैक्स, टैक्स का रेट दिया 0.30। जब ऐसा करोगे तो क्या निकलेगा हमारा बीटा ऑफ इक्विटी, और बीटा ऑफ इक्विटी को यहाँ लिख लोगे तो क्या निकल जाएगा, के ई, क्या हो जाएगा के डी, के डी कैसे निकलेगा 11 1 माइनस के डी, और फिर क्या निकालेंगे हम डब्ल्यू एस सी सी। जैसी weighted average cost of capital ये मिल गया, कैपिटल एम्प्लॉयड या इन्वेस्टेड कैपिटल तो दिया ही हुआ 330 करोड़, और ये पैट है, पैट से आपको नोपेट पे जाना है। नोपेट कैसे निकालते हैं मालूम है, EBIT minus tax, earning before interest and tax. तो नोपेट, पैट कैसे निकलता पता है सर, पैट ऐसे निकलता, EBIT माइनस क्या हो जाता है सर इंटरेस्ट, तो आता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, माइनस क्या होता है टैक्स, तो आ जाता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो सर पैट में सबसे पहले टैक्स को प्लस करना पड़ेगा और इंटरेस्ट भी प्लस करना पड़ेगा तो EBIT आएगा। हाँ जी हाँ। तो इस क्वेश्चन में मुख्य मुख्य काम क्या है, मुख्य काम है कि आप WACC निकालो। नोपेट तो हम निकालना जानते ही, उसमें दिक्कत नहीं है। मुख्य WACC के लिए क्या निकालना है, KE। तो सर सीधा KO निकालो ना इस बीटा को यूज करके, इस बीटा को यूज करके ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल नहीं निकाला जा सकता। काश आपने मुझसे क्लास लिया होगा तो आपको पता होगा कि क्यों नहीं कर सकते, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा। आ जाए कि इन्होंने क्या किया, इन्होंने भी वही किया।
ओवरऑल बीटा का फॉर्मूला लिखा फटाफट से और इक्विटी बीटा निकल गया 1.36। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं सर। अब जो 1.36 निकला उसके हिसाब से इन्होंने क्या निकाला, के निकाला, दिख रहा है आपके सामने। आ, किसको यूज किया sir, C A P M use किया, capital asset pricing model. K D निकाल लिया और के डी और के तो सीधा सीधा डब्ल्यू एस सी सी निकाला और डब्ल्यू एस सी सी आपको दिख रहा है। आंसर कितना आ गया 17.58% डब्ल्यू एस सी सी। अब सवाल है W S C C capital employed हमको मालूम है, सवाल बस इतना है नोपेट। नोपेट के लिए क्या चाहिए, ई बी I T. तो पहले इसको ऐसा करके क्या निकाला है सर, ये पी बी टी निकल गया। पी बी टी में प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, उसमें इंटरेस्ट वापस जोड़ दिया। इंटरेस्ट 880 लैक्स आया कहाँ से, तो बेटे समझाने वाली बात है, आप CA Final में हो, ये 80 करोड़ का 11% देखोगे तो आपको इंटरेस्ट निकल जाएगा, ठीक। तो ये आ गया आपका ऑपरेटिंग इनकम या नोपेट। नहीं नोपेट नहीं आया, ऑपरेट ई बी I T आया। ई बी I T में से टैक्स माइनस किया तो ये आ गया आपका नोपेट। और डब्ल्यू एस सी सी आप ऑलरेडी निकाल चुके हो और इन्वेस्टेड कैपिटल 330 करोड़ है, तो आपका ये निकल गया इकोनॉमिक वैल्यू एडेड। अगर मैं देख, देखूं, मेरी नज़रों से देखूं तो इकोनॉमिक वैल्यू एडेड बहुत बहुत ही आसान टॉपिक है। बस इसमें घुमाने के लिए क्या किया साहब इन्होंने, इन्होंने आपको एसिड बीटा दिया। एसिड बीटा, बीटा दिया तो एसिड बीटा हमारे लिए यूजलेस है, हमें डब्ल्यू एस सी सी के लिए इक्विटी बीटा चाहिए क्योंकि के ही निकालना पड़ेगा। तो मेन जो काम था ना, जो दिक्कतें थी ये तो कर ही लेते, दिक्कत बस यही थी, बस ये दिक्कत थी, ये दिक्कत थी बस, और बाकी इसमें इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है। अगर ये बन जाता है, ये आता है आपको, तो ये तो नॉर्मल क्वेश्चन हो गया हमारा इकोनॉमिक वैल्यू एडेड का, ठीक है। ये क्वेश्चन सर, ये क्वेश्चन भी बाहर का है, ये भी क्वेश्चन बाहर का नहीं है साहब, बाहर का कुछ नहीं है इसमें। तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले क्या? यस, इसके बाद शायद आखिरी क्वेश्चन है, उसके बाद हम क्लास ओवर करेंगे। हाँ जी, लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन कहाँ से है? क्वेश्चन है मर्जर एंड एक्विजिशन का, और मैं ये सोचा था बेहतरीन वाला क्वेश्चन डालेगा, पर कुछ है ही नहीं इस क्वेश्चन में, मेरी ज़रूरत भी नहीं है अगर देखा जाए तो। क्या बोल रहा देखें, लिखा cauliflower limited is contemplating acquisition of cabbage limited. बताओ, सी वन सी टू लिख देता हूँ। एक कंपनी है कॉलीफ्लावर और एक कंपनी है कैबेज। लिखा कॉलीफ्लावर लिमिटेड हैज 5 लाख शेयर्स, 5 लाख मार्केट प्राइस, चालीस। वाहिल कैबेज तीन लाख शेयर्स और मार्केट प्राइस पच्चीस। ईपीएस, अब यहाँ इस क्वेश्चन में धोखा दे दिया, मुझसे भी गलती हो सकती है। पहले भाई साहब कैबेज लिमिटेड का दे रखा, शेयर्स ठीक दिया, एमपीएस, और पर जब ईपीएस की बात करें, गलती से बच्चा जो लिखता है ना वो ऐसे लिख सकता है, थ्री इधर लिख देगा, फाइव इधर लिख देगा, लेकिन बस यही गलती मत करना, इंस्टीट्यूट ने आपको बेकार में फंसाने की कोशिश किया, थ्री इधर आ जाएगा, फाइव इधर आ जाएगा, पहले कैबेज है और फिर कॉलीफ्लावर है, ठीक है। तो क्या अर्निंग्स निकल सकती है? यस, पाँच लाख इंटू पाँच, पच्चीस लाख, यहाँ कितना आ जाएगा? नौ लाख, ठीक। The management of both the companies are discussing two alternatives for exchange of shares as follows in proportion to EPS के बेसिस पर, ईपीएस के बेसिस पर तो EPS of vendor company divided by EPS of purchasing company, तो दिख रहा है ईपीएस के बेसिस पे थ्री बाई फाइव, तो थ्री बाई फाइव इसी, सॉरी थ्री बाई फाइव, तो पॉइंट सिक्स आ गया, शेयर एक्सचेंज रेशियो पॉइंट सिक्स। दूसरा one share for two shares, मतलब यहाँ पॉइंट फाइव दिख रहा है, ठीक है, शेयर एक्सचेंज रेशियो से कोई दिक्कत नहीं। Calculate the EPS after merger under the both alternative. EPS after merger तो दोनों की अर्निंग जोड़ लो, पोस्ट मर्जर ईपीएस पच्चीस प्लस नौ thirty four lakhs, thirty four lakhs divided by पाँच लाख तो ये रहेगा, तीन लाख पॉइंट सिक्स, तो तीन लाख इंटू पॉइंट सिक्स, एक लाख अस्सी हज़ार प्लस पाँच लाख, छः लाख अस्सी हज़ार। ये पोस्ट मर्जर ईपीएस आ गया। अगर शेयर एक्सचेंज रेशियो कितना पॉइंट सिक्स, चौंतीस lakh divided by M R C equal to, तो नाइनटीन पॉइंट एट नाइन पच्चीस, सही तो है, पाँच रुपये। हाँ यार ईपीएस के बेसिस पे मुझे भी क्या हो गया, तो ईपीएस तो यही आएगा पाँच और तीन, वापस पोस्ट मर्जर ईपीएस आएगा पाँच, ठीक। इसमें भी निकाल सकते हो, बस यहाँ क्या हो जाएगा, तीन लाख की जगह डेढ़ लाख आ जाएगा, मतलब ये आ जाएगा चौंतीस लाख, थर्टी फोर लैक्स डिवाइडेड बाय पाँच ये और डेढ़, मतलब पाँच और एक छः लाख पचास हज़ार, ठीक है। बस ये तो हो जाएगा। पोस्ट मर्जर ईपीएस में कोई दिक्कत नहीं। इम्पैक्ट ऑन ईपीएस बोला है, ईपीएस पर इम्पैक्ट बताइए। तो साहब ईपीएस पे अगर आप ईपीएस के बेसिस पर काम कर रहे हो तो कुछ इम्पैक्ट पड़ना नहीं है। अगर शेयर एक्सचेंज रेशो ईपीएस के बेसिस पे है तो भाई इसका ईपीएस पाँच ही आएगा, इसका इक्विवेलेंट ईपीएस तीन ही आएगा। बच्चा क्वेश्चन है मर्जर का। खैर मैं यहीं से दिखा देता हूँ ज़्यादा अच्छा। ये इन्फॉर्मेशन वगैरह बनाया है, टोटल अर्निंग है थर्टी फोर लैक्स। छोड़ो ये कैसे कैलकुलेट किया है बोल रहा है, ठीक है आप ऐसे भी कर सकते हो। यहाँ आ गया पोस्ट मर्जर ईपीएस। अब सुनो, ईपीएस बिफोर मर्जर कितना था पाँच, और ईपीएस आफ्टर मर्जर कितना है पाँच, तो कोई चेंज नहीं है। दूसरी कैबेज लिमिटेड का ईपीएस बिफोर मर्जर कितना था तीन, और ईपीएस आफ्टर मर्जर तो ईपीएस इक्विवेलेंट ईपीएस निकालना पड़ेगा, और वो कैसे निकालेंगे फाइव इंटू पॉइंट सिक्स, तो ये कितना जाएगा तीन। तो ईपीएस पे तो इम्पैक्ट पड़ना ही नहीं है अगर आप ईपीएस के बेसिस पे शेयर एक्सचेंज रेशो निकालते हो तो। हाँ, अगर वन इज टू टू के हिसाब से निकाल रहे हो तो ईपीएस कितना आ गया फाइव पॉइंट टू थ्री, तो इसको पॉइंट टू थ्री का इंक्रीज हो रहा है और इसका पॉइंट थ्री एट फाइव का डिक्रीज हो रहा है, ठीक। याद रखना है यहाँ इक्विवेलेंट निकालना, ये निकाला हुआ five point two three into point five. तो अगर मेरी नज़रों से देखो तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन मर्जर का क्वेश्चन है, थोड़ा बैंक वैंक का डाल देता तो मजा आता, ये तो बच्चा क्वेश्चन डाल के रखा। बाकी थ्योरी है वो आप कर लोगे। आरटीपी में ऐसा कुछ नया नहीं है, अगर आप आरटीपी को नहीं भी देखते हो तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, क्योंकि ऑलरेडी बुक्स में सब कुछ सारे क्वेश्चंस कवर्ड है। और कल मिलते हैं, ऐसा नहीं है अब कल पक्का मिलेंगे। और कल क्या लेके कुछ नए क्वेश्चंस जो पिछले अटेम्प्ट में क्वेश्चन आए हैं, कुछ नए टाइप के क्वेश्चन, वो मैं अब वो लेकर यूट्यूब में आऊँगा, क्योंकि सभी को जाना है, वो मेरे बच्चों को भी जाना है जिन्होंने मुझसे क्लास लिया हुआ है, उनको भी इस अटेम्प्ट के क्वेश्चन पेपर जो है ओल्ड सिलेबस, न्यू सिलेबस में तो सारे क्वेश्चन बुक से ही आए थे, जो ओल्ड सिलेबस है उसके में एक दो क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि आना चाहिए, और भी कुछ रेशो वाले क्वेश्चन है जो आपके साथ डिस्कशन कर रहा है, करना है, तो मैं कल लेकर आऊँगा। तो अब, अब तो उतना ज़्यादा बर्डन नहीं, मैं डेली बेसिस पे आऊँगा और कुछ नए क्वेश्चन लेकर आऊँगा पिछले एग्जाम में जो आए हुए हैं, सिर्फ आईसीएआई के नए क्वेश्चन लेके आऊँगा, उसके अलावा question. Thank you so much, time ज़्यादा लग गया पर कुछ क्वेश्चन तो डिस्कस करना ज़रूरी था। Thank you so much, bye bye.